पता है हम सबकी ज़िंदगी में ना मिनिमम से मिनिमम एक ऐसा मोमेंट तो आता ही है, मतलब गिरी से गिरी हालत में भी, जहाँ पर पता है हम लोग ना किसी इंसान से जब मिलते हैं या फिर जब हम किसी कल्चर से, किसी सिविलाइजेशन से जब वाकिफ़ होते हैं तो हमारे अंदर ना एक सेंस ऑफ इंटिमिडेशन फील होता है। लाइक हमें ऐसा लगने लगता है कि यार ये, ये कितने लकी हैं, मतलब ये होती है लाइफ, ये होता है जीने का तरीका, मतलब किन से मिल रहे हैं, किन के साथ बातें हो रही हैं, कितनी एडवांस्ड हैं। कहीं ना कहीं एक सेंस ऑफ इंटिमिडेशन भी आती और थोड़ी सी सेंस ऑफ जेलेसी भी आती कि यार इसकी ज़िंदगी इतनी ऑसम क्यों है, कितना लकी है यार ये। I think that is going to be my first review of this book जब मैंने इस किताब के पहले के कुछ पन्ने पढ़े, क्योंकि क्या है, हमारे राइटर भाई साहब ने ना बिल्कुल होल्ड बैक नहीं किया इस किताब की शुरुआत में। मतलब स्टार्टिंग में वो लॉन में खड़े, पीछे घर है, घर किसका है? आ, बिल गेट्स का। जी बिल्कुल, वही अपने जो फाउंडर है ना माइक्रोसॉफ्ट के, जो कितने सालों से वर्ल्ड्स रिचेस्ट मैन का खिताब लिए बैठे थे, है ना। और कुछ पन्ने जब हम पलटते हैं तो पता चलता है कि हमारे जो राइटर भाई साहब हैं उनकी बातचीत हो रही है। एक बंदा है कोई इलेक्ट्रिक कार वार बनाने का शौक है, एलॉन मस्क के साथ। जी हाँ, वही एलॉन मस्क अपने जो टेस्ला के और स्पेसएक्स के फाउंडर हैं, जो फिलहाल में वर्ल्ड्स रिचेस्ट मैन के खिताब के बीच कंपटीशन में लगे हैं। कहीं ना कहीं ये जब स्टार्टिंग के मैंने कुछ इंस्टेंसेस देखे तो मुझे ऐसा लगा यार ये शो ऑफ करने का कोई तरीका नहीं होता। हाँ ठीक है आप मिले होंगे इन लोगों से, लेकिन ऐसे बताने की क्या ज़रूरत है, वो भी एकदम लड़ी लगा के। और ये तो जनाब सिर्फ शुरुआत है, इस किताब में कम से कम 10 से 15 और ऐसी हस्तियां हैं जिनके साथ इनकी मुलाकात है, जो बिजनेस फील्ड के, एंटरप्रेन्योरशिप फील्ड के, इन्वेस्टमेंट फील्ड के, या फिर इन सब के अलावा even the field of spirituality के लीडर्स रह चुके हैं। और जब मेरे मन में ये फीलिंग आ रही थी ना कि यार क्या सही सही नाम लिया है बॉस आपने, तब मेरे दिमाग में एक और बात आई कि बॉस जो टाइटल है उसको तो पढ़ो, like the code of the extraordinary mind. अब यार अगर किताब का टाइटल ये है तो ऑब्वियस सी बात है इस किताब में यही तो एक्सपेक्ट भी करना है हम लोगों को। वेल, मैं इतना शॉक्ड इसलिए था क्योंकि ये मेरी पहली बुक समरी नहीं है। इनफैक्ट बुक समरी ही नहीं, ये मेरी पहली सेल्फ हेल्प की किताब नहीं है। और एक चीज़ जो मैंने रियलाइज़ करी है वो ये है कि टाइटल हम कुछ भी डाल सकते हैं, बिकॉज हमारी किताब है, हमारी मर्जी, हम कुछ भी लिख दें। लेकिन उस टाइटल के साथ उस किताब का जो रेलेवेंस होता है, उस किताब की सच्चाई उस टाइटल के साथ कितनी ज़्यादा है, अगर सवाल ये है तो this book takes 10 on 10।
देखिए जनाब, अगर आप इस किताब को रीड कर रहे हैं या फिर इस किताब की यहाँ पर समरी सुन रहे हैं तो आपके अंदर ना दो बातें तो बिल्कुल क्लियर हो जाएंगी by the end of this book. पहला ये कि ये जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी माइंड्स के साथ मुलाकात हुई है वो खुद एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी माइंड ने ही करी है। जी हाँ, यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ हमारे इस किताब के राइटर की, whose name is Vishen Lakhiani. I know आप में से कई लोग उन्हें ऑलरेडी जानते हैं, अच्छा जो नहीं जानते लेकिन सेल्फ हेल्प की दुनिया से कनेक्टेड हैं, सेल्फ हेल्प की किताबें वगैरह पढ़ते हैं, नेट पे वीडियोस देखते हैं, तो आप अगर मेरी तरह हो ना कि यार ये नाम से तो मैं नहीं जानता, चेहरे से पहचान जाऊंगा, एक बार इनको ज़रा गूगल पे सर्च करके देखो एंड मैं गारंटी के साथ बता सकता हूँ, अगर आप ये इस टॉपिक्स के थ्रू कनेक्टेड हो, अगर आपको इन सेल्फ हेल्प के टॉपिक्स में मज़ा आता है, तो there is a 90% chance that आपने इन्हें ऑलरेडी पहले किसी podcast में, किसी इंटरव्यू सेशन में, किसी टॉक में देखा होगा, because he is a pretty renowned personality. इनके जो थॉट्स हैं, इनको फॉलो करने वाले कई सारे यूथ हैं and people actually love the way you know he thinks and he brings out different things in other people. अब ये तो एक बात हो गई, मैंने आपसे कहा था कि दो बातें आपको इस किताब के एंड में फील होंगी। दूसरी बात क्या है वो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उसके पहले, अगर इसके पहले आपने मेरी बुक समरी सुनी है तो आपको पता है कि क्या आने वाला है। अगर नहीं सुनी और आप पहली बार हमारे इस फैमिली के पार्ट बनने वाले हैं, तो मैं आपको बता देना चाहता हूं कि मेरे साथ होने वाली हर किताब की समरी एक ट्रेन के सफ़र की तरह होती है। हम लोग अलग-अलग स्टेशंस विजिट करते हैं और बढ़िया एडवेंचरस रास्ता होता है। लेकिन इस रास्ते में मैं ये मानता हूं कि ट्रेन की अगली सीट पे जो अनजान शख्स बैठा है उसका इंट्रोडक्शन लेना हमारी इंडिया की काफ़ी पुरानी प्रथा है एंड उसे मैं कंटिन्यू करना चाहता हूं। तो हेलो जी, मेरा नाम है जस्टिन जोसेफ और मैं साल 2020 में एक स्टोरी टेलर बनने के सफ़र पे निकला था। पता नहीं कैसे निकला, बस मैं निकल गया। और तब से लेकर अभी तक मैंने अपने इंस्टाग्राम प्रोफाइल पर कई सारी हॉरर, थ्रिलर, फिक्शनल इस टाइप की कहानियाँ लोगों को सुनाई और वहाँ पर मेरी एक छोटी सी फैमिली बनी। इन्हीं सब के साथ में मैंने पॉडकास्टिंग की दुनिया में भी कदम रखा और स्पॉटिफाई पर मेरा एक podcast को रन किया। लेकिन जब बात आती है बुक समरीज की, तो मैं आपको मिलूंगा यहाँ कुकू एफएम पे, क्योंकि यहाँ सुने जो मन चाहे। तो हमारी अगली सीट पे कौन बैठा है उसने अपना इंट्रोडक्शन दे दिया। आप कौन हैं, आपके इंट्रोडक्शन का वेट मैं कमेंट सेक्शन और इंस्टाग्राम डीएम्स में करूंगा। लेकिन अब मैंने उस दूसरी बात को बताने का टाइम आ चुका है जो मैंने आपसे पहले कहा था कि आपको फील होगी। देखिए जनाब, अगर आप इजीली ऑफेंड हो जाते हैं, अगर आपकी थिंकिंग थोड़ी सी नैरो माइंडेड है, तो इस किताब में आपको प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि कई सारे राइटर्स ना थोड़ा सा घुमा फिरा के घुमा फिरा के एक बात को एक्सप्लेन करते हैं जिससे ज़्यादा बुरा नहीं लगता। लेकिन हमारे राइटर भाई साहब जो हैं, who is Vishen Lakhiani, ये काफ़ी टू द पॉइंट बात करने में बिलीव करते हैं and that is one of the reasons कि उनकी किताबें इतनी ज़्यादा फेमस क्यों होती हैं लोगों के बीच में। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि जब भी किसी टॉपिक को हम उठाएं तो उसको एंड तक सुने और इस समरी को ख़त्म होने दें, क्योंकि स्टार्टिंग में अगर कोई पॉइंट आपको काफ़ी ज़्यादा अरे ऐसे क्यों बोल दिया लग रहा होगा, तो विथ टाइम आपको खुद ब खुद समझ में आ जाएगा कि उस पर्टिकुलर बात को बोलना ज़रूरी क्यों है। स्पेशली इस किताब की शुरुआत में ही ब्रूल्स करके एक टॉपिक आएगा which can be a little bit offensive, लेकिन अगर आप सब्र रखें तो a lot can be explained and I think that is it. तो ये दो बातें मैंने आपको बता दी, अपना इंट्रोडक्शन करा दिया, किताब का इंट्रोडक्शन करवा दिया। सवाल बस अब इतना सा बनता है कि अगर आपकी इजाज़त हो तो हम इस सफ़र को शुरू करें। आए हाय, क्या बात है जी, आप राज़ी हैं हमारे इस सफ़र के लिए। ये सुन के मुझे पर्सनली बहुत अच्छा लगा। अब आपका काम ख़त्म हो चुका है, आप रिलैक्स होके अपनी सीट पे बैठ जाइए, अपने ईयरफोन्स को बढ़िया लगा लीजिए, वॉल्यूम एडजस्ट कर लीजिए, और अगर मैं स्पीकर पे हूँ तब बिल्कुल देख लीजिएगा कि कहीं मैं किसी को परेशान तो नहीं कर रहा हूँ। <laughs> लेकिन अगर ये सब कुछ रेडी है तो हमारे सफ़र को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक ब्रोशर दिखाना चाहता हूँ। एक ब्रोशर जिसमें कि मैं ये सारी हम लोगों के कौन से कौन से स्टेशंस आने वाले हैं, ये किताब किस तरीके से डिवाइडेड है, और इस किताब में पता है लॉज की बात की गई है। जी हाँ, कानून। लेकिन वो कानून बहुत इंटरेस्टिंग है, आपको पसंद आएंगे। तो वो सब क्या है, हमारे ये किताब को हमने चार पार्ट में क्यों डिवाइड किया है और वो पार्ट्स कौन से हैं, जानते हैं। आप रिलैक्स हो जाइए जी, आलती पालती मार के बैठ जाइए। अब मेरी बारी। हेलो जी, मेरा नाम है जस्टिन जोसेफ और आप सुन रहे हैं विशेन लखियानी जी की लिखी किताब the code of the extraordinary mind की book summary on Kuku FM. सुने जो मन चाहे। हाँ भाई, तो ये क्या बात हो रही है यहाँ पे पार्ट्स की, लॉज की, आओ समझते हैं। देखो, ये किताब जो है ये चार पार्ट्स में डिवाइडेड है। चार पार्ट्स इसलिए क्योंकि हमारे जो राइटर भाई साहब है, जब इन्होंने अलग-अलग एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी माइंड्स के साथ मीटिंग्स करी, उनके साथ बातचीत करी, उनकी ज़िंदगी को ध्यान से ऑब्जर्व किया, तो उन्हें रियलाइज़ हुआ कि एक्चुअली में हर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इंसान ये चार प्रोसेसेस को कंप्लीट करने के बाद ही एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बन पाता है।
बिल्कुल सही सुना, ऐसा बिल्कुल नहीं है कि जी आज रात को आपने डिसाइड किया कि कल से तो मैं एक्स्ट्राऑर्डिनरी बन जाऊंगा और कल आप बन गए एक्स्ट्राऑर्डिनरी। ऐसा नहीं होता। एक प्रोसेस होती है और ये प्रोसेस बहुत ज़्यादा ज़रूरी इसलिए होती है, अगर इनमें से एक भी पार्ट आपने मिस किया ना तो आप जब वो एक्स्ट्राऑर्डिनरी बनने के सफ़र पे निकलें तो कुछ अधूरा सा फील होगा। You will feel कि पता है कुछ गड़बड़ है। अब जैसे कि आपने ये चार पार्ट्स को समझा कि भैया चलो हमारी जर्नी ऐसे ऐसे होनी है, तो इन पार्ट्स में जब आप गुजरते हैं तो कुछ नियम होते हैं, कुछ कानून होते हैं जो बिल्कुल इंटरेस्टिंग है, ठीक है। मतलब ऐसा मत सोचना कि यार यहाँ पे क्या लॉ लीगल वगैरह की बातें हो रही हैं, नहीं, ये दस कानून इंपॉर्टेंट इसलिए है कि अगर आपने इन लॉज को अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट नहीं किया तो आप इन रास्तों से गुजर ही नहीं सकते। तो प्रैक्टिकली चार चेक पॉइंट्स हैं जिनसे हमको जाना है, लेकिन अगर हमें आगे बढ़ते रहना है तो हमें ये दस लॉज हमारी लाइफ में इंप्लीमेंट करना ज़रूरी है। गाड़ी बढ़ाते हैं हमारे सबसे पहले पार्ट पे, which is called as living in the culturescape. देखो, हर चैप्टर में हम लोग बिल्कुल डीप में समझने वाले हैं हर एक पॉइंट को, लेकिन यहाँ अपन सिर्फ एक ओवरव्यू ले रहे हैं। तो लिविंग इन द कल्चरस्केप का सिंपल सा मतलब होता है कि हमारे आसपास की जो दुनिया है उसने हमें कैसे बनाया। वो हम कहते हैं ना कि हमारी परवरिश ऐसी हुई थी, वेल वो परवरिश का एग्जैक्ट मतलब क्या होता है वो आप पहले पार्ट में समझोगे। सेकंड पार्ट है द अवेकनिंग. जनाब ऐसा है कि आपको तो दुनिया ने कुछ बना दिया, लेकिन अब आपके पास ये ताकत होती है कि आप एक चॉइस लें कि मुझे ये दुनिया में ये चीज़ पसंद है, ये चीज़ मुझे पसंद नहीं है। और ये पार्ट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और क्रूशियल होता है। इसके बाद आती है थर्ड पार्ट। थर्ड पार्ट ये होता है जहां पर आप रिकोडिंग योरसेल्फ सीखते हैं, विच इज़ सिंपली स्पीकिंग कि आप जो हैं वो अपने अंदर की जो दुनिया है ना, मतलब प्रैक्टिकली आपके अंदर के जो लॉज हैं उनको आप कैसे मैच्योर करते हैं, आप मॉडिफाई करते हैं, आप, आप अपने सोचने के तरीके को कैसे मॉडिफाई करते हैं। एंड फाइनली हम पहुंचते हैं अपने चौथे पार्ट में, जिसका जो नाम है वो है बिकमिंग एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी। हाँ जी, ये अपनी आखिरी स्टेप होती है। मतलब पहले तीनों पार्ट्स को करने के बाद हमारे इस आखिरी के स्टेप में हम ये सीखते हैं कि कैसे हम इस दुनिया को बदल सकते हैं। अब जब हम इन चैप्टर्स के अंदर से जा रहे होंगे, हम इन अलग-अलग पार्ट्स को समझ रहे होंगे कि अच्छा पहले ये है, उसके बाद ये, उसके बाद ये, उसके बाद ये, तो राइटर भाई साहब जो है ना, उन्होंने कुछ कानून बनाए हैं। अब उन्होंने नहीं बनाए, एक्चुअली में ये कानून यूनिवर्सली एग्जिस्ट करते हैं, उन्होंने सिर्फ ऑब्जर्व किया है और उस ऑब्जर्वेशन को हमारे साथ शेयर किया है। देखो ये लॉज जो होते हैं ना, ये प्रैक्टिकली हमें बचाने के लिए होते हैं, क्योंकि जब हम अलग-अलग पार्ट्स में जाते हैं तो वहाँ हमें अलग-अलग चैलेंजेस फेस करने पड़ते हैं। अब वो चैलेंजेस को अगर आप बिना इन लॉज की समझ के फेस करने के लिए जाएंगे तो थोड़ा सा गड़बड़ हो सकता है। बिकॉज़ प्रॉब्लम ये है ना at the end of the day कि हम लोगों को कोई ये नहीं बताता है कि एक्स्ट्रॉर्डनरी कैसे बनते हैं। हम सबको ये बताया जाता है कि हम एक कॉलेज में टॉप कैसे कर सकते हैं, हम एक स्कूल में टॉप कैसे कर सकते हैं, हम किसी कंपनी में अगर काम कर रहे हैं तो वहाँ हम प्रमोशन कैसे पा सकते हैं। But nobody is talking about the extraordinary. कोई उस बॉटल के बाहर की दुनिया के बारे में बात ही नहीं कर रहा। वो बाहर की दुनिया में जब आप कदम रखते हैं तो अगर आप इन लॉज का सहारा लें तो आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट हो सकता है। And this is an absolute fact. अब देखिए, इन सब के अलावा एक ऐसी बात भी है जो हमारे राइटर भाई साहब ने काफ़ी एंड में जाके हमें बताई है। एक्चुअली में उन्होंने बताई नहीं है, काइंड ऑफ हम भी फील कर जाते हैं by the time the book ends, लेकिन मैं चाहता हूँ वो बात आपको पहले से ही पता हो। देखो, ये जो एक्स्ट्राऑर्डिनरी बनने का जो सफ़र है ना, इस लाइन पे ध्यान देना, ये एक सफ़र है, ये डेस्टिनेशन नहीं होती। मतलब ऐसा नहीं है कि जब बिल गेट्स भाई साहब जो है दुनिया के सबसे अमीर आदमी बन गए तब वो एक्स्ट्राऑर्डिनरी बन गए। नहीं, ये एक प्रोसेस है और आप एक एक्स्ट्राऑर्डिनरी इंसान उस टाइम पे भी बन चुके हो सकते हैं जब आपकी जेब में बिल्कुल पैसे नहीं है। And this is a fact. Extraordinary बनने का आपकी फाइनेंशियल स्टेटस के साथ कोई कनेक्शन नहीं होता। उसका कनेक्शन इन चार पार्ट्स के साथ होता है जो अभी हम लोग डिस्कस करेंगे, इन दस लॉज के साथ होता है जो मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो समझ में आ गया जी, सब कुछ एकदम क्लियर है। टाइम टू बिगिन our सफर, क्योंकि गाड़ी तो चल चुकी है और हमारे पहले स्टेशन की तरफ हम पहुंचने भी वाले हैं। हमारे पहले पार्ट के अंदर हम लोग एंट्री लेने जा रहे हैं। रेडी? भाई मैं तो एकदम एक्साइटेड हूं जी। आप अगर रेडी हैं तो अगले एपिसोड में आपका इंतजार रहेगा। और इसी तरह हमारा ये सफ़र एंटर करता है सबसे पहले पार्ट में। हम शुरू करते हैं chapter one, transcending the culturescape. जनाब देखिए, ये जो किताब है ना, ये हमें एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कैसे बनते हैं के साथ साथ एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आदमी की जो जर्नी होती है वो कैसे होती है ये सिखा रही है। तो उसकी ज़िंदगी का जो सबसे पहला टर्निंग पॉइंट होता है वो वो मोमेंट होता है जब वो सवाल पूछना शुरू करता है, जब वो उन रूल्स के ऊपर सवाल पूछता है जो दुनिया ने उसे सिखाई है या फिर जो सोसाइटी कह रही है कि ऐसा करना चाहिए, ऐसा नहीं करना चाहिए। ओके, क्यों? ये क्यों इज़ नॉट कि आपने जो बात हमें बताई है वो बात गलत है। ये सवाल बड़े सिंपल तरीके से सिर्फ इसलिए पूछा जाता है कि इसके पीछे का रीज़न क्या है। अब इसके पहले हम अपनी गाड़ी को आगे बढ़ाएं, यहाँ पर ना स्टीव जॉब्स का एक बहुत प्यारा सा कोटेशन है जो राइटर ने शेयर किया है, जो मैं आप लोगों के साथ बांटना चाहता हूँ। स्टीव जॉब्स ने कहा था कि पता है जब हम बड़े होते हैं तो हम लोग कहीं ना कहीं ये सीख जाते हैं कि भाई दुनिया ऐसी ही है, जो है सो है, और आपको अगर इस दुनिया में रहना है तो आपको कुछ रूल्स फॉलो करने हैं बेसिक से, जैसे कि आपको भाई दीवार में ज़्यादा जाके घुसना नहीं है, है ना, एक अच्छी सी फैमिली लाइफ होनी चाहिए, मज़े वज़े करने हैं भाई, पैसे वैसे बचाने।
एंड प्रॉब्लम यह है कि ये बहुत लिमिटेड लाइफ होती है। ज़िंदगी इससे कई ज़्यादा बड़ी और ब्रॉड हो सकती है। सिर्फ और सिर्फ एक छोटा सा फैक्ट हमें रियलाइज़ करना पड़ता है, वो ये है कि हमारी इर्द गिर्द जो ये दुनिया है, जो ये इन्वेंशंस है, जो अमेजिंग और खूबसूरत चीज़ें बनी हुई हैं, ये एक्चुअली में जिन लोगों ने बनाई हैं वो हमसे कोई बहुत ज़्यादा स्मार्ट नहीं थे। बस ये रियलाइज़ करना है कि हर वो चीज़ जो उन लोगों ने करी और जिस तरीके से हमारी सोसाइटी आज इन्फ्लुएंस्ड है, हम भी वो कर सकते हैं, हम भी सोसाइटी को इन्फ्लुएंस कर सकते हैं। और एक बार आप जब ये बात सीख जाते हो, आप कभी भी वो पुराने वाले आप नहीं रह पाते। Steve Jobs. अब हमारी ये कहानी शुरू होती है near the gleaming waters of Lake Washington. हमारे राइटर भाई साहब जो थे वो वहाँ पे एक बहुत खूबसूरत ग्रास का लॉन बना हुआ था, वहाँ पे खड़े ये सीख जाते हैं कि भाई दुनिया ऐसी ही है, जो है सो है, और आपको अगर इस दुनिया में रहना है तो आपको कुछ रूल्स फॉलो करने हैं बेसिक से, जैसे कि आपको भाई दीवार में ज़्यादा जाके घुसना नहीं है, है ना, एक अच्छी सी फैमिली लाइफ होनी चाहिए, मज़े वज़े करने हैं भाई, पैसे वैसे बचाने। एंड प्रॉब्लम यह है कि ये बहुत लिमिटेड लाइफ होती है, ज़िंदगी इससे कई ज़्यादा ये सीख जाते हैं कि भाई दुनिया ऐसी ही है, जो है सो है, और आपको अगर इस दुनिया में रहना है तो आपको कुछ रूल्स फॉलो करने हैं बेसिक से, जैसे कि आपको भाई दीवार में ज़्यादा जाके घुसना नहीं है, है ना, एक अच्छी सी फैमिली लाइफ होनी चाहिए, मज़े वज़े करने हैं भाई, पैसे वैसे बचाने। एंड प्रॉब्लम यह है कि ये बहुत लिमिटेड लाइफ होती है, ज़िंदगी इससे कई ज़्यादा बड़ी और ब्रॉड हो सकती है। सिर्फ और सिर्फ एक छोटा सा फैक्ट हमें रियलाइज़ करना पड़ता है, वो ये है कि हमारी इर्द गिर्द जो ये दुनिया है, जो ये इन्वेंशंस है, जो अमेजिंग और खूबसूरत चीज़ें बनी हुई हैं, ये एक्चुअली में जिन लोगों ने बनाई हैं वो हमसे कोई बहुत ज़्यादा स्मार्ट नहीं थे। बस ये रियलाइज़ करना है कि हर वो चीज़ जो उन लोगों ने करी और जिस तरीके से हमारी सोसाइटी आज इन्फ्लुएंस्ड है, हम भी वो कर सकते हैं, हम भी सोसाइटी को इन्फ्लुएंस कर सकते हैं। और एक बार आप जब ये बात सीख जाते हो, आप कभी भी वो पुराने वाले आप नहीं रह पाते। Steve Jobs. अब हमारी ये कहानी शुरू होती है near the gleaming waters of Lake Washington. हमारे राइटर भाई साहब जो थे वो वहाँ पे एक बहुत खूबसूरत ग्रास का लॉन बना हुआ था, वहाँ पे खड़े हुए थे। और जैसा मैंने ट्रेलर में आपसे कहा तो आपको ऑलरेडी पता होगा, वो घर था बिल गेट्स का। और बिल गेट्स दरअसल वहाँ पर मौजूद इसलिए थे because यहाँ पर हमारे जो ये राइटर भाई साहब हैं, ये एक्चुअली में माइक्रोसॉफ्ट में इंटर्नशिप कर रहे थे। और माइक्रोसॉफ्ट में इंटर्नशिप करना उस समय was a very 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 big deal. It's practically जैसे आज की डेट में अगर कोई आपसे कहे कि मैं एप्पल में काम करता हूँ या गूगल में काम करता हूँ तो एक एक एक्साइटमेंट आती है ना, बस वैसी वाली क्रेज़ थी एक समय माइक्रोसॉफ्ट की। अब माइक्रोसॉफ्ट एक काफ़ी बड़ी कंपनी बन चुकी है, काफ़ी फैल चुकी है, बट At that time things are very different. So practically सब लोग बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थे। राइटर बताते हैं कि जैसे हैरी पॉटर की मूवीज़ में जो हॉगवर्ट्स के स्टूडेंट्स जब पहली बार डम्बलडोर से मिलते हैं तो एक एक्साइटमेंट होता है ना, बस वैसी एक्साइटमेंट सबके अंदर थी। लेकिन फिर वो अपनी कहानी की एक बैक स्टोरी पे जाते हैं जहाँ पे वो बताते हैं कि वो दरअसल मलेशिया से बिलोंग करते हैं और वहाँ पे भी ना मैक्सिमम एशियन पार्ट्स की तरह वही सेम फैमिली रूल्स वगैरह चलते हैं, जैसे कि भाई आपको सिंपली बड़े होना है, इंजीनियर, लॉयर, डॉक्टर बनना है और you know अगर आप बहुत ज़्यादा स्मार्ट हो, जो कि हमारे राइटर भाई साहब थे, तो उनको पहले ही बता दिया जाता है कि बेटा तुमको तो ये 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 अपनी लाइफ में करना है, तुम्हारी लाइफ तो बेटा सेट है। और कहीं ना कहीं उन्हें अपनी इस सेट वाली लाइफ से ना थोड़ी सी प्रॉब्लम थी। एक्चुअली में वो रियल लाइफ में अपने थोड़ी फोटोग्राफी में और स्टेज एक्टिंग और इन सारी फील्ड्स में काफ़ी इंटरेस्टेड थे, लेकिन खैर वो स्मार्ट भी थे, तो उनके घर वालों के थोड़े से प्रेशर के चक्कर में उन्होंने कंप्यूटर इंजीनियरिंग जो थी वो स्टार्ट कर दी। अब प्रॉब्लम यह है कि भले ही इनका मन बहुत लगता था फोटोग्राफी में, एक्टिंग में, इनफैक्ट उन्होंने थोड़ी बहुत क्लब्स वगैरह भी ज्वाइन करी जहाँ पे उन्होंने खुद को एक्सप्लोर किया, लेकिन ये बातें उनके घर पे एक्सेप्टेबल नहीं थी और इस कारण से वो कभी कंप्यूटर साइंस की दुनिया के बाहर नहीं निकल पाए। एनी how समय के साथ you know वो जब आगे गए, उन्होंने काफ़ी अच्छी पढ़ाई करी। भाई पढ़ने में अच्छे हैं तो यही सबसे बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है कि आप जो हैं क्रीम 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 बनते चले जाते हैं और आपके पैशन कहीं ना कहीं पीछे छूटते चले जाते हैं। अब वहाँ पर जब वो माइक्रोसॉफ्ट में इंटर्नशिप कर रहे थे तो उन्हें बिल गेट्स के घर पे बुलाया गया था, उनके साथ और कलीग्स को भी बुलाया गया था और सब लोग ना वहाँ पर बिल गेट्स के साथ मिल रहे थे, उनका हाथ मिला रहे थे, उनसे सवाल पूछ रहे थे। बिल गेट्स भी बहुत खुश थे, लेकिन हमारे राइटर भाई साहब गिल्टी फील कर रहे थे। ध्यान दीजिएगा इस वर्ड पे, देखिए वर्ड कोई सा भी यूज़ कर सकते थे, लेकिन यहाँ पर जो वर्ड हमारे राइटर भाई साहब ने बताया है वो है कि वो गिल्टी फील कर रहे थे। हम गिल्टी तब फील करते हैं जब हमने किसी के अगेंस्ट कुछ गलत किया होता है या हमने कुछ गलत है, इसमें इनकी क्या गलती है यार। वो रिग्रेट फील कर सकते हैं कि अरे यार मैं फोटोग्राफर बन सकता था, ये क्या कर रहा हूँ, लेकिन वो गिल्टी फील कर रहे थे। वो गिल्टी इसलिए फील कर रहे थे कि कहीं ना कहीं सामने बिल गेट्स खड़े हैं, उनकी कंपनी में मैं काम करता हूँ, लेकिन मुझे उनकी कंपनी में कोई इंटरेस्ट ही नहीं है। और यहाँ पर उन्हें गिल्ट क्यों हुआ इसे समझने का एक बहुत सिंपल सा तरीका है। जब आप एक कंपनी को रन करते हैं और किसी एम्प्लॉय को आपकी कंपनी से मतलब ही नहीं है, तो वो कंपनी कहीं ना कहीं भले ही छोटे से रेशियो में ही सही पर सफ़र करती है। और उस कंपनी को जिस इंसान ने अपने खून पसीने मेहनत से बनाया है वो सामने खड़ा है और कहीं ना कहीं राइटर को ऐसा लग रहा है कि मैं अपना बेस्ट तो इस कंपनी में कहीं से कहीं तक नहीं दे रहा हूँ। एनी how कुछ समय के बाद उन्होंने उस कंपनी को क्विट किया।
वेल, एक्चुअली में उन्हें उस नौकरी से निकाल दिया गया। निकाला इसलिए क्योंकि हमारे जो राइटर भाई साहब हैं वो क्विट करने की उनमें हिम्मत थी नहीं, तो वो जानबूझकर अपने काम को काफ़ी ख़राब तरीके से करने लगे, बैठ के कंप्यूटर में गेम्स खेलते हुए पकड़े गए और इन सब के चलते इवेंचुअली एक ऐसी सिचुएशन बनी जहां उन्हें कह दिया गया भाई तुम रहने दो, तुम निकलो यहाँ से। अब जैसे ये बात हुई तो उन्होंने घर पे बताया या नहीं बताया, खैर वो एक अलग सवाल है। लेकिन अब यहाँ पे राइटर भाई साहब एक बहुत इंटरेस्टिंग बात बोलते हैं और वो ये है कि let's admit it's not working. क्या वर्क नहीं कर रहा है? वेल, यहाँ पर उसे एक्सप्लेन करने के लिए उन्होंने गैलप स्टडी का यूज किया। गैलप स्टडीज, देखिए अगर आप इसके पहले मेरी मतलब जस्ट इसके पहले मेरी जो किताब आई थी which is first break all the rules, अगर आपने उस किताब की समरी पढ़ी है तो आपको पता है कि मैं किसकी बात कर रहा हूँ, द ग्रेट गैलप ऑर्गेनाइजेशन। मैं अगर आपने नहीं सुना तो मैं बता दूं, गैलप स्टडी एक ऐसा आ, मतलब कॉन्सेप्ट होता है जहां पर गैलप करके एक ऑर्गेनाइजेशन है, वो कई सारे लोगों का सर्वेज और रिसर्च कंडक्ट करती हैं और उसके एंड में, और जब मैं बहुत सारे बोल रहा हूँ तो मैं बात कर रहा हूँ हज़ारों लाखों की तादाद में वो लोगों से अलग-अलग सर्वेज कंडक्ट करवाते हैं और उसके रिजल्ट को इकट्ठा करके वो डिसाइड करते हैं कि प्रॉब्लम कहाँ जा रही है या फिर अच्छी बातें कहाँ पर हो रही हैं। तो मेरी पिछली किताब में उन्होंने मैनेजमेंट की दुनिया को टेक ओवर किया था, लेकिन यहाँ पर हम बात कर रहे हैं जॉब हैप्पीनेस की। और थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा इस बात को। डेढ़ लाख अमेरिकन्स यानी कि 150,000 अमेरिकन्स के ऊपर इस पर्टिकुलर स्टडी को कंडक्ट किया, जहां पर पता चला कि 70% लोग अपनी जॉब से कोई खास खुश नहीं थे। मतलब वो कर रहे हैं लेकिन उनको कोई इंटरेस्ट नहीं है वहां पे। अब वहीं पे उन्होंने ये भी देखा कि जब आप you know इन डेढ़ लाख लोगों से कई सारे और भी सवाल करते हैं तो ये भी पता चलता है कि आप जब अपनी जॉब से खुश नहीं होते ना तो उसका दूसरी जगहों पे भी बहुत क्लियर इफेक्ट होता है। जैसे इस स्टडी में पता चला कि 40 टू 50% जो अमेरिका के मैरिजेस थे वो डिवोर्स में एंड हो रहे हैं। कई जगहों पर यह बताया गया कि 33% जो अमेरिकन्स थे उन्होंने ये क्लेम किया कि हम बहुत खुश हैं, यानी कि बचे हुए लोग बहुत खुश टाइप की फीलिंग नहीं रख रहे हैं अपने अंदर। सीएनबीसी के हिसाब से एक रिपोर्ट के दौरान ये पता चला कि कई सारे लोग जो हैं वो एक्चुअली में कर्जे में डूबे हुए हैं, यानी कि 8 आउट ऑफ 10 अमेरिकन्स जो हैं वो अलग-अलग तरीकों से या तो मॉर्टगेज में या डेप्ट में डूबे हुए हैं। ये भी पता चला कि डिजीज एंड कंट्रोल प्रिवेंशन की जो टीम होती है उन्होंने कि वन थर्ड ऑफ अडल्ट्स जो हैं वो ओबीस हो चुके हैं अमेरिका में। ओबीस यानी जहां वेट कंट्रोल नहीं हो पाता है, बहुत ओवरवेट की प्रॉब्लम हो जाती है एंड इवेंचुअली उससे हेल्थ इश्यूज निकल कर आते हैं।
अब यहाँ तक बातें क्यों हो रही हैं? हम बात कर रहे थे जॉब की, हम बात कर रहे थे एक्स्ट्रॉर्डनरी होने की, वहाँ से हम ये हेल्थ वेल्थ पे आ गए, शादी वादी पे आ गए। वेल हियर्स द थिंग, जब आप अपनी लाइफ में खुश नहीं होते ना, तो उसका इम्पैक्ट सिर्फ आपके करियर पे नहीं पड़ता, उसका इम्पैक्ट बहुत सारी अलग-अलग जगहों पर पड़ता है जो आपको आइडिया ही नहीं है। अब अगर कोई पूछे कि आइडिया क्यों नहीं है, सिंपल सी बात है, कोई बताएगा तो हमें पता चलेगा ना कि यहाँ पे प्रॉब्लम हो रही है। अब ऐसा है कि यहाँ पर हम लोग इस प्रॉब्लम की तरफ क्यों बढ़ते चले जा रहे हैं, हमारी इन जनरल अगर हम लोग ग्लोबली भी बात करें तो इस प्रॉब्लम की तरफ हम लोग क्यों बढ़ रहे हैं, उसका आंसर है शुड। ध्यान दीजिएगा इस वर्ड पे, शुड को जब हम लोग हिंदी में कन्वर्ट करते हैं तो उसका मतलब कुछ ऐसा रहता है कि मुझे ऐसा करना चाहिए, मुझे ऐसा करना चाहिए। क्यों, ये कोई नहीं पूछ रहा, पर मुझे ऐसा करना चाहिए, आई शुड डू दिस. अब इसके कुछ एग्जाम्पल्स हैं, जैसे कि I should take this job, I should date या फिर मैरी ये पर्सन, मुझे कॉलेज जाना चाहिए, मुझे इस कॉलेज में जाना चाहिए, मुझे इस सब्जेक्ट में मेजर करना चाहिए, मुझे इस शहर में रहना चाहिए, मुझे ऐसा दिखना चाहिए, मुझे ऐसा महसूस होना चाहिए। देखिए जनाब, जब ये सवाल किसी अच्छे कॉन्टेक्स्ट में पूछे जाते हैं और आपका दिल खुश होता है तब प्रॉब्लम नहीं है, पर प्रॉब्लम तब है जब आपका दिल खुश नहीं है लेकिन फिर भी आप खुद को फोर्स कर रहे हैं कोई पर्टिकुलर डिसीजन लेने से, क्योंकि मुझे ऐसा करना चाहिए। किसने कहा ऐसा करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? दुनिया ने। और वो दुनिया क्या है और वो दुनिया कहाँ से आती है, ये हम अपने आने वाले एपिसोड में समझने वाले हैं। लेकिन अब बात आती है कि हमको इन रूल्स को तोड़ना है और हमें इन रूल्स के बाहर की दुनिया को देखना है। तो सबसे बेसिक क्वेश्चन कि ये रूल एग्जिस्ट ही क्यों करते हैं? ये जब, जब किसी ने बनाया ही नहीं है, जब किसी को अच्छा ही नहीं लग रहा, तो ये रूल्स एग्जिस्ट क्यों करते हैं? वेल आइए समझते हैं कि ये रूल्स कहाँ से आते हैं और क्यों एग्जिस्ट करते हैं। पिछले एपिसोड के एंड में मैंने आपसे एक सवाल पूछा था कि हम लोग जो ये सोसाइटी में रहते हैं, उस सोसाइटी के ये जो अपने नियम और कानून होते हैं, ये कहाँ से आए? मतलब इनकी शुरुआत कहाँ से हुई है हमारे ह्यूमन हिस्ट्री में? वेल, इस आंसर को समझने के लिए हमें एक छोटा सा फ्लैशबैक लेना पड़ेगा। एंड बाय छोटा सा आई मीन कई हजारों लाखों साल पहले। अब हम जिस ज़माने की बात कर रहे हैं ये वो टाइम है जब इंसानों का सबसे बड़ा इन्वेंशन शायद इन्वेंशन ऑफ फायर था। मतलब इमेजिन करिए एक ऐसा ज़माना जब पत्थरों से टूल्स बनाए जाते थे, जानवरों को हंट किया जाता था और फिर उन्हें खाया जाता था, कच्चा पक्का कोई आइडिया नहीं। लेकिन उस ज़माने में हमारे जो पूर्वज थे, हम उन्हें बायोलॉजिकली स्पीकिंग होमोसेपियंस बुलाते हैं। लेकिन फन की बात यह है कि उस समय ह्यूमंस अलग-अलग तरह के होते थे। यानी होमोसेपियंस जो हमारे पूर्वज रहते थे, उन्हीं के साथ-साथ होमो निएंडरथल्स, होमो सोलेनेसिस, होमो इरेक्टस ऐसे करके भी स्पीशीज हुआ करते थे। तो सवाल ये उठता है कि भाई फिर वो लोग कहाँ गए? मतलब उनके जो बच्चे हैं उन्हें हम क्या बुलाते हैं? वेल एक्चुअली में वो स्पीशीज जो थी वो विलुप्त हो गई। They couldn't stand the test of time. अब जैसे ये बात बोलते हैं तो थोड़ा बुरा लगता है, मुझे भी लगा था। लेकिन यहाँ पर दो सवाल आते हैं, वो विलुप्त कैसे हुए? क्या बाकी कई सारे जीव जंतुओं की तरह हम लोगों ने उन्हें मार मार के ख़त्म कर दिया? Well that's not the case. क्या ऐसा हुआ कि कोई मीटियोर स्ट्राइक हुआ जिस तरीके से डायनासोर विलुप्त हुए थे वैसे ये ख़त्म हो गए? वेल, ऐसा भी नहीं हुआ। एक्चुअली में द प्रॉब्लम वाज कि वो लोग एक ऐसे टूल के बारे में नहीं जानते थे जिसके बारे में हमारे पूर्वज जानते थे। उस टूल को क्या कहते हैं? वही टूल हमारे आज के इस एपिसोड का सबसे इंपॉर्टेंट मुद्दा है। हेलो जी, मेरा नाम है जस्टिन जोसेफ और आप सुन रहे हैं विशेन लखियानी जी की लिखी किताब the code of the extraordinary mind on Kuku FM. सुने जो मन चाहे। हाँ जी, तो ऐसा क्या टूल था जो भाई उनके पास नहीं था और हमारे पास था और जिस कारण से हमारी स्पीशीज सरवाइव कर गई? क्या हमारे पास कोई स्पेशल हथियार था जिससे हम लोग टाइगर्स के साथ और लायंस के साथ लड़ाई कर लिया करते थे? वेल, ऐसा कुछ भी नहीं था। एक बहुत सिंपल सा टूल था और उसे कहते हैं द टूल ऑफ कम्युनिकेशन. जनाब क्या है, वो लोग भी आपस में बात कर सकते थे, लेकिन जो हमारे पूर्वज थे, that is the Homo sapiens, हमारी कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स थी as compare to theirs. Example लेते हैं, इमेजिन करो कि भैया सामने शेर आ गया, तो जो निएंडरथल्स होते थे और जो बाकी सारे होते थे उनका कम्युनिकेशन सिर्फ इतना ही था कि अरे देखो देखो शेर आ गया, भागो भागो। And this is not always going to work because जो सबसे पहले भाग गया वो तो बच जाएगा, लेकिन जो पीछे है वो मर जाएगा। वहीं पे जो हमारे होमोसेपियंस हुआ करते थे उनकी कम्युनिकेशन स्किल्स इतनी कॉम्प्लेक्स थी, जैसे कि पता है मैंने ना आज सुबह देखा कि वो जो वहाँ से नदी जाती है ना उसके पास में वो शेर बैठा हुआ था, तो अपन वेट करते हैं जैसे ही वो वहाँ से चले जाएगा उसके बाद अपन लोग वहाँ पे हंटिंग करने के लिए चले जाएंगे।
आप डिफरेंस नोटिस कर रहे हो, मतलब हम लोग प्रिवेंशन के बारे में बात कर रहे हैं, हम लोग टाइमिंग के बारे में बात कर रहे हैं, कब जाना है, कैसे जाना है, वो डेंजर है, उसको अवॉइड कैसे करना है, ये सारी बातें हम लोग कर पाते थे। लेकिन वहीं पे हमारे जो बाकी के ह्यूमन भाई बहन थे उस समय के, वो इस तरह की कम्युनिकेशन स्किल्स के आदी नहीं थे, उनको नहीं आता था ऐसे कम्युनिकेट करना। This this small little communication difference सब कुछ बदल के रख दिया। अब देखो होता क्या है ना कि ये जो ये सारी बातें हैं, ये सब इवेंचुअली एक कॉग्निटिव रेवोल्यूशन में बदली। कॉग्निटिव रेवोल्यूशन का मतलब, जैसे ये एक्चुअली में जो टर्म है इसको हम लोग पढ़ते हैं, सेपियंस करके एक किताब है जिसे युवल नोआ हरारी ने लिखी थी, जो खुद एक डॉक्टर हैं। तो डॉक्टर हरारी का ये कहना था कि इंसानों के अंदर जो, मतलब हमारे वाले जो पूर्वज थे, उनके अंदर जो ये कम्युनिकेशन डिफरेंस था ना, ये कहीं ना कहीं हमारी कॉग्निटिव एबिलिटीज़, यानी कि जो हमारे दिमाग के अंदर जो सोचने की क्षमता होती है, इसे बहुत एक्सट्रीम लेवल पर लेकर चली गई। अब एग्जाम्पल के तौर पे अगर हमारे सामने कुछ चीज़ें होती हैं, जैसे कि भाई ये नदी है, है ना, ये पत्थर जो है वो कड़क होता है, पानी जो होता है वो गीला होता है, आग गर्म होती है, टाइगर के जो दांत होते हैं बड़े होते हैं, काटेगा तो दर्द करेगा, ये सारी बातें बिल्कुल सच हैं, यहाँ पे कोई आर्ग्यूमेंट नहीं। लेकिन इसी की तरह कई सारे ऐसे कॉन्सेप्ट होते हैं जो हमारे दिमाग में एग्जिस्ट करते हैं, हमारी इमेजिनेशन। मतलब एक तरफ बाहर की दुनिया चल रही थी, वहीं पे होमोसेपियंस के दिमाग में एक अपनी दुनिया चल रही थी। इन्हीं दुनिया के चलते है जो ये होमोसेपियंस ने शादी, पैसा, रिलीजन और नियम कानून जैसी बातों को अपने मन में डेवलप किया। इवेंचुअली क्या हुआ कि जो डेमोक्रेसी जैसी बातें हैं, रिलीजन जैसी बातें, आइडियाज़ की एजुकेशन किस तरह का होना चाहिए, प्यार मोहब्बत इश्क क्या होता है, शादी क्या होती है, करियर क्या होता है, ये सबसे रिलेटेड कुछ कुछ रूल्स बनने लगे जो धीमे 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 शुड वाले रूल्स बन गए। अब अगर आपने पिछला एपिसोड को ध्यान से सुना हो तो उसके एंड में हमने डिस्कस किया कि शुड वाले रूल्स क्या होते हैं। I should get an education, I should get married, I should have a safe career. ये शुड के जो रूल्स थे, प्रॉब्लम यहाँ पे शुरू हुई। शुरुआत इन सब की हुई थी कि भैया हम लोगों को खुद को सेफ रखना है और हम लोग बेटर तरीके से एज अ कम्युनिटी कैसे रह सकते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं ये रूल्स इतने लिमिटिंग भी होने लग गए विथ टाइम कि इंसान की जो ये सोचने की क्षमता थी ये और बढ़ने लगी, लेकिन जो रूल्स सेट थे सोसाइटी के वो पहले से ही सेट थे। अब इस नए ज़माने में कहीं ना कहीं जो आर्टिस्ट मेंटालिटी टाइप के लोग थे या फिर जो एंटरप्रेन्योर मेंटालिटी वाले लोग थे, वो लोग सफ़र करने लगे, क्योंकि जो रूल्स थे वो थोड़े बेसिक नेसेसिटीज़ के लिए बनाए गए थे। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे इंजीनियरिंग हो गई, डॉक्टर हो गई, लॉ वॉ हो गया, ये सब बहुत बेसिक नेसेसिटीज़ होती हैं सोसाइटी की। अगर ये करियर्स कल की डेट में एग्जिस्ट नहीं करेंगे तो प्रैक्टिकली हमारी सोसाइटी क्रम्बल डाउन हो सकती है। लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि सिर्फ इन्हीं से कोई देश बनता है। And that's where the entire difference happens.
अब होता यह है कि हम लोग अपने बचपन से ये जो कल्चर हमारे आसपास बना दिया गया है, अच्छा हो या बुरा हो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन हम अपने कल्चर स्केप में पलते बढ़ते हैं। अब इंपॉर्टेंट सी बात है, अगर कोई चीज़ हमारे लिए सही नहीं है, सफोकेटिंग है, तो सवाल उठाओ। हम सवाल क्यों नहीं उठाते? वेल, जब हम बचपन से उसी कल्चर में रहते हैं ना, तो हमें उसमें कुछ अनयूजुअल नहीं लगता। हमें लगता है हाँ तो ये तो नॉर्मली होता है, ऐसे ही तो होता है। ये जो फीलिंग होती है ना, ऐसा ही तो होता है, और फिर हमारी लाइफ में कोई दोस्त आके हमें बताता है ऐसा नहीं होता है, हम ऐसा भी कर सकते हैं, या फिर हम इंटरनेट पे कहीं पढ़ते हैं। इसको समझने के लिए एक बहुत सिंपल सा एग्जाम्पल है। जैसे अगर आप एक मछली को लेते हैं तो मछली अपनी ज़िंदगी में सबसे लास्ट जिस बात को ऑब्जर्व करेगी वो होगा पानी। I know सुन के थोड़ा सा वियर्ड लगा, लेकिन सोच के देखो, बचपन से लेकर बड़े होने तक वो मछली जो है वो उस पानी में ही रही है, पानी उसकी दुनिया है। तो जब कोई चीज़ आपके लिए यूज टू हो जाती है ना, मतलब आप उसी के अंदर हो, आपको ऐसा ही लगता है यही तरीका है, यही सही रास्ता है, आप उसे सवाल नहीं उठाते क्योंकि आप यूज्ड टू हो जाते हो। अब मछली के अंदर इतना दिमाग नहीं है कि वो लोग अलग से जाके बोलें कि अरे हम पानी में अकेले क्यों रहते हैं, हम ज़मीन पे क्यों नहीं रह सकते, वगैरह वगैरह। लेकिन इंसानों के पास ये बुद्धि होती है, इसे कहते हैं कॉग्निटिव एबिलिटी। तो ये जो कॉग्निटिव एबिलिटी होती है ना हमारे अंदर की, ये हमें पुश करती है कि यार ऐसा क्यों, ऐसा क्यों नहीं, इस टाइप के क्वेश्चंस हमारे मन में आते हैं। अब इस बात को थोड़ा और समझने के लिए हम दो कर्व्स के बारे में बात करेंगे। अगर हम लोग दो ग्राफ बनाएं, मतलब एक ग्राफ में हम लोग लिखें भाई एक साइड पे क्वालिटी ऑफ लाइफ, नीचे लिख दें हम लोग टाइम, तो हम लोग नोटिस करेंगे कि अगर हम लोग एक स्लो स्टेडी ग्रोथ बिना किसी रिस्क के, जैसा मतलब एकदम सेफ लाइफ चूज करनी है, तो उसमें क्या होता है कि धीरे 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 कर्व ऊपर जाता है, यानी क्वालिटी ऑफ लाइफ ऊपर जाती है। लेकिन एक समय के बाद ना क्वालिटी ऑफ लाइफ एकदम स्टैग्नेंट हो जाती है, क्योंकि जब तक शायद हम पैसे ज़्यादा अर्न कर सकते हैं तब तक क्वालिटी ऑफ लाइफ बढ़ती है। लेकिन क्या है, क्वालिटी ऑफ लाइफ सिर्फ पैसों से रिलेटेड नहीं होती, कहीं ना कहीं वो हमारे अंदर के वो वर्ड होता है ना इनर पीस, उस बात से भी रिलेटेड होती है। तो क्या होता है कि जब हम लोग सिर्फ एक सेफ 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 लाइफ को चूज़ करते हैं ना, तो कहीं ना कहीं वो क्वालिटी ऑफ लाइफ का जो ग्राफ है वो काफ़ी स्टैग्नेंट हो जाता है एक समय के बाद, एक जैसा हो जाता है। वहीं पे अगर हम लोग अपनी लाइफ में थोड़ा रिस्क लेना प्रेफर करते हैं, थोड़ा अपने तरीके से चलेंगे, मतलब ये नहीं कह रहे कि सोसाइटी को तो लात मारो, ये कहा जा रहा है कि भाई सोसाइटी की जो नियम कानून है उस पर कभी-कभी सवाल उठाएं, क्या ये चीज़ मेरे लिए सही है क्या? ये नहीं कि किसी और को जाके बोल रहे हैं तुम ऐसा क्यों कर रहे हो, बल्कि हम खुद से ये पूछें कि मैं ऐसा क्यों कर रहा हूँ, क्या मैं कंफर्टेबल हूँ, क्या मैं कंफर्टेबल नहीं हूँ। वहाँ ये नोटिस किया जाता है कि हमारा ग्राफ बिल्कुल स्मूथ नहीं होता, कभी ऊपर जा रहा है कभी नीचे जा रहा है। लेकिन समय के साथ हमारी quality of life as compared to पहले वाला ग्राफ बहुत ऊपर की तरफ चली जाती है, क्योंकि कहीं ना कहीं ये जो हमारी ज़िंदगी के नीचे वाले जो उतार होते हैं ना, ये हमें चढ़ाव की तरफ और ज़्यादा पुश करते हैं एंड हमें सीखने के लिए बहुत कुछ मिलता है। और ये जो ग्राफ है ना कि नीचे गिरना और उससे सीख के ऊपर जाना, इसके बारे में हम आने वाले एक एपिसोड में बहुत डेप्थ में बात करने वाले हैं। मतलब एक बहुत इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है जो मैं आप सभी के साथ शेयर करना चाहता हूँ। लेकिन इस एपिसोड को ख़त्म करने से पहले और हम अपने पहले लॉ पे पहुँचे उससे पहले मैं एक छोटी सी कॉन्वर्जेशन भी बताना चाहता हूँ जो स्पेस एक्स के फाउंडर ने हमारे राइटर भाई साहब के साथ करी। तो 2013 में इनकी मुलाकात हुई एलॉन मस्क के साथ। तो उन्होंने एक सवाल पूछा कि एलॉन, ये जो मतलब तुमने इतना कुछ मतलब एपिक काम किया है अपनी लाइफ में जो लोग you know dream भी नहीं करते कि भाई ऐसा भी हो सकता है, how how did all of this happen? तो वो बताते हैं कि वो ना अपनी लाइफ में किसी जॉब वॉब के लिए गए थे एक बार, तो वो वहाँ पे लॉबी में बैठे हुए थे रिज्यूमे लेकर के कि भैया अभी कोई आएगा, मुझसे बात करेगा, मुझे बोलेगा कि यहाँ पे जाना है वहाँ पे जाना है। कुछ भी नहीं हुआ, वो वहाँ बैठे के बैठे रह गए और समय बीतता चला गया। कुछ समय के बाद एलॉन भाई साहब इतने बोर हो गए, बोले कि ये तो मैं बिल्कुल नहीं करने वाला, ये बहुत फालतू चीज़ है, मैं अपनी कंपनी खुद से स्टार्ट कर दूंगा। सुनने में जितना फनी लगता है कि वो लोग एक ऐसे टूल के बारे में नहीं जानते थे जिसके बारे में हमारे पूर्वज जानते थे। उस टूल को क्या कहते हैं? वही टूल हमारे आज के इस एपिसोड का सबसे इंपॉर्टेंट मुद्दा है। हेलो जी, मेरा नाम है जस्टिन जोसेफ और आप सुन रहे हैं विशेन लखियानी जी की लिखी किताब the code of the extraordinary mind on Kuku FM. सुने जो मन चाहे। हाँ जी, तो ऐसा क्या टूल था जो भाई उनके पास नहीं था और हमारे पास था और जिस कारण से हमारी स्पीशीज सरवाइव कर गई? क्या उसकी वो लोग एक ऐसे टूल के बारे में नहीं जानते थे जिसके बारे में हमारे पूर्वज जानते थे? उस टूल को क्या कहते हैं? वही टूल हमारे आज के इस एपिसोड का सबसे इंपॉर्टेंट मुद्दा है। हेलो जी, मेरा नाम है जस्टिन जोसेफ और आप सुन रहे हैं विशेन लखियानी जी की लिखी किताब the code of the extraordinary mind on Kuku FM. सुने जो मन चाहे। हाँ जी, तो ऐसा क्या टूल था जो भाई उनके पास नहीं था और हमारे पास था और जिस कारण से हमारी स्पीशीज सरवाइव कर गई? क्या हमारे पास कोई स्पेशल हथियार था जिससे हम लोग टाइगर्स के साथ और लायंस के साथ लड़ाई कर लिया करते थे?
वेल, ऐसा कुछ भी नहीं था। एक बहुत सिंपल सा टूल था और उसे कहते हैं द टूल ऑफ कम्युनिकेशन. जनाब क्या है, वो लोग भी आपस में बात कर सकते थे, लेकिन जो हमारे पूर्वज थे, that is the Homo sapiens, हमारी कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स थी as compare to theirs. Example लेते हैं, इमेजिन करो कि भैया सामने शेर आ गया, तो जो निएंडरथल्स होते थे और जो बाकी सारे होते थे उनका कम्युनिकेशन सिर्फ इतना ही था कि अरे देखो देखो शेर आ गया, भागो भागो। And this is not always going to work because जो सबसे पहले भाग गया वो तो बच जाएगा, लेकिन जो पीछे है वो मर जाएगा। वहीं पे जो हमारे होमोसेपियंस हुआ करते थे उनकी कम्युनिकेशन स्किल्स इतनी कॉम्प्लेक्स थी, जैसे कि पता है मैंने ना आज सुबह देखा कि वो जो वहाँ से नदी जाती है ना, उसके पास में वो शेर बैठा हुआ था, तो अपन वेट करते हैं जैसे ही वो वहाँ से चले जाएगा उसके बाद अपन लोग वहाँ पे हंटिंग करने के लिए चले जाएंगे। अब डिफरेंस नोटिस कर रहे हो, मतलब हम लोग प्रिवेंशन के बारे में बात कर रहे हैं, हम लोग टाइमिंग के बारे में बात कर रहे हैं, कब जाना है, कैसे जाना है, वो डेंजर है उसको अवॉइड कैसे करना है, ये सारी बातें हम लोग कर पाते थे। लेकिन वहीं पे हमारे जो बाकी के ह्यूमन भाई बहन थे उस समय के, वो इस तरह की कम्युनिकेशन स्किल्स के आदी नहीं थे, उनको नहीं आता था ऐसे कम्युनिकेट करना। This this small little communication difference सब कुछ बदल के रख दिया। अब देखो होता क्या है ना कि ये जो ये सारी बातें हैं ये सब इवेंचुअली एक कॉग्निटिव रेवोल्यूशन में बदली। कॉग्निटिव रेवोल्यूशन का मतलब, जैसे ये एक्चुअली में जो टर्म है इसको हम लोग पढ़ते हैं, सेपियंस करके एक किताब है जिसे युवल नोआ हरारी ने लिखी थी, जो खुद एक डॉक्टर हैं। तो डॉक्टर हरारी का ये कहना था कि इंसानों के अंदर जो, मतलब हमारे वाले जो पूर्वज थे उनके अंदर जो ये कम्युनिकेशन डिफरेंस था ना, ये कहीं ना कहीं हमारी कॉग्निटिव एबिलिटीज़ यानी कि जो हमारे दिमाग के अंदर जो सोचने की क्षमता होती है, इससे बहुत एक्सट्रीम लेवल पर लेकर चली गई। अब एग्जाम्पल के तौर पे अगर हमारे सामने कुछ चीज़ें होती हैं, जैसे कि भाई ये नदी है, है ना, ये पत्थर जो है वो कड़क होता है, पानी जो होता है वो गीला होता है, आग गर्म होती है, टाइगर के जो दांत होते हैं बड़े होते हैं, काटेगा तो दर्द करेगा, ये सारी बातें बिल्कुल सच हैं, यहाँ पे कोई आर्ग्यूमेंट नहीं। लेकिन इसी की तरह कई सारे ऐसे कॉन्सेप्ट होते हैं जो हमारे दिमाग में एग्जिस्ट करते हैं, हमारी इमेजिनेशन, मतलब एक तरफ बाहर की दुनिया चल रही थी, वहीं पे होमोसेपियंस के दिमाग में एक अपनी दुनिया चल रही थी। इन्हीं दुनिया के चलते है जो ये होमोसेपियंस ने शादी, पैसा, रिलीजन और नियम कानून जैसी बातों को अपने मन में डेवलप किया। इवेंचुअली क्या हुआ कि जो डेमोक्रेसी जैसी बातें हैं, रिलीजन जैसी बातें, आइडियाज़ की एजुकेशन किस तरह का होना चाहिए, प्यार मोहब्बत इश्क क्या होता है, शादी क्या होती है, करियर क्या होता है, ये सबसे रिलेटेड कुछ कुछ रूल्स बनने लगे जो धीमे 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 शुड वाले रूल्स बन गए। अब अगर आपने पिछला एपिसोड को ध्यान से सुना हो तो उसके एंड में हमने डिस्कस किया कि शुड वाले रूल्स क्या होते हैं। I should get an education, I should get married, I should have a safe career. ये शुड के जो रूल्स थे, प्रॉब्लम यहाँ पे शुरू हुई। शुरुआत इन सब की हुई थी कि भैया हम लोगों को खुद को सेफ रखना है और हम लोग बेटर तरीके से एज अ कम्युनिटी कैसे रह सकते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं ये रूल्स इतने लिमिटिंग भी होने लग गए विथ टाइम कि इंसान की जो ये सोचने की क्षमता थी ये और बढ़ने लगी, लेकिन जो रूल्स सेट थे सोसाइटी के वो पहले से ही सेट थे। अब इस नए ज़माने में कहीं ना कहीं जो आर्टिस्ट मेंटालिटी टाइप के लोग थे या फिर जो एंटरप्रेन्योर मेंटालिटी वाले लोग थे वो लोग सफ़र करने लगे, क्योंकि जो रूल्स थे वो थोड़े बेसिक नेसेसिटीज़ के लिए बनाए गए थे। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे इंजीनियरिंग हो गई, डॉक्टर हो गई, लॉ वॉ हो गया, ये सब बहुत बेसिक नेसेसिटीज़ होती हैं सोसाइटी की। अगर ये करियर्स कल की डेट में एग्जिस्ट नहीं करेंगे तो प्रैक्टिकली हमारी सोसाइटी क्रम्बल डाउन हो सकती है। लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि सिर्फ इन्हीं से कोई देश बनता है। And that's where the entire difference happens. अब होता यह है कि हम लोग अपने बचपन से ये जो कल्चर हमारे आसपास बना दिया गया है, अच्छा हो या बुरा हो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन हम अपने कल्चर स्केप में पलते बढ़ते हैं। अब इंपॉर्टेंट सी बात है, अगर कोई चीज़ हमारे लिए सही नहीं है, सफोकेटिंग है, तो सवाल उठाओ। हम सवाल क्यों नहीं उठाते? वेल, जब हम बचपन से उसी कल्चर में रहते हैं ना, तो हमें उसमें कुछ अनयूजुअल नहीं लगता। हमें लगता है वहाँ तो ये तो नॉर्मली होता है, ऐसे ही तो होता है। ये जो फीलिंग होती है ना, ऐसा ही तो होता है, और फिर हमारी लाइफ में कोई दोस्त आके हमें बताता है ऐसा नहीं होता है, हम ऐसा भी कर सकते हैं, या फिर हम इंटरनेट पे कहीं पढ़ते हैं। इसको समझने के लिए एक बहुत सिंपल सा एग्जाम्पल है। जैसे अगर आप एक मछली को लेते हैं तो मछली अपनी ज़िंदगी में सबसे लास्ट जिस बात को ऑब्जर्व करेगी वो होगा पानी। I know सुन के थोड़ा सा वियर्ड लगा, लेकिन सोच के देखो, बचपन से लेकर बड़े होने तक वो मछली जो है वो उस पानी में ही रही है, पानी उसकी दुनिया है। तो जब कोई चीज़ आपके लिए यूज टू हो जाती है ना, मतलब आप उसी के अंदर हो, आपको ऐसा ही लगता है यही तरीका है, यही सही रास्ता है, आप उसे सवाल नहीं उठाते क्योंकि आप यूज्ड टू हो जाते हो। अब मछली के अंदर इतना दिमाग नहीं है कि वो लोग अलग से जाके बोलें कि अरे हम पानी में अकेले क्यों रहते हैं, हम ज़मीन पे क्यों नहीं रह सकते, वगैरह वगैरह। लेकिन इंसानों के पास ये बुद्धि होती है, इसे कहते हैं कॉग्निटिव एबिलिटी। तो ये जो कॉग्निटिव एबिलिटी होती है ना हमारे अंदर की, ये हमें पुश करती है कि यार ऐसा क्यों, ऐसा क्यों नहीं, इस टाइप के क्वेश्चंस हमारे मन में आते हैं। अब इस बात को थोड़ा और समझने के लिए हम दो कर्व्स के बारे में बात करेंगे।
अगर हम लोग दो ग्राफ बनाएं, मतलब एक ग्राफ में हम लोग लिखें भाई एक साइड पे क्वालिटी ऑफ लाइफ, नीचे लिख दें हम लोग टाइम, तो हम लोग नोटिस करेंगे कि अगर हम लोग एक स्लो स्टेडी ग्रोथ बिना किसी रिस्क के जैसा मतलब एकदम सेफ लाइफ चूज करनी है, तो उसमें क्या होता है कि धीरे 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 कर्व ऊपर जाता है, यानी क्वालिटी ऑफ लाइफ ऊपर जाती है। लेकिन एक समय के बाद ना क्वालिटी ऑफ लाइफ एकदम स्टैग्नेंट हो जाती है, क्योंकि जब तक शायद हम पैसे ज़्यादा अर्न कर सकते हैं तब तक क्वालिटी ऑफ लाइफ बढ़ती है। लेकिन क्या है, क्वालिटी ऑफ लाइफ सिर्फ पैसों से रिलेटेड नहीं होती, कहीं ना कहीं वो हमारे अंदर के वो वर्ड होता है ना इनर पीस, उस बात से भी रिलेटेड होती है। तो क्या होता है कि जब हम लोग सिर्फ एक सेफ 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 लाइफ को चूज़ करते हैं ना, तो कहीं ना कहीं वो क्वालिटी ऑफ लाइफ का जो ग्राफ है वो काफ़ी स्टैग्नेंट हो जाता है एक समय के बाद, एक जैसा हो जाता है। वहीं पे अगर हम लोग अपनी लाइफ में थोड़ा रिस्क लेना प्रेफर करते हैं, थोड़ा अपने तरीके से चलेंगे, मतलब ये नहीं कह रहे कि सोसाइटी को तो लात मारो, ये कहा जा रहा है कि भाई सोसाइटी के जो नियम कानून है उस पर कभी-कभी सवाल उठाएं, क्या ये चीज़ मेरे लिए सही है क्या? ये नहीं कि किसी और को जाके बोल रहे हैं तुम ऐसा क्यों कर रहे हो, बल्कि हम खुद से ये पूछें कि मैं ऐसा क्यों कर रहा हूँ, क्या मैं कंफर्टेबल हूँ, क्या मैं कंफर्टेबल नहीं हूँ। वहाँ ये नोटिस किया जाता है कि हमारा ग्राफ बिल्कुल स्मूथ नहीं होता, कभी ऊपर जा रहा है कभी नीचे जा रहा है, लेकिन समय के साथ हमारी quality of life as compare to पहले वाला ग्राफ बहुत ऊपर की तरफ चली जाती है, क्योंकि कहीं ना कहीं ये जो हमारी ज़िंदगी के नीचे वाले जो उतार होते हैं ना, ये हमें चढ़ाव की तरफ और ज़्यादा पुश करते हैं एंड हमें सीखने के लिए बहुत कुछ मिलता है। और ये जो ग्राफ है ना कि नीचे गिरना और उससे सीख के ऊपर जाना, इसके बारे में हम आने वाले एक एपिसोड में बहुत डेप्थ में बात करने वाले हैं। मतलब एक बहुत इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है जो मैं आप सभी के साथ शेयर करना चाहता हूँ। लेकिन इस एपिसोड को ख़त्म करने से पहले और हम अपने पहले लॉ पे पहुँचे उससे पहले मैं एक छोटी सी कॉन्वर्जेशन भी बताना चाहता हूँ जो स्पेस एक्स के फाउंडर ने हमारे राइटर भाई साहब के साथ करी। तो 2013 में इनकी मुलाकात हुई एलॉन मस्क के साथ। तो उन्होंने एक सवाल पूछा कि एलॉन, ये जो मतलब तुमने इतना कुछ मतलब एपिक काम किया है अपनी लाइफ में, जो लोग you know dream भी नहीं करते कि भाई ऐसा भी हो सकता है, how how did all of this happen? तो वो बताते हैं कि वो ना अपनी लाइफ में किसी जॉब वॉब के लिए गए थे एक बार, तो वो वहाँ पे लॉबी में बैठे हुए थे रिज्यूमे लेकर के कि भैया अभी कोई आएगा मुझसे बात करेगा, मुझे बोलेगा कि यहाँ पे जाना है वहाँ पे जाना है। कुछ भी नहीं हुआ, वो वहाँ बैठे के बैठे रह गए और समय बीतता चला गया। कुछ समय के बाद एलॉन भाई साहब इतने बोर हो गए, बोले कि ये तो मैं बिल्कुल नहीं करने वाला, ये बहुत फालतू चीज़ है, मैं अपनी कंपनी खुद से स्टार्ट कर दूंगा। सुनने में जितना फनी लगता है लेकिन रियलिटी ऑफ द सिचुएशन नहीं है। उनकी ज़रूरी नहीं है पहली कंपनी बहुत सक्सेसफुल गई हो, बट द क्वेश्चन is कि वो फीलिंग कि ये ये मेरे लिए नहीं है, मैं बोर फील कर रहा हूँ, that was what pushed Elon Musk to become you know जो आज की डेट में वो है। अब सवाल ये उठता है कि हमारा जो ये पहला लॉ है वो क्या है, और इसी लॉ के साथ हम लोग एक कॉन्सेप्ट पे बात करने वाले हैं कि जो सेफ्टी होती है ये ठीक है या फिर ये बहुत ज़्यादा ओवररेटेड है। वेल, आइए समझते हैं।
इस पूरी किताब में शायद ये एक ऐसा पॉइंट है जहाँ पर मैं ना पर्सनली बहुत ज़्यादा ऐसा लगा जैसे बात बोली है यार, क्योंकि वो बात बिल्कुल सही है। And that line is why safety is overrated. जनाब, ओवररेटेड एक ऐसा टर्म होता है हम वहाँ लगाते हैं जब you know हम किसी चीज़ की बात कर रहे हो और भाई बहुत तारीफों के पुल बांध के रखे हों उस पर्टिकुलर चीज़ से रिलेटेड, लेकिन जब हम एक्चुअली में उस पर्टिकुलर चीज़ को ऑब्जर्व करते हैं तो हमें लगता है कि हाँ मतलब ठीक है, मतलब जितना हाइप क्रिएट किया था वैसा भी नहीं है। होता है ना कभी-कभी कुछ मूवीज़ जो होती हैं उनका ट्रेलर इतना ख़तरनाक होता है, उसकी प्रमोशन बहुत गजब करी गई होती है, जब थिएटर में आप मूवीज़ देखने के लिए जाते हैं तो यू आर लाइक ए ठीक है <laughs> मतलब तो this is kind of something जो यहाँ पर सेफ्टी के लिए कहा जा रहा है। हम सब कहते हैं ना लाइफ सेफ होनी चाहिए, एकदम सेटल्ड लाइफ होनी चाहिए, दिस एंड that. हमारे राइटर के कुछ ऑब्जर्वेशंस हैं जहाँ पर उनका ये कहना है कि सेफ्टी को बहुत हाइप के साथ बताया गया है, एक्चुअली में इतने हाइप की ज़रूरत है नहीं। अब ऐसा क्यों बोला है, आइए समझते हैं। हेलो जी, मेरा नाम है जस्टिन जोसेफ और आप सुन रहे हैं विशेन लखियानी जी की लिखी किताब the code of the extraordinary mind की book summary on Kuku FM. सुने जो मन चाहे। अब जो हमारा पिछला एपिसोड है उसमें हम लोगों ने जाना कि किस तरीके से हमारे जो राइटर भाई साहब हैं वो जाकर के एलॉन मस्क के साथ मिले, उनके साथ उनकी बातचीत हुई। तो इस दौरान पे एलॉन ने एक बहुत इंटरेस्टिंग बात कही और उन्होंने बोला कि मेरे पास ना जो पेन का टॉलरेंस है वो बहुत ज़्यादा है, मैं बहुत ज़्यादा दर्द सह सकता हूँ। वेल, यहाँ पर जिस दर्द की बात हो रही है वो दर्द दरअसल फिजिकल नहीं है, it's more about emotional pain जो सफ़र होता है। अब ये लाइन क्यों कही गई इसको ज़रा ध्यान से समझिएगा। ये जो लाइफ होती है ना एक एंटरप्रेन्योर की या फिर एक आर्टिस्ट की, तो यहाँ पर हम लोग सोसाइटी के जो नॉर्मल कन्वेंशनल रूल्स होते हैं उनसे बहुत अलग जाते हैं। और ऐसे में क्या होता है कि साथ में सेफ्टी नहीं होती, तो पेरेंट्स को इस बात का डर रहता है कि अरे भाई जो कर रहे हो वो ठीक तो कर रहे हो, <laughs> मतलब गड़बड़ तो नहीं हो जाएगी कल को जाके। सही बात है। अब हमारी जो सोसाइटी होती है उसमें जो ये अंकल आंटियाँ जो होते हैं उनको तो फिर अलग ही मज़ा आता है हमारी ज़िंदगी में कि अरे ये लड़का इंजीनियरिंग नहीं कर रहा, डॉक्टरिंग नहीं कर रहा, क्या कर रहा है ये लड़का, और you know एक गॉसिप बन जाते हैं हम लोग। तो कहीं ना कहीं वो जो एक कॉन्वर्जेशन होती है कि अरे पता है उनका लड़का कुछ अलग कर रहा है और भैया बहुत अनसेफ है, पता नहीं क्या होगा, घर पे बैठा रहता है या फिर कहीं ना कहीं तो बाहर घूमता रहता है, पता नहीं आवारा है, इस टाइप की बातें होने लगती हैं। और जब ये बातें होती हैं ना तो कहीं ना कहीं उस आर्टिस्ट को, शायद उस एंटरप्रेन्योर को, या फिर जो भी इस पर्टिकुलर कुछ अलग करने की कोशिश कर रहा है, शायद एक एथलीट भी हो सकता है, बहुत बुरा लगता है सुन के। एंड यहाँ पर है जो इलॉन मस्क की ये टॉलरेंस ऑफ पेन वाली बात आती है कि लोग भले ही कितना भी मुझे बोल दें, मैं उस बात को सुन के सह सकता हूँ क्योंकि मैं अपने गोल में बिलीव करता हूँ। अब यहाँ पर हमारे जो राइटर भाई साहब हैं, उन्होंने एक बहुत इंटरेस्टिंग सा एक किस्सा बताया अपना कि पिछले वाले एपिसोड में हमने जो वो दो कर्व्स देखे ना, कि एक जगह हमने देखा कि अगर सेफ लाइफ है तो बड़ा स्मूथ सा कर्व होता है, लेकिन क्वालिटी ऑफ लाइफ कुछ खास इंक्रीज नहीं हो पाती। वहीं पे उन्होंने ऑब्जर्व किया कि जब ये जो हमारी लाइफ में कुछ अच्छा हो रहा है, कुछ बुरा हो रहा है, कुछ अच्छा हो रहा है, कुछ बुरा हो रहा है, तो एक्चुअली में जो अच्छा हो रहा है उससे कोई मतलब नहीं है, मतलब है जो बुरा हो रहा है उससे। देखिए, बड़े ध्यान से समझिएगा इस टॉपिक को। क्या होता है जब हमारे साथ लाइफ में कुछ बुरा होता है तो वो तभी होता है जब हम लोग सेफ साइड चूज नहीं करते हैं, राइट? मतलब अगर आप एक बैंक की नौकरी कर रहे हैं, आपकी एक सरकारी जॉब लगी, यानी कि आप सेफ है भाई, आपकी नौकरी नहीं जा सकती, आपको मंथली पेमेंट मिल जाएगी भाई पहले दूसरी तीसरी तारीख तक। कितनी अच्छी लाइफ है, कितनी कांस्टेंट और सेफ लाइफ है। तो भाई इसमें थोड़ी प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम तब है जब आप एक ऐसे करियर को चुनते हैं या फिर कुछ अपना करने की कोशिश करने चले जाते हैं जहां पर क्या पता अगले महीने पैसे मिले ना मिले, तो यहाँ पर अनसेफ हो गई मा-, मतलब जो पूरा माजरा है वो अनसेफ हो जाता है। अब ऐसे में अगर अगले महीने आपको पैसे नहीं मिले और आपके पिछले महीने के पैसे ख़त्म हो गए, अब आप सर्वाइव कैसे करोगे? तो यहाँ पे एक बुरी फीलिंग तो है कि सही बात है भाई, बिल्कुल अनसेफ है। लेकिन दूसरी बात जो समझने वाली है वो ये है कि जो इंसान सेफ अपनी लाइफ को जी रहा है उसे नहीं पता कि अगर उसे अगले महीने पैसे नहीं मिलेंगे तो वो क्या करेगा। मतलब क्या वो उस चीज़ को एक्सेप्ट कर पाएगा कि मतलब मेरे पास पैसे नहीं है, मैं क्या करूं? एक अंदर से तड़प मच जाती है। वहीं पे जो दूसरा इंसान है वो पहली बार ज़रूर ऐसा फील कर सकता है, लेकिन जनरली आर्टिस्ट और एंटरप्रेन्योर्स की लाइफ में ऐसे कई किस्से आते हैं जहाँ पर नहीं है पैसे, क्या करें? तो ऐसे में बिना पैसे के कैसे सरवाइव करते हैं, किस तरीके से थोड़ा जुगाड़ लगाया जाता है, किस तरीके से अपनी नाव को चलाते रहना है, ये सब सीखने के लिए मिलता है। हमारे जो राइटर हैं उन्होंने बताया है कि जब उनका दिल टूटा, जब उन्होंने अपनी खुद की कंपनी में उनके पार्टनर के साथ लड़ाई हो गई, you know, एक डिप्रेशन पीरियड आता है, बुरा लगता है, आपका जो माइंड होता है ना वो सेफ फील नहीं कर रहा होता, वो एकदम थोड़ा सा ऐसा लो सा हो जाता है। लेकिन उन मोमेंट्स पे जो आप सीखते हो अपनी लाइफ में, जो एक्सपीरियंसेस आते हैं, वो आपको वापस उठा के इतना ऊपर फेंकते हैं कि आप लास्ट टाइम से खुद को ज़्यादा मैच्योर्ड और खुद को ज़्यादा बेटर फील करते हो। अब इन्हीं सब किस्सों के बीच में उन्होंने एक बहुत I think अपना पर्सनल लाइफ का मोमेंट शेयर किया है जब उन्होंने माइक्रोसॉफ्ट की नौकरी को छोड़ दिया था। तो जब उन्होंने माइक्रोसॉफ्ट की नौकरी छोड़ी तो उसके बाद एक नॉर्मल सी एक जॉब उन्होंने कहीं पे पकड़ ली जिससे मतलब उनका खर्चा पानी चल सके और वो you know अपनी पैशन को फॉलो कर सके, कहते हैं ना। तो इस दौरान उनके जो पैसे आ रहे थे भाई वो बहुत ही कम थे। पहले भाई वो बढ़िया अपार्टमेंट में रह रहे हैं, खुद का कमरा है, अब वो सिर्फ और सिर्फ एक स्टूडियो अपार्टमेंट में रहते थे जो कि न्यूयॉर्क सिटी में बेस्ड था। अब प्रॉब्लम ये हो रही है कि यार वो अपार्टमेंट इतना ज़्यादा छोटा था और छोटा होने के साथ साथ इतना गंदा अपार्टमेंट था कि मतलब you know जो नीचे का कारपेट है उसमें कुछ काले काले से धब्बे बने हुए हैं, अब वो कुछ सड़के धब्बा बना हुआ है, कुछ गिरा हुआ, कुछ समझ में नहीं आता था। बट एनी हाउ यार, अब कहीं पे तो रहना है वाले उस इंटेंशन के साथ वो वहाँ पे एनी हाउ रहने लग गए। अब इस बीच में उनकी मुलाकात हुई एक हॉट रेड हेड के साथ, वो बुलाते हैं, एस्टोनिया से थी ये मैडम, इनका नाम क्रिस्टीना था। तो हुआ ये कि एक दौरान उन्होंने इनको विज़िट किया, इनके तो ऑब्वियसली मतलब विज़िट करते हैं तो आप you know घर पे विज़िट करते हैं। अब वो जब रूम में आई तो रूम में देखकर तारीफ़ करने लायक तो ऐसा कुछ था नहीं वहाँ पे। तो उन्होंने एकदम से बेड देखा, बोले कि अरे वाह this is nice bed and all, ऐसे करके बैठी। तो उन्होंने कहा कि नहीं नहीं वो एक्चुअली में मेरे रूममेट का बेड है, मेरा वाला बेड वो वाला है वहाँ पे। ओ आपके पास रूममेट है, अच्छा तो आप यहाँ पे अकेले नहीं रहते हो? तो फिर लाइक आई मीन हम लोग थोड़ा सा प्राइवेसी कैसे मिलेगा हमको, इस तरह का सवाल पूछा। एंड ऑब्वियसली बात है, हमारे जो राइटर भाई साहब हैं वो भी समझ रहे हैं कि यार अब क्या बोलूँ मैं, बेइज्जती हो रही है। तो उन्होंने वहाँ पर एक पर्दा ऑर्डर किया था, जैसे शार कर्टन्स होते हैं ना जो नॉर्मल मतलब फॉरेन कंट्रीज़ में आपने देखे होंगे बाथरूम के बाहर लगे होते हैं। तो वो एक शार कर्टन लिया और जैसे हम लोग हॉस्पिटल में दो बेडों को डिवाइड करते हैं ना, वैसे करके उन्होंने डिवाइड किया। और वो लड़की ऐसे देख रही थी कि तुम सीरियस हो, ये ये दीवार है, मतलब ये कैसी प्राइवेसी होती है यार कि तुम्हारा रूममेट इस कर्टन के उस साइड लेटा है, हम लोग इस साइड हैं। तो थोड़ा सा वहाँ पे रहा, लेकिन एनी how उन्हें भी नहीं पता इस बारे में कि क्रिस्टीना को उनमें क्या दिखाई दिया, क्योंकि तीन साल बाद उन्होंने और क्रिस्टीना ने शादी करी और आज उन दोनों के तो छोटे छोटे बड़े प्यारे से बच्चे हैं, एक घर है और कर्टन्स बहुत अच्छे हैं उनके घर के। <laughs> लेकिन लाइफ जो है, सिंपल सी बात है, जो राइटर हमारे एंड में कहते हैं कि ये सब तभी पॉसिबल हुआ अगर उन्होंने माइक्रोसॉफ्ट की जॉब छोड़ी होती तो। क्योंकि छोड़ा तो वो स्टूडियो अपार्टमेंट में गए, वहाँ वो किसी से मिले और एक अच्छे इंसान से मिले जिन्हें उनके पैसों से कोई मतलब नहीं था। उस इंसान को, क्रिस्टीना को, राइटर के अंदर कुछ दिखाई दिया, तभी तो ऐसी हालत में भी डेट करना उन्हें सही लगा। And that all happened because हमारे राइटर भाई साहब बिल्कुल सेफ नहीं खेल रहे थे। And this is something to keep in mind. Think about it. Safety क्या वाकई में आपके लिए उतनी ज़्यादा बेनिफिशियल है, या फिर हमें ऐसा बताया जाता है कि वो बेनिफिशियल है क्योंकि वो सेफ है? क्या आप में इतनी गट्स है कि आप उस सेफ्टी से बाहर निकल के अपनी एक लाइफ को चेस कर सको? अगर ऐसी गट्स होती है तो क्या पता आपकी ज़िंदगी में किस तरह के एक्सपीरियंसेस आएंगे। बट एनी how, इससे पहले मैं आपको ज़्यादा भटकाऊं, अब हमारी कहानी पहुंचती है क्वेश्चन द ब्रूल्स पे। बिल्कुल सही सुना, मैंने रूल्स नहीं कहा, मैंने कहा ब्रूल्स। ये क्या होता है, आइए समझ।
क्वेश्चन the रूल्स ये रूल्स क्या चीज़ होती है? मतलब रूल्स तो हमें भी पता है, हम पिछले तीन एपिसोड से उसी के बारे में पढ़ रहे हैं, लेकिन ये रूल्स क्या है? तो अगर आप अभी छोटे हैं, मतलब 18 साल से कम है, तो प्लीज़ अब देखो इंग्लिश टर्म्स जो होते हैं ना, उसमें बुलशिट का अगर जो मतलब होता है उसको हमें हिंदी में समझना है तो it is not the literal meaning of bullshit, it is actually meaning कि फुद्दू, बकवास, फालतू। तो प्रैक्टिकली वो रूल्स जो बिल्कुल ही फालतू होते हैं उन्हें ये लोग ब्रूल्स बुलाते हैं, हमारे राइटर भाई साहब। और हमारे इस चैप्टर को शुरू करने से पहले इन्होंने एक बहुत प्यारा सा कोट शेयर किया है कि कई सारे जो ट्रूथ होते हैं जो हम लोग अपनी ज़िंदगी में बिलीव करते हैं वो एक्चुअली में पॉइंट ऑफ व्यू का खेल होता है, किसी ने बना दिए। तो यहाँ पर ना एक सवाल उठता है कि ये जो रूल्स जिसने बनाए, जिसका कोई ताल्लुक़ नहीं है हमारी ज़िंदगी के साथ, एंड वो एक्चुअली में काफ़ी डिग्रेडिंग है लाइफ के लिए, वो इंसान बेवकूफ़ है या फिर उन रूल्स को जो फॉलो कर रहा है वो इंसान बेवकूफ़ है। ये जो लाइन है ये एक्चुअली में ओबी वॉन केनोबी ने स्टार वॉर्स में कही थी, लेकिन बात काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, सोचने वाली बात है कि जो रूल्स बना रहा है वो गलत है या जो उन गलत रूल्स को फॉलो कर रहा है वो गलत है। अब यहाँ पर हम पहुँचते हैं the lies we choose to believe करके एक टॉपिक पे, और अभी आगे हम बहुत बहुत वाकई में मतलब इंट्रीगिंग पॉइंट्स, इंटेलेक्चुअल पॉइंट्स पे डिस्कशन करने वाले हैं। तो एकदम ईयरफोन्स बढ़िया एकदम सेट कर लीजिए, बिकॉज, uh, अगले स्टेशन के लिए हम रवाना हो चुके हैं। हेलो जी, मेरा नाम है जस्टिन जोसेफ और आप सुन रहे हैं विशेन लखियानी जी की लिखी किताब the code of the extraordinary mind की book summary on Kuku FM. सुने जो मन चाहे। अब हम जो ये सो कॉल्ड कल्चर में रहती हैं तो हम लोग you know कुछ आइडियाज़ को अपने दिल से काफ़ी ऐसे लगा कर रखते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे हमारी आइडेंटिटी क्या है, हमारा धर्म क्या है, हमारी नेशनैलिटी क्या है, हमारे बिलीफ क्या है कि ये दुनिया किस तरह की है। ये सारी बातें जो होती हैं ये एक्चुअली में हमारे मेंटल कॉन्स्ट्रक्ट्स होते हैं कि किसी ने हमें कुछ चीज़ें बता कर रखी हैं और हमने ये चूज़ किया है कि हम इस पर्टिकुलर बात में बिलीव करेंगे, and it is actually very true. अब यहाँ पर ये जो सो कॉल्ड मेंटल कॉन्स्ट्रक्ट होते हैं ना, ये एक्चुअली में किसी के ओपिनियन होते हैं। अब चूंकि उस पर्टिकुलर इंसान ने अपने ओपिनियन हमें बचपन में ही कह दिए तो हम उस ओपिनियन को अपनी रियलिटी बना लेते हैं, हम उसे अपनी सच्चाई बना लेते हैं। अब इसे हम सच्चाई क्यों बना लेते हैं? इसे सोशल कंटाजियन कहा जाता है। प्रैक्टिकली एक ऐसा एक्ट होता है, एक ऐसा कॉन्सेप्ट होता है जहाँ पर एक आइडिया जो होता है ना, वो एक दिमाग से दूसरे दिमाग में ट्रैवल करता है बिना किसी सवाल जवाब के। वो एक होती है ना कि hey brother you have to do something for me, no questions asked. ये जो नो क्वेश्चंस आस्क्ड का कॉन्सेप्ट होता है, यहाँ पर प्रॉब्लम क्रिएट होती है क्योंकि सवाल नहीं पूछा तो उस पर्टिकुलर आइडिया की वैलिडिटी हमने करी नहीं और वो आइडिया आगे बढ़े जा रहा है।
डॉक्टर मार्टसन जो हैं उन्होंने एक अ, बड़ी डिफरेंट सी एक बात कही थी कि जो हमारा जो बिलीफ होता है ना, वो हम लोगों का बिलीफ पे कंट्रोल से ज़्यादा बिलीफ्स का हमारे ऊपर कंट्रोल हो जाता है। इंग्लिश में इस लाइन को कहते हैं we don't have beliefs so much as beliefs have us. सोच के देखिएगा इस बात पे जनाब, जब कोई चीज़ हम पर हावी हो जाती है तो हम उस पर्टिकुलर चीज़ के सामने कमज़ोर हो जाते हैं। And I think as a इंसान, as humans, as independent living creatures, इस दुनिया में कोई भी चीज़ हमारे ऊपर हावी नहीं होनी चाहिए। तो क्या बिलीव्स जब हमारे ऊपर हावी होते हैं तो is that right और is that wrong? ये जो हमने कहा ना रूल्स करके, ये रूल्स दरअसल हमारी जो सोसाइटी होती है, हमारा जो कल्चर होता है, हमारी जो फैमिली होती है, शायद हमारे दोस्त, हमारा एनवायरनमेंट, इनके आइडियाज़ जब हमारे अंदर आते हैं विदाउट एनी क्वेश्चन। अब देखो कुछ बातें बहुत ही प्यारी हैं, जैसे कि भाई किसी के साथ चोरी नहीं करनी चाहिए, किसी को मारना नहीं चाहिए। These are good rules because these are rules जिससे हम you know किसी को हर्ट ना करें और हम भी एक स्मूथ लाइफ जिएं। लेकिन कुछ रूल्स ऐसे होते हैं जहां पर you know कोई लॉजिक नहीं बन रहा है, वो एक्चुअली में करना हमारे लिए ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक है क्योंकि उसके कारण हमारी क्रिएटिविटी रुक रही है। लेकिन हम किए जा रहे हैं, हम उसे अपनी सच्चाई बना रहे हैं, तो वहाँ पर ये रूल्स जो होते हैं ये अपनी पावर में आते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे जो हमारे राइटर भाई साहब हैं वो बताते हैं कि जब उन्होंने कंप्यूटर इंजीनियर बनना डिसाइड किया, you know, या फिर हम लोग जब लॉ स्कूल में चले गए, कोई एमबीए करने चले जाता है, कोई अपने फैमिली के बिजनेस को संभाल रहा है, देखो इन सब में कोई गलती नहीं है, ये चीज़ें करना गलत नहीं है, लेकिन ये करने का मन नहीं है, पर चूंकि अब्बा नहीं मानेंगे वाला जो एक वो मीम चलता है ना बड़ा फेमस होके, अगर उसी कारण से तुम ये पर्टिकुलर चीज़ कर रहे हो, वहाँ प्रॉब्लम है बॉस। और उसी प्रॉब्लम को कंट्रोल करने के लिए यहाँ पर चार तरह के रूल्स के बारे में हमारे राइटर भाई साहब ने डिस्कशन किया है। सबसे पहला, the college rule. College rule ये होता है कि भैया आपको एक कॉलेज के अंदर जाना है, एक डिग्री उठानी है, तभी आप अपनी ज़िंदगी में सक्सेस की गारंटी ले सकते हो। ये बात सच है। देखिए यहाँ पर एग्जाम्पल सिर्फ बिल गेट्स, मार्क जकरबर्ग जैसे लोगों का नहीं है कि भाई जिन्होंने हार्वर्ड जैसी यूनिवर्सिटी से ड्रॉप आउट लिया, नहीं जनाब, यहाँ पर बात हो रही है कि कॉलेज की डिग्री लेना ज़रूरी क्यों है, ये क्यों कभी कोई पूछता ही नहीं है। मतलब आपके प्रोफेशन का क्या डिग्री से कोई मतलब है? पता नहीं यार, शायद मतलब नहीं है, तो फिर तू डिग्री कर क्यों रहा है? क्या एक दो साल के अंदर कहीं कोचिंग लगा के वो नॉलेज गेन नहीं कर सकता? वेल, ये सवाल तो तब आएंगे जब हम खुद से सवाल पूछेंगे। दूसरा जो रूल है जो सोसाइटी के अंदर सबसे मेनली देखा जाता है, that is the loyalty to our culture वाला रूल। देखो यार, हमारे कल्चर में बहुत सारी अमेजिंग चीज़ें होती हैं, नो डाउट, लेकिन वही कल्चर में कई बार कुछ बहुत ज़्यादा गलत चीज़ें भी होती हैं। एग्जाम्पल के तौर पे एक रूल जो आज की डेट में हमारी सोसाइटी में काफ़ी हद तक विलुप्त हो गया है, it was called as child marriage. You know, कितने सारी जगहों पे बच्चों की छोटी छोटी सी उम्र में शादी करवा दिया जाती थी।
That is not right. मतलब अगर हम एजुकेटेड है तो हमें पता है that was a wrong thing to do, लेकिन वो जो चाइल्ड मैरिज का रूल था, it was being passed on culture after culture after culture. इसी तरह से जब हम वेस्टर्न सोसाइटी में जाते हैं तो एक रूल बीच में आया था कि विचेस होती हैं। बाद में जब you know study की गई तो पता चला कि जिन्हें अक्सर विचेस बोल के बीच चौराहे पर जला दिया जाता था, ये वो औरतें होती थी जो अपने हक की बात करती थीं, जो इक्वालिटी की बात करती थीं, पर क्योंकि उन्होंने हम मर्दों के सामने आवाज़ कैसे उठा ली, बीच चौराहे पर जला दो। ये रूल्स कहाँ से आए? कई जनरेशन्स तक ये रूल चला। तो यहाँ पर हमें समझना है कि हमें अपने कल्चर के साथ कितनी लॉयल्टी होनी चाहिए, उस पर हमें थोड़ा सा सवाल उठाना है कि क्या चीज़ें सही हो रही हैं और क्या चीज़ें गलत। अब हम पहुँचते हैं हमारे थर्ड रूल पे, और ये थर्ड रूल जो है ये थोड़ा सा कंट्रोवर्शियल है, थोड़ा सा सेंसिटिव है। इनफैक्ट मैं भी जब पढ़ रहा था तो मुझे थोड़ा सा क्वेश्चनिंग लगा, लेकिन बड़े ध्यान से सुन के देखिएगा। इसे कहते हैं द रिलीजन रूल। देखिए, हर इंसान का अपना धर्म चुनने का एक आज़ादी होता है, हर इंसान इंडिपेंडेंट है, लेकिन हमें अपने धर्म को अपनी आज़ादी से चुनना चाहिए। हमें उसे चुनना चाहिए because हम खुश फील करते हैं। हमें उस धर्म के जो you know जो कंस्ट्रक्ट्स हैं हमें अच्छे लगते हैं, वो हमें हार्ट टचिंग लगते हैं, हमारी जो स्पिरिचुअलिस्टिक जर्नी है उसमें हमें मदद करते हैं। At that moment if somebody is choosing a religion, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन किसी इंसान को ज़बरदस्ती जब हम रिलीजन में फोर्स करते हैं, चाहे वो रिलीजन कोई सा भी हो, इट डजेंट मैटर, लेकिन जहाँ पर ज़बरदस्ती करी जाती है कि नहीं तुम्हें यही करना है, तुम इसके अलावा और कुछ नहीं कर सकते, यहाँ पर प्रॉब्लम है बॉस। क्योंकि जहाँ पर ज़ोर ज़बरदस्ती हमारे साथ हुई, जहाँ पर हमारी इंडिपेंडेंसी हमसे ली गई, वहाँ पर रिलीजन का रूल अप्लाई होता है। अब आते हैं हम फोर्थ पॉइंट पे, which is the hard work rule. भैया ये I think हमारी सोसाइटी में सबसे ज़्यादा एग्जिस्ट करता है। भाई अगर ज़िंदगी में आगे बढ़ना है तो हार्ड वर्क करना पड़ेगा। क्यों नहीं करना मुझे हार्ड वर्क, मैं स्मार्ट वर्क करना चाहता है। और एक्चुअली में हमारी जो अभी की जनरेशन है वो स्मार्ट वर्क पे सबसे ज़्यादा बिलीव करती है, लेकिन हम लोग उस स्मार्ट वर्क के कॉन्सेप्ट को बढ़ा तो तब पाएँगे जब हमारी सोसाइटी के अंदर से कि हमेशा जब देखो लगे रहो लगे रहो, हार्ड वर्क करो हार्ड वर्क करो, दिन रात एक करके काम करो। नहीं, ज़रूरी नहीं है। अपना दिमाग लगाओ, कब काम करने से ज़्यादा बेटर रिजल्ट आ रहा है तब काम करने की कोशिश करो। कुछ लोग रात में प्रोडक्टिव होते हैं, कुछ लोग दिन में प्रोडक्टिव होते हैं। प्रोडक्टिविटी पे ध्यान दो, और जहाँ पर आप अपनी प्रोडक्टिविटी पे, अपनी खुशी पे ध्यान देते हो, अपने करियर पे नहीं अपने पैशन पे ध्यान देते हो, सडनली आपको रियलाइज होता है कि ये जो hard work hard work hard work, ये ज़रूरी नहीं है कि हर जगह अप्लाई हो। तो we have to keep this in mind.
तो यहाँ तक हमने ये तो समझ लिया कि भैया रूल्स जो हैं हमारी सोसाइटी में इन चार तरीकों से एग्जिस्ट करते हैं, लेकिन अब हम लोग क्विकली ना ये भी समझेंगे कि ये रूल्स हमारे अंदर आते कैसे हैं। मतलब ठीक है सोसाइटी के थ्रू हमारे अंदर आके, लेकिन कुछ तरीके होंगे। वेल, सबसे पहला तरीका होता है चाइल्डहुड इंडोक्ट्रिनेशन। बड़ा खतरनाक वर्ड था ये। एक्चुअली में इसका मतलब होता है जनाब, जब आप छोटे होते हैं ना तो उस छोटी सी उम्र में आपके हिसाब से जो बड़े बोल रहे हैं वो सच है। तो ऐसी एज में जो बातें आपको बता दी गई वो काइंड ऑफ आपके लिए पत्थर की लकीर बन जाती है। अब इनमें से कुछ बातें बहुत अच्छी होती हैं, जैसे हमने डिस्कस किया, किसी को मारना नहीं चाहिए, किसी को गाली नहीं देनी चाहिए, किसी का नुकसान नहीं करना चाहिए। लेकिन इन सब के साथ बचपन में हमें कुछ ऐसी बातें भी बता दी जाती हैं, शायद वो पेरेंट्स से आएँ, शायद वो हमारे आसपास के लोगों से आएँ, जिसका सही और गलत डिफरेंस करने की कैपेबिलिटी हम में नहीं होती। और चूंकि बचपन से हम उस चीज़ को करते आ रहे हैं तो हमारे लिए नॉर्मल बन जाती है। हाँ, इसके बाद हम पहुंचते हैं सेकंड पॉइंट पे, which is called as authority figures. जनाब अथॉरिटी फिगर्स का बड़ा सिंपल सा मतलब है जिन लोगों से हम इन्फ्लुएंस्ड हो जाते हैं, चाहे वो फिल्म सेलिब्रिटी हो, चाहे वो कोई पॉलिटिशियन हो, डजेंट मैटर। अगर उस इंसान को देख के हमें लगता है क्या आदमी है यार, क्या लेडी है यार, मतलब वाह मज़ा आ गया, क्या अथॉरिटी है इनके पास, तो वो लोग जो भी बोलते हैं हम उसको सच मान लेते हैं। यही रीज़न है कि हमारे देश में बॉलीवुड के चक्कर में लोगों ने प्यार का जो कॉन्सेप्ट है उसी को बहुत गलत समझ के रखा है। क्यों? वो एक्टर है, फेमस है, वो इस तरह से अगर मूवी में कर रहा होगा यानी कि यही तरीका है प्यार करने का। नहीं, पर कोई सवाल तो पूछो। रूल से बाहर निकलना है तो सवाल पूछना ज़रूरी है। इसके बाद थर्ड पॉइंट आता है द नीड टू बिलोंग। जनाब ऐसा है कि हम सबको ना एक सोसाइटी में फिट होना थोड़ा अच्छा ही लगता है, भले ही हम कितने ही अलोन रहना पसंद करते हों, लेकिन ठीक लगता है ना, मतलब जब हम लोगों के बीच में कंफर्टेबल फील करते हैं तो अच्छा ठीक है, अगर इन लोगों के बीच में एडजस्ट होने के लिए मुझे करना पड़ेगा तो मैं ये कर लूँगा। अरे भाई तुम कंफर्टेबल हो ये चीज़ करने से रिलेटेड नहीं है, पर फिर भी हम किए जा रहे हैं। तो यहाँ पर ये नीड टू बिलोंग को ज़रूरी नहीं है आप अपने अंदर रखें। अगर आप उस पर्टिकुलर जगहों पर कंफर्टेबल फील नहीं कर रहे तो वहाँ बिलोंग करने की भी आपको ऐसे कोई नेसेसिटी नहीं होनी चाहिए। Point number four, social proof. देखो यार, social proof I think is the biggest reason कि हम कोई काम क्यों करते हैं, और इसको सिंपल भाषा में अपन देसी लैंग्वेज में कहते हैं भेड़ चाल। सब कर रहे हैं, मैं भी करूंगा। और यही सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि you know most of the countries जहाँ पे डेमोक्रेसी है वहाँ पर सही लीडर्स चुने नहीं जाते, क्योंकि हम सब ना भेड़ चाल में बिलीव करते हैं। भाई लोगों ने कह दिया वो मूवी ख़राब है तो हम भी देखने नहीं जाएंगे। अरे एक बार जाके तुम तो देखोगे वो मूवी वाकई में ख़राब है या नहीं, या फिर ये जो लीडर हैं जिसको सब लोग वोट किए जा रहे हैं, क्या इसने देश के लिए वाकई में कुछ सही किया है? सोशल प्रूफ, सब कर रहे हैं तो मैं भी करूंगा, that is not how we should react. अगर हमें एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बनना है तो नॉर्मल बनना है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। एंड फाइनली हम आते हैं पांचवें पॉइंट पे, which is our internal insecurities.
अब इमेजिन करके देखिए कि यार आप ना एक बड़े अच्छे से डेट पे गए थे, पर वहाँ पे जो बंदी थी या वहाँ पे जो बंदा था उसने आपको बड़े बुरी तरह से रिजेक्ट कर दिया, आपको इग्नोर ही कर दिया। मतलब वो हो गया आपका ना ऐसे इज्जत जो थी वह एकदम आपको ऐसा फील हुआ कि शिट ख़त्म ही हो गई करके। ऐसा होना नहीं चाहिए, हमें किसी दूसरे को इतना हक नहीं देना चाहिए कि वो डिसाइड करे कि हमारी पावर या हमारी वैल्यू कितनी है। लेकिन मान लीजिए ऐसा हो गया, आपको बुरा फील हो गया, तो इसके बाद क्या होता है, यार पता है मैंने ना कपड़े सही तरह से नहीं पहनोगे, मैं अच्छा नहीं दिखता ना, शायद मैंने बहुत ज़्यादा बात कर ली होगी, मुझे इतनी ज़्यादा बात नहीं करनी चाहिए, मुझे ना ये वाला जोक नहीं सुनाना होना चाहिए। क्या होता है, हम ना खुद पे सवाल उठाने लगते हैं, which is a good thing, खुद पे सवाल उठाना चाहिए। लेकिन जब हम अपनी हर चीज़ को क्वेश्चन करने लगते हैं, और भले ही वो चीज़ बहुत अच्छी थी, जोक बहुत अच्छा था, अगला इंसान बोरिंग था, वो नहीं हंसा, भाड़ में जाए, लेकिन हम ये सोचने लग जाते हैं कि हम में कोई कमी है, हम फनी नहीं है, हम दिखने में अच्छे नहीं हैं, हम ड्रेस अच्छा नहीं करते। यहाँ पर गलत हो रहा है। आपको इनसिक्योर नहीं होना है, किसी और के हाथ में वैल्यू का चम्मच नहीं देना है। हम डिसाइड करेंगे कि हमारी वैल्यू क्या है। अगले इंसान को नहीं पसंद आ रहा, नहीं पसंद आए, डजेंट मैटर। तो भैया ये था हमारा सबसे पहला पार्ट, कल्चरस्केप को समझना। अब हम लोग पहुंच रहे हैं हमारे इस किताब के सेकंड पार्ट में, विच इज द अवेकनिंग. और इस प्रोसेस में हम समझेंगे कि किस तरीके से जब हम लोग सवाल पूछना शुरू होते हैं तो हमारे अंदर ये कंप्यूटर में क्या-क्या चेंजेस आने लग जाते हैं। Well, let's try to understand that. अगले एपिसोड में आपका इंतजार रहेगा। हाँ जी, तो फाइनली हम लोग एंटर कर रहे हैं in the second part of this book. अगर आपको याद हो तो मैंने सेकंड एपिसोड में आपको बताया था ये किताब चार पार्ट्स में डिवाइडेड है। हर पार्ट हमें ये बताती है कि स्टेप बाय स्टेप एक नॉर्मल सा जो ब्रेन होता है वो एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी माइंड में कन्वर्ट कैसे होता है। तो उसके हमने पार्ट वन में समझा कि भाई जो रूल्स होती हैं हमें उनसे दूर रहना है, हमें सवाल उठाने हैं कि क्या काम हम इसलिए कर रहे हैं कि भाई यहाँ पे हमारी मर्जी है, और हम ऐसे कौन से काम कर रहे हैं क्योंकि अब कर रहे हैं तो कर ही लेते हैं, इस टाइप के एटीट्यूड के साथ। तो अब ठीक है, हमने समझ लिया कि भाई कुछ प्रॉब्लमेटिक रूल्स भी हो सकते हैं। अब बात आती है अवेकनिंग की, क्योंकि देखिए आपको नॉलेज मिल जाए इससे कोई फ़ायदा नहीं है। नॉलेज के बाद आप अपने अंदर उस चीज़ को अप्लाई कैसे करते हैं, ये चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। तो यहाँ पर पहुँचते हैं हम एक कॉन्सेप्ट पे जिसे कहते हैं कॉन्शियस इंजीनियरिंग। और ये कॉन्शियस इंजीनियरिंग क्यों ज़रूरी है उस कल्चरस्केप से बाहर निकलने के लिए, आइए समझते हैं। हेलो जी, मेरा नाम है जस्टिन जोसेफ और आप सुन रहे हैं विशेन लखियानी जी की लिखी किताब the power of the subconscious mind की book summary on Kuku FM. सुने जो मन चाहे।
अब यहाँ पर जो हमारे राइटर भाई साहब हैं, ये कंप्यूटर इंजीनियरिंग की दुनिया को इस कॉन्शियस इंजीनियरिंग से जोड़ते हैं। और चूँकि मैं खुद एक ऐसा इंसान हूँ जिसने कंप्यूटर इंजीनियरिंग करी है, वेल वहाँ पे तो कुछ नहीं सीखा, लेकिन जब मैं ऐप डेवलप करता था मोबाइल्स के लिए तो उस टाइम पर मैंने इस पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट को यूज़ किया है। और मैं बता देना चाहता हूँ, राइटर यहाँ पे जो बात आप लोगों को बताने वाले हैं ये वन हंड्रेड परसेंट बिल्कुल करेक्ट, बिल्कुल सही बात है। हर इंसान जो सॉफ्टवेयर की लाइन में बिलोंग करता है वो इस कॉन्सेप्ट को, इस रूल को अप्लाई करता है ताकि उसका सॉफ्टवेयर बेटर तरीके से सबके डिवाइसेस में रन हो। तो यहाँ पर हम क्या बात कर रहे हैं, देखो जब क्या होता है ना, एक प्रॉब्लम आती है किसी सॉफ्टवेयर के अंदर तो हम लोग उस प्रॉब्लम को फिक्स करते हैं, लेकिन कई बार उस सॉफ्टवेयर को अलग-अलग तरीके से टेस्ट करके ये देखा जाता है कि प्रॉब्लम कहाँ पर बन सकती है। मतलब अगर प्रॉब्लम आ रही है तो ही प्रॉब्लम है, अगर कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही तो प्रॉब्लम मतलब सब बढ़िया है, आगे जाने दो। That is not a mentality जो कंप्यूटर इंजीनियर रख सकता है। आपको एक ऐप को, एक सॉफ्टवेयर को ना हर तरीके से टेस्ट करना पड़ता है, उसको ब्रेक डाउन करना पड़ता है छोटे-छोटे पार्ट्स में, और ये देखना पड़ता है कि भाई अगर एक ऐप मैंने बनाया है और ये ऐप इस फ़ोन में बढ़िया चल रहा है तो क्या ये उस फ़ोन में भी बढ़िया चलेगा, क्या ये उस तीसरे वाले फ़ोन में भी बढ़िया चलेगा। प्रैक्टिकली अलग-अलग तरीके से एक ही पर्टिकुलर चीज़ को टैकल करी जाती है। अब ये करने से क्या है ना, एक छोटा सा फ़ायदा होता है कि जब हम लोग अलग-अलग एंगल से एक ही चीज़ को देखते हैं तो हमें कई बार उसके अंदर कुछ कमियां नज़र आती हैं, और कई बार अगर अलग-अलग एंगल से भी कोई प्रॉब्लम नहीं है तब तो फिर शाबाश से सब बढ़िया है। अब कॉन्शियस इंजीनियरिंग का भी यहाँ पर कुछ ऐसा ही सीन है। अभी हमने पिछले चैप्टर्स में देखा कि भाई रूल्स एग्जिस्ट करते हैं, मतलब हमें बचपन से ही बता के रखें या हम इतने यूज्ड टू हो चुके हैं कि हम क्वेश्चन ही नहीं कर पा रहे। तो वहाँ पे आप एक टॉपिक को अपनी लाइफ में उठाएं और उस पर एक तरह का सवाल करें, क्या ये इस तरीके से सही है, अगर मैं इस तरीके से सोचूं तो क्या ये सही है। अब उस पर्टिकुलर चीज़ से हो सकता है मुझे फ़ायदा हो रहा हो, लेकिन ऐसा तो नहीं कि अगर मैं ये पर्टिकुलर चीज़ करता हूँ जो लोग कह रहे हैं करनी चाहिए, इससे किसी का नुकसान होता हो या इससे किसी को बुरा लगे, या फिर लोग कह रहे हैं कि इसका मतलब ये है तो क्या एक्चुअली में इस बात का मतलब ये है। प्रैक्टिकली आपको अपने लाइफ के जो अलग-अलग रूल्स हैं जो आपको सिखाए गए उसको क्वेश्चन करना ज़रूरी है, और उसको एक तरीके से नहीं, उसको अलग-अलग एंगल से क्वेश्चन करना ज़रूरी है। अगर आप वो सवाल नहीं करेंगे और आप एक ही तरीके का सवाल करेंगे तो उससे प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती। आपको हर तरीके से टेस्ट करके देखना है कि आप जिस बात में बिलीव करते हैं कि मुझे एक कंप्यूटर सॉफ्टवेयर इंजीनियर बनना है, तो क्वेश्चन पूछिए क्यों बनना है, क्या आपको बनना है क्योंकि आपको बनना है, या फिर आपको बनना है क्योंकि पापा मम्मी को ऐसे आपको बनता हुआ देखना है।
क्या मैं इसलिए बन रहा हूँ क्योंकि सोसाइटी में बोलने में काफ़ी अच्छा लगा कि मैं कंप्यूटर इंजीनियर हूँ? क्या मैं इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि मैंने सुना है कि कल की डेट में जो लोग कंप्यूटर इंजीनियर्स होते हैं उनकी शादी जो होती है वो बहुत खूबसूरत लड़कियों से होती है, या फिर उनकी you know matrimonial sites में काफ़ी वैल्यू बढ़ जाती है। अब देखिए, सुन के थोड़ा सा वियर्ड लगेगा, लेकिन ये रियलिटी है। ऐसी सोच होती है कई सारे लोगों में जब वो लोग कंप्यूटर इंजीनियरिंग करने के लिए आते हैं। तो इसी तरीके से आप अपने पर्टिकुलर फील्ड के बारे में सोचिए, चाहे आप डॉक्टर बन रहे हैं, लॉयर बन रहे हैं, आप आर्टिस्ट बन रहे हैं, आप कुक बन रहे हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप वो क्यों बन रहे हैं? क्या आपको बनना है इसलिए, या फिर कोई और वजह है? आपकी इंडिपेंडेंसी है उस पर्टिकुलर पॉइंट पे, या फिर कोई और बात है? देखो बॉस, आज से कई सालों पहले जब 1990s में कंप्यूटर्स इंडिया में धीरे-धीरे बहुत ज़्यादा आना शुरू होने लग गए थे, अर्ली 2000s में और कंप्यूटर्स आ गए थे, वो कंप्यूटर्स बहुत अच्छे हुआ करते थे, राइट? उनमें कितनी ज़्यादा पावर होती थी, you know, अगर किसी के घर में कंप्यूटर आ गया तो लोग तारीफ़ें करने लग जाते थे। पुराने टाइम पे जब वो ब्लैक एंड वाइट बड़े-बड़े टीवीज़ आते थे, लोग कितनी तारीफ़ करते थे। लेकिन समय के साथ जब एल सी डी टीवीज़ आए, जब एल ई डी टीवीज़ आए, जब कंप्यूटर के अंदर रैम बढ़ने लगी, प्रोसेसर अच्छे होने लग गए, तो आपने क्या तब भी वो पुराने वाले कंप्यूटर को यूज़ किया? नहीं। क्यों यूज़ नहीं किया? क्योंकि समय के साथ वो पर्टिकुलर चीज़ अब हमारे लिए सही नहीं है। आपने क्या किया? अपने कंप्यूटर को अपग्रेड किया, अपने टीवी को अपग्रेड किया, अपने मोबाइल फ़ोन्स को अपग्रेड किया। क्या अभी भी आप लैंडलाइन लेके हर जगह घूमते हैं, या फिर आपका जो फ़ोन है वो नोकिया 3310 है, है ना? मतलब फाइनेंशियल रीजंस के कारण आपने पुराना फ़ोन रखा हो, that's a whole different topic. यहाँ पर बात हो रही है अगर आपके पास पैसे हैं, आप खुद को अपग्रेड कर सकते हैं, तो क्या आपने अपग्रेड किया? और अपग्रेड किया तो क्यों किया? क्योंकि पुरानी चीज़ काम नहीं कर रही थी। आपके बिलीव्स के साथ भी एग्जैक्टली यही सिस्टम है। क्या पुरानी चीज़ें काम कर रही हैं आपके साथ, या फिर नए ज़माने में आपको दिक्कत हो रही है? आपको ऐसा लग रहा है कि भाई उस समय शायद ये वाली बात सही होती होगी, लेकिन अभी ऐसा नहीं है, अभी चीज़ें बदल चुकी हैं, अभी अगर हम ऐसा कर रहे हैं तो गलत हो रहा है, किसी इंसान के साथ गलत हो रहा है, मेरे साथ गलत हो रहा है, मेरी फ्रीडम छीनी जा रही है, ये मेरा वे ऑफ लाइफ नहीं है। आपको ये सवाल पूछने हैं, आपको खुद को अपग्रेड करना है। जनाब, आप खुद को अपग्रेड नहीं करेंगे तो आप वो पुराने you know कुछ चीज़ों के अंदर फंस फंस के काफ़ी सफोकेटेड सा फील करेंगे। और यहाँ पर आपको ये तीन पॉइंट्स को अपने दिमाग में रखना है। ये जो मॉडल्स ऑफ रियलिटी होती है ना कि एक्चुअली में तो दुनिया ऐसी होती है, ये वो वाली बातें हैं जो आपके अंदर बचपन से प्रोग्राम कर दी जाती हैं कि भैया दुनिया ऐसी होती है, दुनिया वैसी होती है। आपको सवाल पूछना है कि दुनिया कैसी होती है। सेकंड पॉइंट, ये जो मॉडल्स ऑफ रियलिटी कहते हैं ना हम कि सच्चाई क्या है, अच्छी बातें हों चाहे बुरी बातें हों, ये डिसाइड करती है कि हमारी ज़िंदगी किस तरह की होगी। मतलब हम क्या अच्छी आदतों को अपने अंदर ज़्यादा बनाएंगे या बुरी आदतों को हम अपने अंदर ज़्यादा बनाएंगे। ये इस बात से रिलेटेड होती है कि हम जिस दुनिया को सच मानते हैं वो कितनी सच और कितनी झूठ है।
थर्ड पॉइंट ये है कि हमारे जो ये मॉडर्न मॉडल्स होते हैं ना समय के, कई जगहों पे वो कॉन्शियस प्रैक्टिसेस नहीं करते। सिंपल सी बात है भाई, पुराने ज़माने में अगर आप जाएं और इवन आप अगर इंडिया की हिस्ट्री उठा करके देखें तो मेडिटेशन पे काफ़ी ज़ोर दिया जाता था, राइट? हम तप करते थे और it was a very beautiful feeling जिससे कि हम अपने इनर कॉन्शियस के साथ कनेक्टेड फील करते थे। लेकिन अभी के समय के साथ हम इन सारी चीज़ों को धीरे धीरे से भूलते जा रहे हैं। तो जिस तरीके से ये किताब कहती है कि आप सवाल पूछें पुरानी चीज़ों को लेके, वहीं पे ये किताब ये भी पूछती है कि आप सवाल पूछें नए चीज़ों को लेके। क्या ये जो नया लाइफस्टाइल है, क्या ये एक्चुअली में आपके लिए अच्छा है, या फिर पुराने ज़माने में कोई ऐसी चीज़ होती थी जिससे आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता था, इवन अभी भी आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है, बशर्ते अगर आप उस चीज़ को अपनी ज़िंदगी में अप्लाई करते हैं तो। अब इन्हीं सब के साथ हम यहाँ पर एक किस्से पर चलते हैं और ये किस्सा है अमेज़ॉन के रेन फॉरेस्ट से लिया हुआ किस्सा, और वाकई में it's something very beautiful. I am not kidding, it's seriously very beautiful. सुनते हैं अगले एपिसोड में। इस पूरी किताब में अगर कोई ऐसा चैप्टर है जिसने शायद मुझसे ना बहुत पर्सनल लेवल पे बात कर ली हो, मतलब मुझे ऐसा लग गया हो कि वाओ ये कुछ हटके है, I think वो ये वाला चैप्टर था जहां पर हम एक ट्राइब के बारे में बात करने वाले हैं। इस ट्राइब का जो नाम है वो एक्चुअली में है अछुआर ट्राइब करके, और ये दरअसल अमेज़ॉन के जंगलों में मिलता है। अब ये जो हमारा अमेज़ॉन के जंगलों का सफ़र है, यहाँ पर हमारे राइटर भाई साहब अपनी वाइफ और शायद अपनी छोटी सी एक टीम के साथ वहाँ पे पहुँचे, और ये you know एक छोटी सी बोट राइड, एक हाइकिंग, कई घंटों के बाद वो पहुँचते हैं टिंग कियास करके एक विलेज में, जो एक्चुअली में अछुआर ट्राइब का विलेज है। और इस विलेज के पास में अगर हम सिविलाइजेशन ढूंढने की कोशिश करें या फिर हम उस विलेज के आसपास देखें, भाई यहाँ कहीं टाउन वाउन है क्या, थोड़ा कोका कोला मिलेगा, तो वो सब वहाँ से कई सौ मीलों दूर है। तो प्रैक्टिकली स्पीकिंग अछुआर ट्राइब जो है वो बचपन से लेकर बड़े होने तक सिविलाइजेशन से बिल्कुल भी कनेक्टेड नहीं है। उनको बाहरी दुनिया के बारे में कुछ भी नहीं पता, और इसलिए इस कहानी में एक अलग ही जान आ जाती है। यहाँ क्या बात कर रहा हूँ मैं, क्या होने वाला है, आइए समझते हैं। हेलो जी, मेरा नाम है जस्टिन जोसेफ और आप सुन रहे हैं विशेन लखियानी जी की लिखी किताब the code of the extraordinary mind की book summary on Kuku FM. सुने जो मन चाहे।
अब हमारे जो राइटर भाई साहब हैं, इन्होंने थोड़ा सा समय बिताया इस ट्राइब के साथ और इस दौरान तीन ऐसे किस्से हुए जो उनको तीन ऐसी बातें बताती हैं जो हमारे इस अवेकनिंग के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो without wasting any time let's go to lesson number one. सबसे पहली चीज़, और उस लेसन को सीखने से पहले उस किस्से के बारे में डिस्कस करते हैं। भाई देखो, हम सबका ये मानना है कि भाई पानी जो होता है वो हम सब पीते हैं, राइट? मतलब ह्यूमंस हो, जानवर हो, हम पानी पीते हैं और पानी पीना ज़रूरी है। लेसन नंबर वन जो है वो ये बताता है कि हमारी जो रियलिटी होती है वो सिंपली हम किस दुनिया में पले बड़े हैं वहीं से डिसाइड होती है और कुछ नहीं। अब इसको समझने के लिए हम चलते हैं इस ट्राइब की तरफ। वहाँ पर ये जो जंगल है भाई, वहाँ पे क्या है ना कि जो पानी अवेलेबल होता है उसमें इतने बैक्टीरिया होते हैं, इतना कुछ होता है कि अगर उस पानी को उठाकर अपन ने पी लिया तो गड़बड़ हो सकती है। मतलब इतना ज़्यादा प्रॉब्लम है कि आपकी जान भी जा सकती है, आपको बहुत बुरे लेवल का डायरिया हो सकता है एंड ऑल। तो वहाँ पर अब पानी तो अवेलेबल नहीं है, तो जब पानी अवेलेबल नहीं है तो वहाँ के लोग ज़िंदा कैसे रहते हैं? मतलब बिना पानी के तो नहीं, मतलब कैसे? It it is a confusing point, right? तो वहाँ पे एक हैक उन लोगों ने निकाल लिया है। उसमें क्या हो रहा है, कई सालों से ये चीज़ चली आ रही है कि वो लोग क्या करते हैं, युक्का रूट्स करके आते हैं, ठीक है। उसको प-, पहले तो ज़मीन से उखाड़ते हैं, उसको बॉईल करते हैं, उसको कूट कूट के एकदम मैश कर देते हैं और उसके बाद वहाँ की जो औरतें हैं उस रूट को चबाती हैं और चबाने के बाद वो उसको एक बाउल में थूक देती हैं। I know सुनने में बहुत वियर्ड लगता है, लेकिन वियर्ड अभी ख़त्म नहीं हुआ है, इसको आगे सुनिए। उसके बाद ये जो you know ये जो, अ, उनका जो रूट्स और वो जो सलाइवा तो सब मिल के जो वो बाउल में पड़ा रहता है, उसमें फर्मेंटेशन होना शुरू होती है। वो सडनली बाद बाद में जाकर के अल्कोहल में कन्वर्ट होती है। अब जैसे ही अल्कोहल बना तो जितनी भी बैक्टीरिया उस पर्टिकुलर बाउल के अंदर प्रेजेंट हैं, उस पानी के अंदर प्रेजेंट हैं, वो पूरी तरह से मर जाते हैं। और एंड में उनको जो पानी मिलता है वो एक्चुअली में पानी नहीं है, उसे चीचा बुलाते हैं। It's kind of like a beer. और हाँ, जिन लोगों को नहीं पता मैं बता दूँ, बियर जो होता है वो चावल सड़ा के ही बनाया जाता है, आप थूक के नहीं बनाया जाता <laughs> लेकिन वो भी ऐसी फर्मेंटेशन के कॉन्सेप्ट पे बेस्ड है। तो वहाँ पर जो है ये अपने, आम, मतलब जो हस्बैंड्स होते हैं उनके लिए वो चीचा प्रिपेयर करके रखती हैं। चीचा क्या है, कैसे बनता है, मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है। अब सिंपल सी बात है, हमारे जो राइटर भाई साहब हैं उन्होंने भी ट्राई किया, क्योंकि क्यों नहीं, ये चीज़ तो ट्राई करना बनती है। तो ट्राई करके देखा, टेस्ट कुछ खास अच्छा नहीं था, उन्होंने काफ़ी रिग्रेट किया। लेकिन वहाँ के जो मर्द हैं, जो मतलब अपने हंटिंग शंटिंग के बाद जब वापस घर आते हैं तो दे काइंड ऑफ क्रेव की you know उनके लिए वो चीचा जो है बना कर रखा होगा एंड अब वो उसको बैठ करके पियेंगे। कोई पानी नहीं, रोज हंटिंग शंटिंग करके घर आके चीचा, एक I I don't know how to say this more clearly now. Imagine करके देखिए, सिंपल सा लेसन है सीखने के लिए कि आपके आसपास की रियलिटी जो है सो है। सिंपल सी बात है, उनको नहीं पता कि भाई पानी जो है वो एक्चुअली में हम सब पीते हैं, उनकी दुनिया के हिसाब से वैसे ही पानी को पिया जाता है, वही पानी होता है, वो उसे पी रहे हैं and they are completely okay with it. अब हम चलते हैं हमारे सेकंड कॉन्सेप्ट पे। यहाँ पर उन्होंने बताया, और ये जो सेकंड लेसन और जो थर्ड लेसन है it's kind of a mix. तो यहाँ पर हम इसको समझेंगे कि वहाँ पर जो अचुआर ट्राइब है वो लोग रोज़ ना सुबह चार बजे के आसपास उठते हैं और वो लोग ना एक टी पीते हैं which is kind of called as वयूसा। और ये लोग जो जब ये लोग चाय वाय पीते हैं तो वो अपनी ज़िंदगी के एक्सपीरियंसेस, तकलीफ़ें, दुख दर्द और उसी के साथ में उन्हें क्या सपना आया पिछली रात। जस्ट थिंक अबाउट इट, हम में से मैक्सिमम लोग सपने अगर देखते भी हैं तो उठते ही साथ उस सपने को भूल जाते हैं, पर वहाँ पर ऐसा नहीं है। वहाँ पर उठने के बाद रोज़ सुबह बैठकर वो लोग अपने सपने के बारे में एक दूसरे के साथ डिस्कशन करते हैं and it is absolutely normal for them. अब इमेजिन करके देखो कि क्या वो लोग गिफ्टेड हैं कि वो लोग सपने को याद करते हैं, या फिर सिंपल सी बात है कि वो इतने सालों से इस पर्टिकुलर चीज़ को करते आ रहे हैं कि अब वो उनकी आदत बन चुकी है, अब उनका दिमाग उस चीज़ को रिटेन करके रखता है। अब अगर आपको लग रहा हो कि ये चीज़ है जो सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, तो एक्चुअली में ऐसा नहीं है। अब यहाँ पर जब हमारे राइटर भाई साहब अपनी वाइफ के साथ उस जंगल पर गए थे तो वहाँ पे वो अपने साथ में एक फिलांथ्रोपिस्ट लेकर के गए थे जिनका नाम है लाइन ट्विस्ट। अब लाइन जो है वो दरअसल इस अचुआर ट्राइब के साथ जब कनेक्ट हुई उसकी कहानी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। उनको ना बार बार एक ड्रीम, एक सपना आता था और उस सपने में उनको ऐसा लगता था कि कुछ आदिवासी से लोग हैं जो चेहरे पर कुछ लाल कलर के निशान लगे हुए हैं और वो मदद के लिए उन्हें बुला रहे हैं बार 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 बार। और ये सपना ऐसा नहीं कि एक आध दो बार आया और ख़त्म हो गया, उनको ये रिपीटेड बेसिस पे आता था। एनी how यहाँ पर उनके एक दोस्त के साथ जब उन्होंने थोड़ी बहुत बातें बातें करी तब उन्हें पता चला कि उनके दोस्त ने सजेस्ट किया एक्चुअली में तुम जिस ट्राइब की बात कर रहे हो, उनका लुक जिस तरीके से तुम डिस्क्राइब कर रहे हो, वो अछुआर ट्राइब लग रहा है मुझको, अमेज़न के बीच में है वो लोग रहते हैं, मतलब काफ़ी अलग से हटके रहते हैं। अच्छा, अब लाइन जो है अभी तक ऑलरेडी बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट हो चुकी थी इस ड्रीम के अंदर, तो वो वहाँ पर गई और उन्होंने पता लगाया कि ये ये ट्राइब मुझे मदद के लिए सपने में क्यों बुला रही है। साउंड्स वेरी वियर्ड, लेकिन आप सुनते जाइए। जब वो वहाँ पर पहुँची तो उन्हें पता चला कि एक्चुअली में जो अछुआर ट्राइब है उनको एविक्ट किया जा रहा था। उनका जो वहाँ पे हज, मतलब कितने सेंचुरीज पुराना उनका घर है वहाँ पे, वहाँ से जो ऑयल और गैस कंपनीज हैं उनको उनके घर से बेघर कर रही थी। लायन ने तुरंत वहाँ पर जो इक्वाडोरियन की जो गवर्नमेंट थी उनके साथ मिलकर अछुआर ट्राइब की मदद करी, उनके लिए लॉज बनाए ताकि कोई भी उनसे उनका घर ना छीन सके।
Could you even imagine this? एक ट्राइब जो कहीं से कहीं तक एक लेडी के साथ कनेक्टेड नहीं है, उसको एक सपना आता है और उस सपने के थ्रू वो इस ट्राइब के साथ कनेक्ट होती है और वो ट्राइब एक्चुअली में जिस प्रॉब्लम से सफ़र कर रहा था उससे वो उन्हें बाहर निकालती है। आज अछवा ट्राइब को कोई प्रॉब्लम नहीं है, all thanks to lion twist. क्या सपने हम सिर्फ और सिर्फ हमारे सबकॉन्शियस माइंड का कनेक्शन है या फिर ये सपने कुछ डीपर मीनिंग रखते हैं? हमें नहीं पता। शायद हमारी आज की दुनिया में, हमारी साइंस के इस एडवांसमेंट में हम इस चीज़ को अग्री भी नहीं करते, इवन मैं भी शायद नहीं करता। पर सवाल ये है कि अगर ये कहानी सच है तो इसी तरीके से अछवा ट्राइब रोज सुबह उठकर जब अपने सपने के बारे में बात करती है और इतने सालों से वो हंसी खुशी अपनी ज़िंदगी बिता रहे हैं, तो क्या सपने कुछ अलग होते हैं जिनसे जो मतलब हम अपनी लाइफ में सोच रहे हैं कि सपना ऐसा होता है, एक्चुअली में इट्स समथिंग वेरी डिफरेंट? क्या पता, we don't know. But that is the crazy mystery of what we are trying to understand over here. जो लेसन नंबर थ्री है कि हम लोगों के आसपास जो ये मॉडर्न मॉडल्स बने हुए हैं ना, उधर पे कॉन्शियस प्रैक्टिसेस बहुत कम है। हमने पिछले एपिसोड में भी डिस्कस किया, हम लोग कहीं ना कहीं मेडिटेशन की दुनिया से, हम लोग कहीं ना कहीं एक स्पिरिचुअल दुनिया से बहुत दूर आ गए हैं। ऐसा नहीं है कि साइंस में कोई बुराई है, लेकिन साइंस का ये मतलब नहीं होता कि आप खुद के साथ एक सबकॉन्शियस कनेक्शन को पूरी तरह से लूज कर दें। आपका क्या मानना है, क्या ये कहानी सच थी या फिर ये कहानी लाइन की बनाई हुई एक फर्जी कहानी थी? क्या पता, इसके बारे में सोचिए। लेकिन सोचते सोचते हम चलते हैं हमारे अगले एपिसोड पे, और यहाँ पर हम इन मॉडल्स ऑफ रियलिटी जो अभी हमने देखे उनको अलग तरीके से लिखेंगे। विशेन फ्री हो गया, चलें कहीं पे, बात बात करनी है तुमसे कुछ। आप हमारे राइटर भाई साहब आराम से बैठकर अपने एक छोटे से मतलब सेमिनार टाइप का था वहाँ पे थे, एंड उन्हें समझ में नहीं आया कि यार ये जो यंग मॉन्क थे जो उन्हें बुला रहे थे वो क्यों बुला रहे हैं, क्या रीज़न है। लेकिन भाई रूल बड़ा ही सिंपल सा है, जब कोई होली पर्सनालिटी आपको बुलाती हैं तो आप जाते हैं, ये सिंपल सा रूल है, हम सब इसको फॉलो करते हैं। तो मॉन्क ने बुलाया, ठीक है जी चलते हैं। तो उन्होंने कहा कि अपन हॉट टब में चलते हैं करके, ठीक है। तो वो हॉट टब में गए, आराम से जाके वहाँ पे बैठे, ऊपर फिजियन स्काई थी, बढ़िया उसको देख रहे हैं, बहुत खूबसूरत सा नज़ारा है। और वो मॉन्क उनको देख के कहते हैं, पता है तुम्हारी प्रॉब्लम क्या है? तुम्हारी प्रॉब्लम है कि तुम्हारा ना सेल्फ एस्टीम बहुत ज़्यादा कम है। अबे <laughs> मतलब उन्होंने अबे रियल लाइफ में बोला नहीं, लेकिन उनके मन में यही आया और उन्होंने उस किताब में भी यही लिखा है।
What the <laughs> क्या बोल रहा है भाई? मतलब कहीं ना कहीं उन्हें गुस्सा आया, उनको लगा कि अब भाई यार ये कैसी बात होती है, मतलब, और उन्होंने उसका रिटर्न दिया एक बड़े काम होकर के। अंदर से बहुत इरिटेटेड फील कर रहे थे विशेन भाई साहब, लेकिन उन्होंने बताया नहीं नहीं मुझे ऐसा नहीं लगता, मैं एक काफ़ी कॉन्फिडेंट इंसान हूँ, मैं एक बिजनेस चलाता हूँ, मैं अपनी ज़िंदगी से बिल्कुल थ्रेड हूँ। वो बोल ही रहे थे कि एकदम से ना मॉन्क ने बीच में बोलिया नहीं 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 तुम समझ नहीं रहे हो, तुम्हारा सेल्फ एस्टीम बहुत कम है और तुम्हारे सारे प्रॉब्लम्स की जो जड़ है ना वो यही है। मैंने ऑब्जर्व किया है कि जब वो ब्रेनस्टॉर्मिंग का हम लोग एक्सरसाइज कर रहे थे सबके साथ बैठकर, तो जब तुम्हारे कलीग्स तुम्हारे किसी आइडिया के अगेंस्ट बोलते कि नहीं नहीं ऐसा नहीं ऐसा होना चाहिए, तो सडनली ना तुम्हें बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है, तुम्हें तुम्हें अच्छा नहीं फील होता, तुम अनकंफर्टेबल से हो जाते हो। I can bet तुम्हें अपनी वाइफ के साथ प्रॉब्लम्स होती होंगी, होती होंगी। इनफैक्ट यही कारण तुम्हें दूसरे लोगों के साथ भी प्रॉब्लम्स होती होंगी। हमारे राइटर भाई साहब, मतलब वो कहते हैं ना को खून सूख जाए जब शरीर के अंदर जो एक हालत बनती है जहां गुस्सा भी आ रहा है, लेकिन वहीं पे ये भी है कि हर वो लाइन जो मॉन्क ने वहां बैठकर कही थी वो पूरी तरह से सच थी, 100% ट्रूथ। कैसे? और यहां पर ये कैसे एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, और इसे जब हम भी हम समझने वाले हैं बड़े गौर से, बड़े ध्यान से इस चीज़ को समझिएगा, क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपको एक एक्स्ट्राऑर्डिनरी माइंड में कन्वर्ट करने के लिए। हेलो जी, मेरा नाम है जस्टिन जोसेफ और आप सुन रहे हैं विशेन लखियानी जी की लिखी किताब the code of the extraordinary mind की book summary on Kuku FM. सुने जो मन चाहे। लो सेल्फ एस्टीम क्या होता है? It's an important question and it's a question जो हम में से कई सारे लोगों को एक दूसरे से तब पूछना पड़ता है जब हम एक आ, एक अलग से हट के you know life शुरू करते हैं। हम हम बनने की कोशिश कर रहे हैं, हम एक एंटरप्रेन्योर बन रहे हैं, हम एक आर्टिस्ट बन रहे हैं, हम कुछ दुनिया से हट के बन रहे हैं, हम एक एथलीट बन रहे हैं, हम एक म्यूजिशियन बन रहे हैं, जो भी हो। जब भी हम इस तरह का रास्ता अपनाते हैं तो कई बार आर्टिस्ट्स के अंदर एक लो सेल्फ एस्टीम का कॉन्सेप्ट डेवलप होता है। ये लो सेल्फ एस्टीम क्या होता है, इसको बड़े सिंपल तरीके से अगर हम समझें तो अगर हम किसी के साथ बात कर रहे हैं और वो इंसान हमारी किसी बात के साथ अग्री नहीं करता या फिर वो हमें किसी कारण से क्रिटिसाइज़ करता है, हमें कुछ गलत कहता है कि नहीं नहीं ऐसा नहीं है ऐसा है, और हमारे हम जो चाह रहे हैं बातें वैसे नहीं चलती, तो हमें ऐसा लगने लगता है कि यार मेरी बेइज्जती हो गई, यार मेरे साथ ना गलत हो गया, यार मेरी ना इज्जत ख़त्म हो गई लोगों के सामने।
अब प्रॉब्लम ये है कि जब हम लोग इस लो सेल्फ एस्टीम से सफ़र करते हैं, तब हम लोग हर चीज़ को एक ऑफेंसिव तरीके से ही देखते हैं। हम लोग क्या करते हैं कि ना मतलब अपनी वैल्यू को किसी और के हाथ में दे देते हैं कि अगर तुम मेरी बात से एग्री करोगे तो मैं एक बहुत इज्जतदार इंसान हूँ, मेरी वैल्यू बहुत ज़्यादा है, लेकिन अगर तुम मेरी बात से डिसएग्री करोगे तो मेरे सामने, मतलब कहते हैं ना, खुद की नज़रों के सामने अपनी इज्जत कम हो जाए, इस तरह की एक फीलिंग आती है। अब एक तरफ तो राइटर भाई साहब को ये समझ में आया कि मॉन्क ने जो कहा वो सही कहा, पर दूसरी तरफ एक सवाल उठता है, मॉन्क को कैसे पता चला? सिंपल सा आंसर है, उन्होंने ऑब्जर्व किया और उन्हें ऐसा लगा कि भाई विशेन भाई साहब के अंदर ये वाली प्रॉब्लम है। लेकिन विशेन जो इतने बड़े एंटरप्रेन्योर बन चुके थे तब तक, इतनी अच्छी खासी उन्होंने अपनी कंपनी बना ली थी, वेल सेटल्ड थे, उन्हें कभी इस प्रॉब्लम के बारे में पता क्यों नहीं चला? वेल, एक्चुअली में ना हमारे दिमाग में अगर हम दो सर्कल्स बनाएं, एक छोटा सर्कल और एक बहुत बड़ा सर्कल, तो जो छोटा सर्कल होता है ना वो वो वाला पार्ट है कि हम जो बिलीफ रखते हैं, हमें पता है कि हम ये बिलीफ क्यों रखते हैं। वहीं पे एक बड़ा सर्कल हमारे दिमाग में एग्जिस्ट करता है जिसके अंदर हमारे कई सारे बिलीफ्स तो हैं, पर हमें यही नहीं पता है कि हम इन बातों में बिलीव क्यों करते हैं। और इसकी एक बहुत बड़ी जड़ जो होती है वो हमारे बचपन के एक्सपीरियंसेस से रिलेटेड होती है। देखो, अभी तक हमने सीखा कि बचपन में किसी ने अगर हमें सिखा दिया या किसी बड़ी अथॉरिटी ने हमें कुछ बोल दिया तो हम लोग वैसे बन जाते हैं। लेकिन जो हमारा सबकॉन्शियस ब्रेन होता है ना, वो कई सारी चीज़ों को ना होल्ड कर लेता है अपने साथ, और बस वो ना अपने साथ रख लेता है, उसे अपने एक्सपीरियंस बना लेता है और उस एक्सपीरियंस के चलते वो कुछ डिसीजंस अपने आप ले लेता है। एग्जाम्पल के तौर पे हमारे जो राइटर भाई साहब थे, एक बार वो बचपन में जब you know अपनी कार में बैठ करके ऐसे जा रहे थे तो he was kind of sleeping, तो उनके पेरेंट्स को लगा कि यार ये तो सो रहा है, तो they were discussing about the financial problems जो उनके साथ थी। तो जब वो अपनी फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स के बारे में डिस्कस कर रहे थे तो हमारे राइटर भाई साहब की नींद थोड़ी सी खुल गई और तब उन्हें पता चला कि उनके पापा मम्मी के पास ज़्यादा पैसे नहीं थे, वो लोग फाइनेंशियली स्ट्रगल कर रहे थे। अब अगर कोई इस तरह से फाइनेंशियली स्ट्रगल कर रहा हो, वो अपने बच्चे को मुड़कर बोले कि बेटे आज गिफ्ट में तुम्हें क्या चाहिए। अब सडनली हमारे राइटर भाई साहब ने तो वो सारी की सारी कॉन्वर्सेशन सुनी हुई थी, वो एकदम से ऑकवर्ड हो गए कि यार मैं क्या बोलूँ, मतलब मैंने तो अभी अभी सुना कि इनके पास पैसे नहीं हैं, ये प्रॉब्लम सफ़र कर रहे हैं वगैरह वगैरह। उन्होंने कहा नहीं नहीं मेरे को तो ना ये चाहिए। तो एकदम से घर वालों ने कहा नहीं यार ये तो छोटा सा, तुम क्या खाना वाना मांग रहे हो, कुछ बड़ा मांगो, तुम्हारा बर्थडे है, गिफ्ट में क्या चाहिए। राइटर को कहीं ना कहीं लगने लगा नहीं यार मैं, मैं नहीं मांग सकता, मेरे घर वालों के पास पैसे नहीं है, मैं कैसे मांग लूँ। एक इस टाइप की फीलिंग उनके अंदर आई, which is a very good feeling, right. कितनी अच्छी बात है कि उन्हें उन्हें अपने पेरेंट्स की परवाह करी और उन्होंने वहाँ पर अपनी सेल्फिशनेस को नहीं दिखाया। ग्रेट।
लेकिन ये बात हमारे राइटर के मन में कहीं ना कहीं इस तरह से आ गई कि हम जब किसी से कुछ मांगते हैं ना तो हो सकता है हम उसका नुकसान कर रहे हो, हो सकता है हमारे कारण उसको एक तकलीफ हो रही हो। हमारे राइटर को भी ये बात नहीं पता थी, लेकिन जब वो एक साइकोलॉजिस्ट से मिले जो हिप्नोसिस में काफ़ी माहिर थी, तो उन्होंने एक होटल रूम में जब इनका हिप्नोसिस परफॉर्म किया था तो उनके दिमाग के सबकॉन्शियस माइंड जो था वो एक्टिवेट हुआ और उनके अंदर से ये सारी बातें बाहर निकली। और तब उन्हें पता चला कि वो मदद मांगने से क्यों पीछे हटते हैं। वो बिजनेस फील्ड कह लीजिए, वो अपने रिलेशनशिप के लिए, वो मदद नहीं मांगते किसी से, वो किसी से हेल्प नहीं मांग रहे, किसी से कोई फेवर नहीं मांग रहे। रीज़न क्या है? उनके मन में कहीं ना कहीं वो बचपन की मेमोरी फीडेड है कि अगर मैं किसी से कुछ मांगूंगा तो क्या पता उस इंसान को मेरे कारण एक तकलीफ हो जाए। ये एक अच्छी फीलिंग भी है, लेकिन बिजनेस वर्ल्ड में आपको लोगों से बात करना ज़रूरी है। एक रिलेशनशिप को अगर आपको सक्सेसफुल बनाना है तो आपको बताना है कि भाई मुझे ये पर्टिकुलर चीज़ में अच्छा नहीं लग रहा, मुझे ये चीज़ प्रॉब्लमेटिक फील हो रही है, या फिर मुझे ऐसे नहीं, मुझे ऐसे रहना पसंद है। ये बात करना ज़रूरी है। अगर आप बात नहीं करेंगे तो अगले को पता कैसे चलेगा। लेकिन इसका रूट क्या था? वो बचपन का एक छोटा सा एक्सपीरियंस। हमें सीखने यहाँ पे क्या मिलता है, हमको ये समझना ज़रूरी है हमारे बिलीफ्स जो हैं वो ज़रूरी नहीं है कि हमें पता है कि हम ऐसा बिलीफ क्यों रखते हैं। There is also a very good chance कि बचपन की किसी मेमोरी के कारण हमारे अंदर सबकॉन्शियसली एक आदत डेवलप हो गई हो जो अच्छी भी हो सकती है या फिर बहुत ज़्यादा डिजास्टर्स भी हो सकती है। अब हम बढ़ते हैं हमारे अगले टॉपिक पे। जनाब इमेजिन कीजिए कि आज की डेट में आपको एक बढ़िया सी कंपनी बनानी है और आपके पास मतलब वो इन्वेस्टमेंट पैसे वैसे जो हैं सब आ चुके हैं, आपके पास जो आइडिया है वो भी बहुत अच्छा है और अब आप एम्प्लॉयज़ को हायर करने के लिए बिल्कुल जा चुके हैं। सवाल ये उठता है कि एक कंपनी को, एक अच्छी कंपनी को एक ऑसम कंपनी में कैसे कन्वर्ट किया जाता है। वेल, इसका रूल एक्चुअली में बहुत ज़्यादा सिंपल है, लेकिन उसी रूल को समझने के साथ साथ क्या आपने कभी अपनी लाइफ में सेट पॉइंट्स के बारे में सुना है? मतलब हम सबने अपनी लाइफ में टारगेट पॉइंट्स के बारे में सुना, टारगेट होना चाहिए, एम होना चाहिए, but what about set points? I know थोड़ा सा नया है ना। इनफैक्ट जब मैंने भी इसको पहली बार ऐसे रीड आउट किया था, आई वाज लाइक यार ये चीज़ तो मैंने कभी नहीं देखी है। तो let's try to find out ये दोनों मुद्दे क्या हैं एंड uh, आइए शुरू करते हैं। हेलो जी, मेरा नाम है जस्टिन जोसेफ और आप सुन रहे हैं विशेन लखियानी जी की लिखी किताब the code of the extraordinary mind की book summary on Kuku FM. सुने जो मन चाहे।
हमारे जो राइटर भाई साहब हैं अब मिलते हैं एक नई हस्ती से जिनसे मुलाकात उनकी हुई on Necker island. Necker island क्या है मैं आपको पहले ही बता दूं। अगर आप रिचर्ड ब्रांसन को नहीं जानते तो एक बारी उनके बारे में गूगल सर्च करके देखिए, आपको पता चलेगा ये कौन सी हस्ती है। And is actually a very important किरदार इन दिस बुक, क्योंकि एक और अभी इंस्टेंस आने वाले हैं अगले चैप्टर्स में जहां पर इनसे एक बहुत इंपॉर्टेंट बात सीखने को मिली है हमारे राइटर को। तो हम जैसे बात कर रहे थे वो नेकर आइलैंड पे खड़े हुए थे और वहाँ पर हमारे जो राइटर भाई साहब हैं वो इनके साथ बैठ कर you know अलग अलग डिस्कशन कर रहे थे। तो रिचर्ड भाई भी जो हैं वो अपने एडवाइस दे रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं। And he was so friendly कि हमारे राइटर को पता ही नहीं चला कि कब वो अपने पर्सनल टॉपिक्स पे चले गए। और कहीं ना कहीं you know उनका और उनकी वाइफ का बच्चा नहीं हो रहा था। एंड ये टॉपिक काफ़ी पर्सनल होता है किसी भी parent के लिए। आप खुद जानते हैं ये कितनी ज़्यादा एक एक इंटीमेट बात होती है between a couple. And you know उन्होंने रिचर्ड ब्रांसन के साथ इतना कंफर्टेबल महसूस किया, वो एक इस तरह के इंसान है कि कहीं ना कहीं उनके मुंह से वाला टॉपिक निकल गया। एंड रिचर्ड भी वहाँ बैठ करके you know उन्हें एडवाइस दे रहे हैं कि आ, मतलब क्या क्या मेथड्स होते हैं to conceive a child, this and that. और इस बीच में हमारे राइटर भाई साहब को ऐसा फील हुआ, यार तुम्हारे सामने कौन बैठा है, तुम उनसे ये फैमिली प्लानिंग वगैरह छोड़ो, कुछ मस्त सा ऐसा पूछो ना यार जो बिजनेस एंड ऑल से रिलेटेड हो। तो कहीं ना कहीं हमारे राइटर ने टॉपिक चेंज करा और उनसे पूछा कि आप इतनी कंपनीज में इन्वेस्ट कर चुके हो, एक मिलियन डॉलर कंपनी को एक बिलियन डॉलर कंपनी में बना देना जैसे आपके बाएं हाथ का खेल हो। मेरा एक जेन्युइन सिंपल सा क्वेश्चन है कि यार आप एक सेंटेंस में क्या मुझे बता सकते हो कि क्या सीक्रेट है आपका कि मतलब आप इतनी खतरनाक ग्रोथ कर देते हो। एंड रिचर्ड भाई साहब ने पलकें भी नहीं झपकाई और जैसे ही कोई वाइज सेज या कोई बहुत बड़े गुरु होते हैं ना जैसे बात करते हैं, तो उन्होंने एक सिंपल सी लाइन कही, it's all about finding and hiring people smarter than you. जनाब इसके आगे उन्होंने क्या कहा वो तो इंपॉर्टेंट है ही, लेकिन इस बात को बड़े ध्यान से सुनिएगा। हम लोग जब भी कंपनी में हायरिंग करते हैं तो हमारा ये मानना होता है जनाब हम हैं हीरो, हम हैं सीईओ, हमने ही तो इस कंपनी को बनाया है, ये बाकी सब तो हमसे नीचे है। ऐसा नहीं होता। आपको अपने से भी ज़्यादा स्मार्ट लोगों को आपकी कंपनी में हायर करना, ये आपका रूल नंबर वन होना चाहिए। इसके बाद आपको उनको एक अच्छा काम देना है और फिर सबसे इंपॉर्टेंट, उनके रास्ते से हट जाओ। देखो कितनी वियर्ड बात है यहाँ पे जो रिचर्ड कह रहे हैं। मतलब पहली बात तो ये बात अगर किसी और ने कही होती तो शायद मैं ज़्यादा मानता नहीं, लेकिन रिचर्ड ब्रांसन ने जितनी मल्टी मिलियन डॉलर कंपनीज को खड़ी करा है, it's not a joke. तो अगर वो ये बात कह रहे हैं तो एक बार सुन के देखते हैं अपन। तो उनका ये कहना है भाई अपने से स्मार्ट लोगों को हायर करो, उनको अच्छा काम दो और उसके बाद उनके रास्ते से हट जाओ। एंड सडनली आप उन पे मतलब उन पे ट्रस्ट करो।
और फिर आप जब उनके साथ काम कर रहे हो तो उनके काम को काम की तरह नहीं, बल्कि उनको ये कन्विंस करो कि हम एक बड़े विजन की तरफ काम कर रहे हैं। मतलब ऐसा नहीं कि मान लीजिए आप लोगों की कंपनी जो है वो सब्जी बेच रही है, ठीक है। अब या तो आप लोग ऐसा कर सकते हो कि भाई हमारी कंपनी जो है सब्जी बेचती है, या फिर आप लोग ये कर सकते हो कि हमारी कंपनी क्वालिटी वेजिटेबल्स जो होती है वो हम एक आम आदमी के साथ कैसे कनेक्ट कर सके, क्योंकि आम आदमी अक्सर जो होता है वो you know अगर सब्जी मंडी में जा रहा है तो मंडी के रेट्स जो होते हैं वो कम होते हैं, लेकिन जब वो मार्केट में आते हैं तो अलग हो जाता है। फिर कोई कह रहा है कि बीच में इंजेक्शन लगा हुआ है किसी के अंदर, फलाना है ढिमका है। तो हम एक क्वालिटी प्रोडक्ट एक अफोर्डेबल रेट में एक मिडिल क्लास आदमी के घर में कैसे ले आ सकते हैं। अब ये एक विजन बन चुका है, राइट। तो आपको अपनी टीम को कन्विंस करना है कि हम सिर्फ बिजनेस बिजनेस नहीं कर रहे हैं, यहाँ बिजनेसमैन नहीं खेला जा रहा है, यहाँ पर हम एक विजन की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। अब इसी के साथ यहाँ पर सेट पॉइंट्स की बात करिए हमारे राइटर भाई साहब ने। सेट पॉइंट्स क्या होते हैं बॉस? सेट पॉइंट्स का मतलब मिनिमम टारगेट। जनाब मिनिमम टारगेट का मतलब रोज हमें कम से कम एक घंटा एक्सरसाइज करनी चाहिए। ये टारगेट होता है, ये मैक्सिमम टारगेट है, ठीक है। आपकी कोशिश ये होनी चाहिए कि रोज मैं गिरी से गिरी हालत में भी 10 मिनट एक्सरसाइज करूंगा। ये आपका सेट पॉइंट होता है। जनाब सेट पॉइंट जो होते हैं वो बिल्कुल नॉन नेगोशिएबल होते हैं। Step number one, set point कहाँ पर होने चाहिए? आपकी लाइफ में इंपॉर्टेंट क्या क्या है? पढ़ाई लिखाई हो सकती है, आपका एक्सरसाइज हो सकता है, आपकी कोई पर्टिकुलर ऑडियो सेशन हो सकती है, कोई इंस्टाग्राम लाइव हो सकता है, डजेंट मैटर। लेकिन एक नॉन नेगोशिएबल सेट पॉइंट कि इससे कम तो पॉसिबल ही नहीं है बॉस। स्टेप नंबर टू कि एक बार आपका ये सेट पॉइंट बन गया, उसके बाद आपको सिंपल सी भाषा में अपने इस सेट पॉइंट को करेक्ट करना है। अगर आप लोग मान लो मिस कर जाओ उस पर्टिकुलर चीज़ को, एग्जाम्पल के तौर पे आपने कहा कि यार मैं रोज़ ना मिनिमम पंद्रह मिनट तो एक्सरसाइज करूंगा ही, लेकिन दस मिनट एक्सरसाइज करने के बाद आप हाफने लगे, तो अपने उस लिमिट को दस मिनट कर दो, पंद्रह मिनट रहने दो, दस मिनट करो। अब आप कहोगे कि यार अगर हमने लिमिट ही कम कर दी तो फिर ये तो कोई फ़ायदा ही नहीं हुआ। फ़ायदा होगा, just wait for a moment. अब कई सारे लोग जो हैं वो क्या करते हैं कि अरे भाई हम तो दस मिनट अगर एक्सरसाइज कर सकते, अब तो अपना लिमिट बढ़ाना पड़ेगा, अब बीस मिनट करेंगे। ज़रूरी नहीं है। आपका शरीर अपना स्टैमिना बहुत धीमे धीमे से डेवलप करता है। हर चीज़ में आपका जो स्टैमिना है वो बहुत बहुत बेसिक प्रोग्रेशन के साथ डेवलप होता है। तो इंस्टेड ऑफ डायरेक्टली गोइंग कि टेन मिनट्स बढ़ा दिया, एक मिनट बढ़ाएंगे, है ना। हम धीरे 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 करके बढ़ा बढ़ा के हम आगे पहुंचेंगे। इससे क्या होता है, हम ना डीमोटिवेटेड सा फील नहीं करते, क्योंकि अगर बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया और फिर हम वो टारगेट रीच नहीं कर पाए तो हम कहीं ना कहीं थोड़ा सा हारा हुआ महसूस करते हैं, और वो हमें नहीं करना है। अब हमारी गाड़ी जो है वो पहुंचती है अपने अगले स्टेशन की तरफ। आपका इंतज़ार रहेगा।
पहला पार्ट खत्म, दूसरा पार्ट खत्म, और अब बारी है इस किताब के थर्ड पार्ट में एंटर करने की, which is called as recoding ourselves. देखो क्या है, अभी तक हमने समझ लिया भाई प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम कहाँ पर है हमको ढूंढ के निकालना है, ढूंढ के निकालने के बाद हमको धीरे धीरे कैसे खुद को बेटर करना है। लेकिन अब बात आई रिकोड करने की। भाई देखो, हमने डिसाइड कर लिया ना कि प्रॉब्लम कहाँ है, प्रॉब्लम को हम कैसे फिक्स कर सकते हैं, तो अब उस पर एक्शन लेने का टाइम आ गया है। अब इस एक्शन को कैसे लिया जाता है यह हम इवेंचुअली इस चैप्टर में समझेंगे, लेकिन ये चैप्टर मेनली आठ पॉइंट्स पर बेस्ड है। देखो ये आठ पॉइंट्स ना आप अपनी लाइफ में चाहे कोई सा भी काम कर रहे हो, वहां पर इन आठ सवालों को आप खुद से पूछ कर देखो। और ये आठ सवालों में ना तीन ऑप्शंस होते हैं कि सारे के सारे जो हैं वो सही बात नहीं है, कभी-कभी ये बात जो आपने बोली है ये बात सच है, या फिर आपने जो ये बात बोली है ये बिल्कुल 100% सही है। और ये तीन आंसर्स के हिसाब से हम एक इवैल्यूएशन करते हैं ये पता लगाने के लिए कि आप जो काम कर रहे हैं उसमें आप एक्चुअली में कितने ज़्यादा खुश हैं, आप इन जनरल अपनी लाइफ में कितने ज़्यादा खुश हैं। तो चलें इन सवालों की तरफ शुरू करते हैं। हेलो जी, मेरा नाम है जस्टिन जोसेफ और आप सुन रहे हैं विशेन लखियानी जी की लिखी किताब the code of the extraordinary mind की book summary on Kuku FM. सुने जो मन चाहे। सबसे पहला सवाल जो आपको खुद से पूछना है, that is, I love my current job to the point where it does not feel like work. पहला सवाल सिंपल सी भाषा में यह है कि मैं इस अपने जो काम अभी कर रहा हूं, मैं इतना ज़्यादा अपने उस काम से इश्क करता हूं कि मुझे फील ही नहीं होता कि मैं काम करने के लिए रोज़ सुबह आता हूं। क्या ये लाइन बिल्कुल सच है? क्या ये लाइन कभी-कभी सच है? या फिर ये लाइन बिल्कुल भी सच नहीं है? तीन ऑप्शंस हैं, हर सवाल में यही ऑप्शंस रहेंगे। एक ऑप्शन को चूज करिए और उसको कहीं पेन और पेपर पे लिखकर रख दीजिए। सवाल नंबर दो, आपका जो काम है क्या वो आपके लिए मीनिंगफुल है? मतलब एक होता है ना कि हम काम कर रहे हैं क्योंकि हाँ यार ठीक है, I am happy, it's a good place, लोग भी अच्छे हैं और प्रैक्टिकली मुझे अपने बिल्स पे करने हैं। क्या वो रीज़न है या फिर आपको आपके काम में कोई मीनिंग भी फील होता है, एक वजह फील होती है कि मेरे जॉब की एक वजह है? क्या ये बात सच है? क्या ये बात थोड़ी थोड़ी सच है? क्या फिर ये बात बिल्कुल भी सच नहीं है? लिख के रख दीजिए कहीं। कई बार हमारा थर्ड सवाल ये है कि कई बार ऐसा होता है कि मैं इतना खुश होता हूं कि ऐसा लगता है जैसे कि टाइम का पता ही नहीं चला, टाइम अपनी, वो कहते हैं ना टाइम फ्लाइज बाय वाला जो कॉन्सेप्ट होता है, एकदम वैसा वाला फीलिंग आया। सोच के देखिए, तीनों ऑप्शंस आपके सामने, कौन सा वाला आपके लिए परफेक्ट है? चौथा सवाल, जब थोड़ी सी गड़बड़ हो जाती है तब मुझे बिल्कुल भी किसी बात की टेंशन नहीं होती। मुझे पता है कि कुछ अच्छा जो है इवेंचुअली मेरी लाइफ में हो ही जाएगा। मतलब वो कहते हैं ना कि जब कुछ बुरा होता है तो कुछ अच्छा भी होने वाला है, and so on so on. क्या ये बात आप जेन्युइनली फील करते हो? क्या ये बात पूरी तरह से सच है, थोड़ी सच है, या फिर बिल्कुल सच नहीं है? सवाल नंबर फाइव, मैं अपने फ्यूचर को लेके बहुत ज़्यादा एक्साइटेड महसूस करता हूँ। मुझे ऐसा लगता है कि अभी बहुत अमेजिंग अमेजिंग चीज़ें मेरे फ्यूचर में होनी है। जनाब, ये सवाल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जब हम किसी ऐसे जॉब में या ऐसी जगह अपनी लाइफ में फंसे होते हैं ना जहाँ हमें बिल्कुल मज़ा नहीं आ रहा और हम बस अपने दिन काट रहे हैं, हम अपने फ्यूचर को लेकर बिल्कुल एक्साइटेड नहीं होते। सिंपल सा सवाल है, क्या आप अपने फ्यूचर को लेकर एक्साइटेड हैं? क्या आपको लगता है कि फ्यूचर में बहुत अमेजिंग अमेजिंग चीज़ें आपके साथ होने वाली है? तीन ऑप्शंस हैं, चूज करिए। छठा सवाल, स्ट्रेस और एंजाइटी जो है ये मेरे को ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती इन दोनों चीज़ों से। मैं अपनी एबिलिटीज़ में बिलीव करता हूँ, मुझे पता है मैं काबिल हूँ, मैं कर लूँगा। स्ट्रेस आता है, एंजाइटी आती है, आने दो, कोई बात नहीं, लेकिन मुझे अपनी काबिलियत पे भरोसा है। क्या ये बात सच है? झूठ है? ये कभी-कभी सच है। सवाल नंबर सात, मैं अपने फ्यूचर की तरफ ना ऐसे देखता हूँ क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि मेरे जो देखने का नज़रिया है वो काफ़ी यूनिक है और जो मेरे गोल्स हैं ना ज़िंदगी के वो बाकियों से थोड़े ज़्यादा बोल्ड हैं, ज़्यादा बड़े, मतलब वो कहते हैं ना थोड़े से बोल्ड गोल्स रखने चाहिए। सबके गोल हैं कि यार मैं तो इंडिया अकेले ट्रैवल करूंगा, आप कह रहे कह रहे मैं तो इंडिया भी ट्रैवल करूंगा, दुनिया भी ट्रैवल करूंगा। थोड़े से गोल्स आपके किस तरह से बने हुए हैं लाइफ में? क्या आप अपने फ्यूचर की तरफ जब देखते हैं तो आपको आप यूनिक सा कुछ फील होता है? आखिरी सवाल, क्या आप एक बहुत बड़ा टाइम सिर्फ इस बात में इन्वेस्ट कर देते हैं कि आप अपने फ्यूचर में क्या चाहते हैं? देखो, अभी तक हमने कहा कि आप अपने फ्यूचर की तरफ देख रहे हैं क्या। आठवां सवाल थोड़ा सा डिफरेंट है। आप दिन का कितना टाइम अपने फ्यूचर के बारे में सोचने में बिताते हैं कि मैं आगे जाके ऐसा करूंगा, ऐसा करूंगा, ये होगा मेरी लाइफ में, ऐसा होगा। Think about it. अब पहले से लेकर के चौथे स्टेटमेंट में अगर आपके सबके आंसर वेरी ट्रू की तरफ रहे तो इसका मतलब है कि आप अभी में बिल्कुल खुश हैं। अगर आपका जवाब वेरी ट्रू था पांच से लेकर आठवें क्वेश्चन तक, तो इसका मतलब है कि आपका फ्यूचर को लेके जो विजन है वो काफी ज्यादा स्ट्रांग है। अगर आपका आंसर वेरी ट्रू था सारे के सारे सवालों के लिए, इसका मतलब है कि आप अपनी रियलिटी को बेंड करने के लिए सक्षम हैं।
जनाब, ये सवाल बहुत बेसिकली इसलिए बनाए गए हैं ताकि आप अपने काम के सामने एक आईना रख सकें, क्योंकि ये आठों सवाल कई बार जब लोगों से पूछे जाते हैं तो कई लोग जो शायद काफ़ी अच्छे पैसे अर्न तो कर रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं वो ये महसूस करते हैं कि उनको ना अपने काम से ना अपने फ्यूचर से कोई मतलब नहीं है। वो बस अपने बिल्स पे कर रहे हैं, थोड़ी बहुत लग्जरीज एंजॉय कर रहे हैं एंड दैट्स इट. आपका आंसर क्या था ये पर्सनल रखिएगा, किसी को मत बताइए, अपने तक रखिए। And then it's your time to start working on it. अब हम चलते हैं हमारे अगले कॉन्सेप्ट पे जिसको कहते हैं ब्लिसिप्लिन। हाँ, ब्रूल्स की तरह एक नया पॉइंट, डिसिप्लिन नहीं ब्लिसिप्लिन। हमने इस किताब की शुरुआत में एक कॉन्सेप्ट पढ़ा जिसे हमने कहा ब्रूल्स, और अब हम आते हैं ब्लिसिप्लिन पे। देखिए, डिसिप्लिन के बारे में हम सबने सुना है अपनी ज़िंदगी में, और डिसिप्लिन एक ऐसी चीज़ है जो इस दुनिया की मैक्सिमम जो you know extraordinary minds होते हैं उनकी ज़िंदगी में हमेशा होती है। देखिए, डिसिप्लिन आप अपनी लाइफ में अगर नहीं ला सकते तो प्रॉब्लम क्या हो जाती है ना, आपका टाइम मैनेजमेंट थोड़ा सा बिगड़ जाता है। तो आपको ऐसा नहीं है कि बिल्कुल सुबह उठना है, काम करना है, काम पे जाना है, उसके बाद ये करूँगा वो करूँगा। डिसिप्लिन को ना थोड़े नेगेटिव तरीके से देखा जाता है। डिसिप्लिन का बड़ा सिंपल सा मतलब है जी, आपको अपनी लाइफ में आपका टाइम मैनेजमेंट सही तरीके से करना है। अब ये तो यार इस किताब में नहीं, ये हर किताब में हम लोग समझ सकते हैं कि डिसिप्लिन का कितना इंपॉर्टेंस होता है लाइफ में, लेकिन ब्लिसिप्लिन का कितना इंपॉर्टेंस होता है, मोर इंपॉर्टेंटली ब्लिसिप्लिन होती क्या चीज़ है, आओ इसको समझते हैं। हेलो जी, मेरा नाम है जस्टिन जोसेफ और आप सुन रहे हैं विशेन लखियानी जी की लिखी किताब the code of the extraordinary mind की book summary on Kuku FM. सुने जो मन चाहे। अभी हमने पिछले एपिसोड में जिस तरह से सुना रिचर्ड ब्रांसन के बारे में जो नेकर आइलैंड को ओन करते हैं, तो वहाँ पे क्या हुआ ना, सब लोग ऐसे बैठकर उनके साथ खाना वाना खा रहे थे। वो किस्सा भी ख़त्म नहीं हुआ है जी, ठीक है। <laughs> तो आगे जाकर के क्या होता है कि अलग अलग एंटरप्रेन्योर्स जो हैं वो सब उनको घेर कर बैठे हुए हैं, खाना वाना चल रहा है, सब कुछ है राइट, खाना वाना परोसा गया है, सब एकदम बढ़िया रेडी है, और सब लोग ना उनसे सवाल पूछ रहे हैं कि आप के हिसाब से अभी हमें कहाँ पर इन्वेस्ट करना चाहिए, आपके हिसाब से हमारी करियर अपॉर्चुनिटीज़ हमें किस एंगल से सेट करनी चाहिए। यार देखो, उनकी गलतियाँ भी नहीं हैं। अब तुम्हारे सामने रिचर्ड ब्रांसन जैसा कोई बैठा हो तो तुम ये सवाल नहीं पूछोगे क्या? मतलब ऑब्वियस सी बात है। तो लोग उनसे ये सवाल पूछ रहे हैं। अब जब लोग रिचर्ड भाई साहब से ये सवाल पूछ रहे हैं तो अचानक से रिचर्ड ने कहा कि actually excuse me, I have something to do. और वो सामने जो डाइनिंग टेबल था लंबा चौड़ा सा, उसके ऊपर चढ़ के खड़े हो गए सब के सब जो वहाँ बैठे हुए they are all like, भाई क्या कर रहे हो, <laughs> ये कोई जगह है चढ़ने की? आप रिचर्ड ब्रांसन हो सर, इस तरह के काम आपको शोभा नहीं देते, नीचे उतरिए, नीचे उतरो भाई, नीचे उतरो। <laughs> किसी ने कुछ बोला नहीं क्योंकि भाई अगला इंसान काफ़ी मतलब जाना माना है तो कुछ बढ़िया ही कर रहा होगा। ऊपर उठने के बाद उन्होंने हमारी जो राइटर भाई साहब हैं उनकी वाइफ को इनवाइट किया डांस के लिए। कहाँ डांस के लिए? उसी टेबल के ऊपर जहाँ रिचर्ड ब्रांसन खुद खड़े हुए हैं। और जो उनकी वाइफ है वो भी टेबल के ऊपर चढ़ी और दोनों ने एक बहुत प्यारा सा स्लो डांस किया। बिल्कुल नॉर्मल खड़े खड़े, जो एक स्लो डांस होता है ना, जो हमने ब्रिटिश मूवीज़ में अक्सर देखा है, एक नॉर्मल सा स्लो डांस किया। और आसपास जितने लोग खड़े थे वो उनको देखकर हंस रहे थे। और हमारे जो राइटर भाई साहब हैं वो कहीं ना कहीं वो रिचर्ड ने अभी अभी उन्हें क्या बताया लोगों को, you know सब लोगों को लग रहा है वो चढ़ के डांस कर रहे हैं, लेकिन हमारे राइटर ने you know feel किया कि यहाँ पर वो एक मैसेज दे रहे हैं और वही मैसेज है जो आज आप लोगों तक वो राइटर पहुंचाना चाहते हैं। देखिए जनाब, ऐसा है, डिसिप्लिन विसिप्लिन सब बढ़िया है, अपनी जगह पे काम वाम भी चलता रहेगा, लेकिन ज़िंदगी से ब्लिस को कभी मत हटाइएगा। जनाब ब्लिस क्या होता है मैं समझा देता हूँ, कुछ अच्छा महसूस करना, अच्छा फील करना। ब्लिस एक ऐसा फीलिंग आता है अंदर से, मतलब हैप्पीनेस होती है ना, बस उसी के भाई भाई टाइप के पर्यायवाची टाइप्स वर्ड्स हैं। लेकिन कई बार हम लोग जब अपनी लाइफ में अपने करियर के पीछे, अपने काम के पीछे लग जाते हैं, you know हम लोग सोचते हैं एक्स्ट्राऑर्डिनरी बनना है, मैं दिन रात एक करके काम करूंगा। नहीं, ऐसे बात नहीं बनती है एक्चुअली में। आपको अगर अपनी लाइफ में एक्स्ट्राऑर्डिनरी बनना है तो कहीं ना कहीं आपको हैप्पीनेस को भी एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रायोरिटी देनी है। और ब्लिसिप्लिन का मतलब ये है आपको टाइमली, ऐसा नहीं कि एक आध बार थोड़ा सा हैप्पी हुए उसके बाद बाय बाय, नहीं, एकदम टाइमली खुद को याद दिलाना है कि आपको आपकी लाइफ एंजॉय करनी है, मतलब करनी है। अब देखिए हमारे जो राइटर भाई साहब हैं, अगर वो चाहते तो ये ब्लिसिप्लिन को इस किताब की शुरुआत में भी मेंशन कर सकते थे, क्यों नहीं किया, अभी ही क्यों किया? बात बड़ी सिंपल सी है जी। स्टार्टिंग में हमने समझा कि हम एक्स्ट्राऑर्डिनरी का रास्ता शुरू कैसे करें, अपने बिजनेस को या अपने वेंचर को स्टार्ट कैसे करें, लेकिन एक बार जब ये वेंचर स्टार्ट हो जाता है ना, उसके बाद एक अलग सी लाइफ बन जाती है। पता है, आप सिर्फ काम पे काम पे काम फोकस किए जा रहे हो, अपने घर वालों से कितने ज़्यादा मिल रहे हो, अपनी you know relationship पे ध्यान नहीं दे रहे हो, अपने दोस्त बोल रहे हैं भाई आजा मिलने के लिए चलते हैं, कहीं बैठते हैं, अरे नहीं यार मैं बिजी हूँ, मैं बिजी हूँ, मैं बिजी हूँ। आप कहीं ना कहीं अपने काम को अपनी दुनिया बना लेते हैं, which is kind of not right. आपको अपनी लाइफ में याद रखना है, आपके काम के अलावा भी आपकी एक दुनिया है, और उस काम के बीच में अगर आप मस्ती मजाक नहीं कर रहे हो, थोड़ा फन नहीं ले रहे हो, ऑफिस में बैठे हो जोक्स करो, इनफैक्ट एनकरेज करो कि आपके ऑफिस एनवायरनमेंट में थोड़ा मस्ती मजाक चलते रहना चाहिए, क्योंकि इससे लोगों का मूड सही रहता है। अगर आप खुश रहेंगे, आपके काम पे उसका एक डायरेक्ट पॉजिटिव इफेक्ट गिरेगा। वहीं पे अगर आप अपनी लाइफ में सिर्फ काम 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 ऐसे करके निकल जाओगे ना, तो गाड़ी आगे तो बढ़ जाएगी, इनफैक्ट गाड़ी बहुत आगे बढ़ जाएगी, लेकिन बहुत सारे लोग, बहुत सारी मेमोरीज जो बन सकती थी वो सब पीछे छूट जाएंगी। क्या आपको लगता है कि all losing all of that is worth it? अगर ऐसा नहीं लगता तो ज़िंदगी में ब्रेक्स लें, एंजॉय करें, क्योंकि एंजॉय करने में कोई बुराई नहीं है। कभी-कभी ब्रेक्स लेना सही होता है। तो आप डिसाइड कीजिए कि आपका ये जो सो कॉल्ड डिसिप्लिन है ये कहाँ से आता है? क्रिकेट खेलने से आता है, फुटबॉल खेलने से आता है, कंप्यूटर में गेम्स खेलने से आता है, या हमारे रिचर्ड भाई साहब की तरह डाइनिंग टेबल पे खड़े होकर लोगों के बीच में डांस करने से आता है? जी जैसे भी आता है, अपने एंजॉयमेंट को रखें और अब it's time that हम अपने अगले चैप्टर की तरफ बढ़ें। हम सबकी ज़िंदगी में गोल्स होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कोई इसके अगेंस्ट बोलना चाहता है? बिल्कुल भी नहीं। भाई कौन बोलना चाहेगा? इतनी ज़्यादा ऑब्वियस बात अगर आप करोगे तो कौन ही इसके अगेंस्ट बोलेगा। प्रॉब्लम यह है कि जो गोल होते हैं ना, ये भी एक ऐसा टर्म है जिस पे हमारी सोसाइटी का एक काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंस होता है। अब अगर आपकी सोसाइटी ने, आपके कल्चर ने, या फिर आपके आसपास के लोग ने, आपके पेरेंट्स ने आपको एक इंडिपेंडेंट करियर मेंटालिटी के साथ ग्रो किया, तब तो कोई दिक्कत की बात नहीं है बॉस। लेकिन अगर ऐसा नहीं है तो कई बार हम अपनी लाइफ में गोल्स तो सेट कर लेते हैं कि अरे मैं तो जॉब क्विट कर दूंगा और अब मैं म्यूजिशियन बनूंगा, ये मेरा गोल है। अच्छी बात है जी, मतलब यही तो कह रहे हैं ना हम एक्स्ट्रॉर्डिनरी माइंडसेट में कि आप अपने दिल को फॉलो करें, अपने पैशन को फॉलो करें। पर एक छोटा सा सवाल है, जब यहां पर आपने कहा कि मैं गोल मैंने अपना डिसाइड कर लिया है, are you sure कि आपको म्यूजिशियन बनना है ये एक मीन्स गोल है या फिर एक एंड गोल है? है? इसका क्या मतलब है भाई? मतलब गोल तो गोल होता है, ये मीन्स गोल, एंड गोल, ये सब यही समझना है इस एपिसोड में। तो आइए शुरू करते हैं। हेलो जी, मेरा नाम है जस्टिन जोसेफ और आप सुन रहे हैं विशेन लखियानी जी की लिखी किताब the code of the extraordinary mind की book summary on Kuku FM. सुने जो मन चाहे। तो भैया क्लियर करते हैं ये क्या है, ये मीन्स गोल और ये एंड गोल। एक सिंपल सा डिफरेंस है। मीन्स गोल का मतलब जब आपके गोल के अंदर एक हिडन सो छुपा होता है, हिंदी वाला सो नहीं, इंग्लिश वाला, एस ओ वाला सो। अब इसका मतलब क्या है समझाते हैं एक लाइन में। इसका मतलब एक एग्जाम्पल के थ्रू, मुझे अच्छे परसेंटाइल चाहिए So I can get into a good college. अब यहाँ पर आपको अच्छे परसेंटाइल चाहिए थे, क्या ये आपका एंड गोल था? नहीं, ये एक मीन्स गोल था। आपको ये चीज़ चाहिए ताकि मैं ये सो का जो हिंदी होता है ना प्रॉपर वाला, I don't know वो क्या है, लेकिन इस सिचुएशन में ताकि इज द परफेक्ट वर्ड। ताकि ताकि <laughs> नहीं नहीं नहीं, अरे दिमाग कहाँ जा रहा है मेरा। So we were talking about not the song but the so. तो सो को जब हम हिंदी में कन्वर्ट करते हैं तो ये वर्ड आता है ना हिंदी वाला ताकि, कि मैं अच्छे परसेंटाइल लाना चाहता हूँ ताकि मैं एक अच्छे कॉलेज में जा सकूँ। और इस होते हैं ना, ये भी एक ऐसा टर्म है जिस पे हमारी सोसाइटी का एक काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंस होता है। अब अगर आपकी सोसाइटी ने, आपके कल्चर ने, या फिर आपके आसपास के लोग ने, आपके पेरेंट्स ने आपको एक इंडिपेंडेंट करियर मेंटालिटी के साथ ग्रो किया, तब तो कोई दिक्कत की बात नहीं है बॉस। लेकिन अगर ऐसा नहीं है तो कई बार हम अपनी लाइफ में गोल्स गोल होते हैं ना, ये भी एक ऐसा टर्म है जिस पे हमारी सोसाइटी का एक काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंस होता है। अब अगर आपकी सोसाइटी ने, आपके कल्चर ने, या फिर आपके आसपास के लोग ने, आपके पेरेंट्स ने आपको एक इंडिपेंडेंट करियर मेंटालिटी के साथ ग्रो किया, तब तो कोई दिक्कत की बात नहीं है बॉस। लेकिन अगर ऐसा नहीं है तो कई बार हम अपनी लाइफ में गोल्स तो सेट कर लेते हैं कि अरे मैं तो जॉब क्विट कर दूंगा और अब मैं म्यूजिशियन बनूंगा, ये मेरा गोल है। अच्छी बात है जी, मतलब यही तो कह रहे हैं ना हम एक्स्ट्रॉर्डिनरी माइंडसेट में कि आप अपने दिल को फॉलो करें, अपने पैशन को फॉलो करें। पर एक छोटा सा सवाल है, जब यहाँ पर आपने कहा कि मैं गोल मैंने अपना डिसाइड कर लिया है, आर यू श्योर कि आपको म्यूजिशियन बनना है ये एक मीन्स गोल है या फिर एक एंड गोल है? है? इसका क्या मतलब है भाई? मतलब गोल तो गोल होता है, ये मीन्स गोल, एंड गोल, ये सब यही समझना है इस एपिसोड में। तो आइए शुरू करते हैं। हेलो जी, मेरा नाम है जस्टिन जोसेफ और आप सुन रहे हैं विशेन लखियानी जी की लिखी किताब the code of the extraordinary mind की book summary on Kuku FM. सुने जो मन चाहे। तो भैया क्लियर करते हैं ये क्या है, ये मीन्स गोल और ये एंड गोल। एक सिंपल सा डिफरेंस है। मीन्स गोल का मतलब जब आपके गोल के अंदर एक हिडन सो छुपा होता है, हिंदी वाला सो नहीं, इंग्लिश वाला एस ओ वाला सो। अब इसका मतलब क्या है समझाते हैं एक लाइन में। इसका मतलब एक एग्जाम्पल के थ्रू, मुझे अच्छे परसेंटाइल चाहिए so I can get into a good college. अब यहां पर आपको अच्छे परसेंटाइल चाहिए थे, क्या ये आपका एंड गोल था? नहीं, ये एक मीन्स गोल था। आपको ये चीज़ चाहिए ताकि मैं ये, सो का जो हिंदी होता है ना प्रॉपर वाला, I don't know वो क्या है, लेकिन इस सिचुएशन में ताकि इज द परफेक्ट वर्ड। ताकि ताकि <laughs> नहीं नहीं नहीं, अरे दिमाग कहाँ जा रहा है मेरा। So we were talking about not the song but the so. तो सो को जब हम हिंदी में कन्वर्ट करते हैं तो ये वर्ड आता है ना हिंदी वाला ताकि, कि मैं अच्छे परसेंटाइल लाना चाहता हूँ ताकि मैं एक अच्छे कॉलेज में जा सकूँ। और इसको जब हम बड़ा करते हैं तो हमें पता चलता है कि एक कॉलेज भी एंड गोल नहीं है। क्यों? समझते हैं। देखो क्या है, जब अपन इस लाइन को लंबा करेंगे तो हमें पता चलेगा मेरे को अच्छे परसेंटाइल चाहिए so that I can get into a good college, ताकि मैं एक अच्छे कॉलेज में जा सकूं, ताकि मुझे एक अच्छी जॉब मिल सके, ताकि मैं बहुत सारे पैसे कमा सकूं, ताकि मैं एक अच्छा घर खरीद सकूं, एक अच्छी गाड़ी खरीद सकूं, एक्सेट्रा एक्सेट्रा एक्सेट्रा। आपका जो लाइफ का गोल है उसमें ताकि तो नहीं एक छपा हुआ, सोच के देखो। अब यहाँ पर सब लोग कहेंगे यार ऑब्वियस सी बात है, मतलब अब अगर हमारे पास लाइफ में गोल है तो गोल किसी ना किसी के साथ कनेक्टेड होता है ना। नहीं जी, जब हमारा गोल किसी दूसरे गोल के साथ कनेक्टेड होता है, हम मतलब वो सो लगा रहता है ना, ताकि इससे ये हो जाए, ताकि इससे वो हो जाए, तो हमें ना पीस नहीं मिलता, हमें एक एक्चुअल हैप्पीनेस नहीं मिलती, क्योंकि हमारी लाइफ के गोल किसी चीज़ पे डिपेंडेंट है। कैसे? अगर मुझे अच्छे परसेंटाइल नहीं मिले तो मैं उदास हो जाऊंगा, अगर मुझे अच्छा कॉलेज नहीं मिला तो मैं उदास हो जाऊंगा, अगर मुझे अच्छी जॉब नहीं मिली, पैसे नहीं मिला, घर नहीं मिला, मुझे अच्छा नहीं लगेगा। I will not be as happy as I should be. इसका मतलब ये गोल एक अच्छा हेल्दी गोल नहीं है। तो लाइफ में हेल्दी गोल क्या होते हैं? हेल्दी गोल होते हैं एंड गोल। एंड गोल के आगे पीछे कुछ नहीं, कोई ताकि ताकि नहीं है, कोई रुम्बा नहीं है, कोई सो नहीं, कुछ नहीं है जी। सिंपल सी बात है, आपका एंड गोल कैसा होता है उसको एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। अब अगर मैं आपसे कहूं कि क्या आप अगर मतलब एक रिलेशनशिप में हैं, अगर आपकी शादी वादी हो चुकी है, नहीं हुई है तो भी अगर आप एक रिलेशनशिप में हैं तो आप अपने गर्लफ्रेंड और बॉयफ्रेंड को प्यार करते हैं? आय हाय, बिल्कुल करते हैं जी, कौन नहीं करता है ना, मतलब यही होता है हमारा इनिशियल रिस्पॉन्स। तो यहाँ पर एक सिंपल सा क्वेश्चन है, आपकी ज़िंदगी के गोल्स में कहीं ऐसा गोल तो नहीं है कि मैं ना अपनी बॉयफ्रेंड को या मैं अपनी गर्लफ्रेंड को ना इस दुनिया में सब कुछ ला के दूंगा, मतलब मैं I I make her very happy in this world. अगर ये आपका गोल है तो ये एक अच्छा गोल नहीं है। सुनना मुझे ध्यान से, जब मैंने भी इसे पहली बार पढ़ा था मैं बहुत ऑकवर्ड हुआ था, but just hear me out.
अगर आप अपने पार्टनर के ऊपर या फिर अगर आप अपने पेरेंट्स के साथ हो या अपने बच्चों के साथ हो, आपकी ज़िंदगी के गोल्स अगर किसी के साथ कनेक्टेड हैं, तो अगर कल की डेट में वो इंसान आपसे प्यार ना करे, अगर वो इंसान आपके साथ ब्रेकअप करके निकल जाए, आप सडनली टूट जाओगे, आप खत्म हो जाओ। क्यों? क्योंकि आपकी ज़िंदगी का गोल था उस इंसान को खुश रखना, उस इंसान को मैं प्यार करूंगा, उस इंसान, उस इंसान, उस इंसान। अब अगर वो इंसान ही नहीं रहा तो वो उस इंसान का तो कॉन्सेप्ट ही खत्म हो गया। ऐसे में आप क्या करोगे? तो यहां पर अगर हमें एक सही गोल बनाना है तो that is कि मैं अपने आसपास हमेशा इश्क रखूंगा। इसका मतलब ये नहीं है कि आप अगर एक रिलेशनशिप में हैं तो सामने कोई और लड़की मिली और कोई लड़का मिला तो उसके साथ भी इश्क हो जाए, नहीं। उसका मतलब ये है कि जो भी आपके साथ में है, उस टाइम पे आपके साथ एक रिलेशनशिप में है, जैसे भी है, आप उस इंसान के साथ एक, एक प्यार भरे रिलेशनशिप में रहेंगे। अगर कल को वो इंसान चला गया, इसका मतलब वो इंसान गया, लेकिन आपका सर्कल अभी भी वैसे का वैसे ही है। तो वो इंसान चला गया, बच्चा कौन आपके सर्कल में? आपके पेरेंट्स हो सकते हैं, आपके भाई बहन हो सकते हैं, आपके दोस्त हो सकते हैं। अब मैं उनको प्यार करूंगा, बात खत्म हो गई। सडनली उस इंसान के जाने से आपके प्यार का कम या ज़्यादा होने का कोई कनेक्शन नहीं। देखो, थोड़ा बुरा लगता है, सबको बुरा लगता है ब्रेकअप के बाद, इसमें कोई नई बात नहीं है। लेकिन ब्रेकअप के बाद सबसे ज़्यादा बुरा इसलिए लगता है क्योंकि हमने उस इंसान के साथ अपने सारे सपने लगा के रख दिए थे। जॉब से निकाले जाने के बाद कई बार बुरा इसलिए लगता है कि यार मैंने इतनी मेहनत करी थी इस कंपनी में घुसने के लिए, यही तो प्रॉब्लम है, इस कंपनी में घुसने के लिए मेहनत क्यों करी थी? आपका फोकस ये नहीं होना चाहिए कि मैं इस कंपनी के अंदर बहुत अमेजिंग काम करूंगा। आपकी लाइफ का गोल होना चाहिए कि मैं जहां भी जॉब करूंगा मैं एक अच्छा काम करूंगा। That's it, the end, बात खत्म हो गई। आपकी लाइफ के गोल्स पे सो नहीं होना चाहिए। कोई और इंसान अगर आपके गोल्स पे हावी है तो उस इंसान के पास ये ताकत है कि वो आपका मूड अच्छा या बुरा कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, अपनी लाइफ के गोल्स में किसी और को कोई हक नहीं देना है। मेरी इससे पहले कि हम इस एपिसोड के टाइटल को डिस्कस करें, और हम बाय the way part 4 के अंदर एंट्री ले चुके हैं, आखिरी के दो चैप्टर्स हैं हमारे सामने। अ, मैं एक बात बता देना चाहता हूँ कि अगर आप 18 इयर्स से बिलो हैं तो प्लीज़ इस एपिसोड का जो टाइटल है वो शायद आपके लिए अप्रोप्रिएट नहीं होगा, तो मैंने वार्न कर दिया है। बाकी इसका मतलब कुछ ऐसा गंदा घिनौना नहीं है, it's just that word थोड़ा सा डिफरेंट है। सो, हमारी जो यहाँ की जर्नी है, it reaches to how to be unfuckwithable. ये अनफकविथेबल का कॉन्सेप्ट क्या होता है? देखो क्या होता है ना कि, अम, कोई अगर आपके साथ, आपके दिमाग के साथ मेस अराउंड कर सके तो वो इंसान ना आपको मैनिपुलेट कर सकता है। वो आपका दोस्त हो या वो आपका दुश्मन हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर वो आपको मैनिपुलेट कर सकता है अपनी बातों से या उसकी बातों से आप इफेक्टेड फील करते हो, तो इसका मतलब इंग्लिश में जब हम लोग एक टर्म यूज करते हैं वो ये है कि he is fucking with you. उसका मतलब वो नहीं है जो हम इमेजिन करते हैं, उसका मतलब है कि he is messing around with you in not in a good way. तो आपको यहाँ पे क्या करना है इस एपिसोड में, हमें प्रैक्टिकली ये समझना है कि हम खुद को ऐसा कैसे बनाएं कि किसी और के कुछ कहने से या कुछ करने से हमारा मेंटल पीस इफेक्ट ना हो। और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज के ज़माने में ना हम लोग क्योंकि सोशल मीडिया के चलते इतनी ज़्यादा लोगों के साथ कनेक्टेड हैं और कभी-कभी you know हम अपने बारे में सोशल मीडिया में ज़रूर बताते हैं, चाहे वो लिंक्डइन हो, इंस्टाग्राम हो, स्नैपचैट हो, डजेंट मैटर। वहाँ पर कई बार लोग कुछ ऐसे कमेंट्स कर देते हैं जिसके देख कर ना ऐसे काफ़ी बुरा सा लगता है। इवन जब मैं कुकू एफ एम पे बुक समरीज को अपलोड करता हूँ तो लोग ऐसे किलो किलो टन टन भर के ऐसे लोग मेरे को प्यार भेजते हैं, लेकिन उसी के साथ कुछ लोग ना बड़ी बुरी बुरी बातें भी लिखते हैं। लेकिन ऐसे टाइम पे अगर उनकी बातों से मुझे इफेक्ट होने लग गया, इसका मतलब they are able to fuck with my brain. लेकिन अगर मुझे वहां पर ऐसा नहीं करना, if I want to make sure कि मैं मेंटली स्ट्रांग रहूं और उनकी बात से मुझे कोई फर्क ना पड़े, तो how can I do that? आइए समझते हैं। हेलो जी, मेरा नाम है जस्टिन जोसेफ और आप सुन रहे हैं विशेन लखियानी जी की लिखी किताब the code of the extraordinary mind की book summary on Kuku FM. सुने जो मन चाहे। सबसे पहली चीज जो आपको करनी है, मतलब this is like the ultimate rule जिससे कि आप अपने you know आप अपने आप को अनइफेक्टिव बना सकते हैं, वो ये है आपकी ज़िंदगी के गोल आप ही के साथ रिलेटेड होने चाहिए। इसको हमने बड़े विस्तार से, बड़े ध्यान से, आराम से अपने पिछले एपिसोड में पढ़ा कि किस तरीके से हमारी लाइफ के गोल अगर कोई और इफेक्ट कर सकता है तो उससे मतलब गड़बड़ हो जाएगी। हम लोग अगर you know अगला इंसान पीछे हट गया या जॉब हमारी चली गई तो हम जो है अपनी लाइफ में काफ़ी ऐसे अरे यार ये क्या हो गया। तो इंस्टेड ऑफ that आपकी लाइफ के जो गोल हैं वो सेल्फ फ्यूल्ड होने चाहिए। एग्जाम्पल के तौर पे अगर यहाँ पर आपकी लाइफ का गोल है कि भाई मुझे रोज़, है ना, सिंपल, मुझे रोज़ एक किताब पढ़नी है, बस ऐसी बैठनी है और पढ़नी है, कितने मैं उसके पन्ने पढ़ सकूं I don't know, but हर हफ्ते मेरी कोशिश है कि मैं एक किताब को कैसे भी करके कंप्लीट करूंगा।
अब एक बात बताओ कि इसमें किसी और के होने ना होने से क्या फ़र्क पड़ता है? क्या आपने कहा कि I will read a book, one book a week with her या फिर विथ हिम, वहाँ प्रॉब्लम है। अगर अगला इंसान कल को ब्रेकअप करके चला गया तो चोट हो गई, हम अकेले हो गए। लेकिन ऐसे में हमें क्या करना है, हमारी लाइफ के जो गोल्स हैं वो सिर्फ और सिर्फ हमसे फ्यूल्ड अप हो, हमारे थ्रू बाहर आए। अब ये पॉइंट हम पिछले उसमें समझ चुके हैं, इसलिए हम यहाँ पे ज़्यादा टाइम इन्वेस्ट नहीं करेंगे। अब हम चलते हैं हमारे अगले पॉइंट पे। अगर आपको अपने आप को एकदम स्ट्रांग बनाना है मेंटली, तो आपको एक बात रियलाइज करना ज़रूरी है दैट मैं काफ़ी हूँ। थोड़ा सा ध्यान से सुनना, क्योंकि वैसे तो मतलब हम सब इस बात से एग्री करते हैं कि हाँ हाँ भाई, मतलब I am enough for myself, yes yes, self love. लेकिन क्या वाकई में आप सेल्फ लव में बिलीव करते हैं? यहाँ पे कुछ सवाल मैं आपके सामने रख रहा हूँ, एक्चुअली मैं कुछ इंस्टेंसेस रख रहा हूँ जो राइटर ने शेयर किए, और ज़रा सोच के देखिएगा इस बारे में। You know, एक वाइफ का ये कमेंट करना कि यार मेरा जो पति है इतना इनकंसिडरेट इंसान है, उसको कोई परवाह ही नहीं है मेरी। पहली लाइन। दूसरी लाइन, यार मेरा जो लड़का है ना, मेरा बेटा, यार मुझे बिल्कुल अप्रिशिएट ही नहीं करता है, वो उसको तो लगता ही नहीं है कि उसकी माँ कुछ काम करती है। थर्ड लाइन, ये एक भाई बोल रहा है अपनी बहन के लिए कि यार मेरी जो बहन है ना, उसको पता है फैमिली की कोई परवाह ही नहीं है, कितना गलत है, मतलब she should have certain responsibilities towards a family, right. अब फोर्थ पॉइंट पर आते हैं जहां एक एम्प्लॉय अपने बॉस के बारे में बोल रहा है, यार मेरा जो बॉस है ना यार, मैं इतना मेहनत करता हूं यार कंपनी में, ये एक तारीफ नहीं करता, खड़ूस बुढ़ा कहीं का। अब इन चारों लाइनों को बड़े ध्यान से सुनिए। यहां पर हम किसी और इंसान को जज कर रहे हैं, अगला इंसान सही है गलत है ये यहां का मुद्दा नहीं है, अगला इंसान बिल्कुल गलत हो सकता है, लेकिन इन चारों लाइनों में हम किसी दूसरे इंसान को जज कर रहे हैं, हम किसी दूसरे इंसान ने सही किया गलत किया इस बात को डिस्कस कर रहे हैं। अब देखो, जब अपन लोग अपने दोस्तों के साथ बैठे होते हैं ना, तो वहां पे ऐसे थोड़ी मोटी बिचिंग विचिंग चलती है, ठीक है, कि किसी के मतलब अरे इस, आ जाओ सारे दोस्त मिलकर आज उसकी बुराई करेंगे, नॉर्मल सी बात है। लेकिन जब हमारे मन में इस तरह के बिलीफ्स हावी होने लगते हैं कि जब देखो हम किसी की बुराइयां ही निकाल रहे हैं, हम किसी की कमियां निकाले जा रहे हैं, निकाले जा रहे हैं, निकाले जा रहे हैं, हमारा दिमाग अब हमसे रिलेटेड ही नहीं है। हमारे दिमाग को हम खुश कर सकते हैं क्या? बिल्कुल नहीं। हमारे दिमाग को खुश कर सकते हैं जब मेरा पति एक इनकंसिडरेट इंसान नहीं बनेगा, वो मेरे बारे में परवाह करेगा, मेरा बेटा मेरी अप्रिसिएशन करेगा, मेरी बहन जो है वो फैमिली की यार परवाह वरवाह करे, कितने गलत कर रही है वो, परवाह करेगी तो मुझे अच्छा लगेगा। हम क्या कर रहे हैं, हमारी जिंदगी की खुशी को किसी और के साथ रिलेट कर मार रहे हैं। क्यों? क्योंकि हम ये बिलीव ही नहीं कर रहे कि हम काफ़ी हैं। अगर उसने मेरे साथ इस तरीके से अच्छे से नहीं रहेगा तो मुझे अच्छा नहीं लगेगा। क्यों?
तो आप अपने साथ, आप, आप खुद से प्यार करते हो ना, आप सेल्फ लव में बिलीव करते हो ना, तो आप चाहो तो अकेले एक रेस्टोरेंट में बैठ के खाना भी खाते खाते खुश रह सकते हो। खुश रहना आना चाहिए, दैट इज इंपॉर्टेंट. देखिए जनाब, एक बहुत प्यारा सा यहाँ पे पॉइंट है, फ्रॉम होल टू होल। ये इंग्लिश वाले होल्स की बात हो रही है। सबसे पहला होल है एच ओ एल ई, दूसरा वाला होल है डब्ल्यू एच ओ एल ई। मतलब ये है, पहला होल जो होता है ना, मतलब एक, एक गड्ढा होना, कहीं कुछ एम्प्टीनेस सी फीलिंग रखना। दूसरे वाले होल का मतलब है पूरा फील करना, यानी कंप्लीटेड सा फील करना। आप अगर अपने आप में कंप्लीटेड फील नहीं करते हो, अगर आप एक रेस्टोरेंट में अकेले बैठ के खाना नहीं खा सकते, अगर आप एक बंद कमरे में बैठकर भी खुश नहीं रह सकते, तो बॉस आपकी ज़िंदगी की मैक्सिमम हैप्पीनेस सिर्फ टेम्पररी हैप्पीनेस रहेगी। ये फैक्ट है। जैसे ही कल को कोई और इंसान जिससे भी आपकी खुशियां रिलेटेड है वो कुछ गलत कर देगा ना, सडनली आपकी खुशी पूरी तरह से डैमेज हो जाएगी। आप काफ़ी हैं, आपके अंदर कोई एम्प्टीनेस नहीं होनी चाहिए। आप अपने आप में काफ़ी हैं। अगर आप काफ़ी हैं तो आप खुश हैं। ठीक है जी, इतना समझ में आ गया जी। तो अब हम चलते हैं हमारे इस किताब के सबसे आखिरी चैप्टर की तरफ, which is embrace your quest. भैया हमने सीख लिया कि Extraordinary Mind को कैसे बनाया जाता है, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस क्या होती है। अब सवाल ये है कि Extraordinary Mind अगर एक बार बन गया तो क्या वो परमानेंट होता है? बिल्कुल भी नहीं। Extraordinary माइंडसेट जो होता है ना, वो आता और जाता है हमारी लाइफ में। जब धीरे-धीरे हमारी प्रैक्टिस बढ़ने लग जाती है टुवर्ड्स द मेथड्स जो हमने इस किताब में डिस्कस किए हैं, तो क्या होता है कि ये जो, अ, माइंडसेट होती है ना एक्स्ट्राऑर्डिनरीनेस की, ये हमारे साथ लंबे पीरियड्स ऑफ टाइम के लिए रहती है। लेकिन अब सवाल ये है कि अगर ये आती और जाती है तो रिकॉग्नाइज कैसे करें कि अभी हमारा जो दिमाग है वो Extraordinary Mind बन चुका है और अभी वो नॉर्मल है। तो यहाँ पर ना एक गॉडेसल थ्योरी करके यूज़ करी जाती है, जिसको हम ऐसे भी कहते हैं that you are the chosen one. अब इसका मतलब क्या होता है, इसको बड़े सिंपल तरीके से हम समझेंगे इस एपिसोड में, और उसी के साथ हम दो मिथ्स को भी बस्ट करेंगे। जी हाँ, दो ऐसे मिथ हैं जो बड़े फैल चुके हैं आज की डेट में दुनिया में रिगार्डिंग एक्स्ट्राऑर्डिनरीनेस, कि अगर ये कर रहे हो मतलब तुम कूल हो। ऐसा नहीं होता, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। तो वो क्या है और उसी के साथ में हम कैसे रिकॉग्नाइज करें जब हम एक्स्ट्राऑर्डिनरी है, आइए समझते हैं।
तो कई सारे ऑब्जर्वेशंस के बाद हमारे जो राइटर भाई साहब हैं उन्होंने नोटिस किया कि एक गॉडसल थ्योरी है जो हमारे साथ ना अप्लाई होने लग जाती है जब हम लोग एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी माइंडसेट में आते हैं। और इसके अंदर चार रूल्स हैं जो हम लोग फॉलो करने लग जाते हैं। एक्चुअली चार रूल्स हम फॉलो नहीं करते, चार प्रिंसिपल्स हम पे अप्लाई हो जाते हैं। वो क्या है इसको समझते हैं। सबसे पहला, हम लोग अपनी ज़िंदगी के साथ ना कनेक्टेड सा फील करते हैं। मतलब ये यार, हम जब अपनी लाइफ में होते हैं ना, ऐसा लगता है यार मज़ा आ रहा है, मतलब रोज़ उठ रहे हैं सुबह, ज़िंदगी जीने में एक मज़ा आ रहा है, चेहरे पे एक जेन्युइन स्माइल, फोर्स्ड स्माइल नहीं है कि भाई किसी के लिए हंस रहे हैं और समथिंग लाइक that. Practically आप अपनी लाइफ के साथ ना एक अलग ही कनेक्शन पे होते हो और आपको ऐसा लगने लगता है यार अब मज़ा आ रहा है ज़िंदगी में, वो जो एक फीलिंग आती है एट that moment आप अपने उस एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी माइंडसेट को रिवील करते हो। Second principle, you are tapped into intuition. Intuition का मतलब सिंपल सी भाषा में ये लाइन यार हम सबने अपनी लाइफ में कभी ना कभी तो बोली है या किसी टीवी सीरियल में सुना है। यार पता है मेरी ना गट फीलिंग बोल रही है। ये गट फीलिंग क्या होती है? या फिर वो कहते हैं ना कि यार मेरे अंदर से आ रहा है, हमें ऐसा करना चाहिए। इसे कहते हैं इंट्यूशन। ये इंट्यूशन जो होता है ना इस दुनिया में हर इंसान के अंदर होता है। पुलिस वालों के अंदर तो सबसे ज़्यादा होता है, उनके मैक्सिमम केस के जो इन्वेस्टिगेशंस होते हैं या एक डिटेक्टिव के लिए या एक जज के लिए, वो सब इंट्यूशन पे ही बेस्ड होते हैं कि उनकी गट फीलिंग क्या कह रही है उस पर्टिकुलर टाइम पे। अब ऐसे ही करके वो इंट्यूशन हमारे अंदर भी होता है और जब हम अपने अंदर की इस एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी माइंडसेट को धीरे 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 से आगे करने लगते हैं तो होता क्या है ना कि हमारी जो मतलब नॉलेज भी बढ़ रही है, हम खुश भी हैं अपनी ज़िंदगी में, तो सडनली हमारी गट फीलिंग की डायरेक्शन भी ना अपने आप सही हो जाने लगती है। सुनने में थोड़ा सा ये मतलब अरे ये क्या मैजिक की बात हो रही है लग रहा होगा, but it's actually very true. जब आप अपनी ज़िंदगी में खुश रहने लगते हैं तो आपके जो ये गट फीलिंग होती है ये अपने आप काफ़ी ज़्यादा बेटर होने लग जाती हैं। थर्ड है, आपकी ज़िंदगी में ऐसा लगने लगेगा कि यार आप एक विजन के पीछे हो। देखो बॉस, सिंपल सा एक काम करते हैं, मेरा एग्जाम्पल आप ले लीजिए। अगर एक स्टोरी टेलर है और मैं ये सोच रहा हूँ अगर आज की डेट पे कि यार पता है मुझे ना कहानियाँ सुनानी है बहुत सारी, जितनी ज़्यादा कहानियाँ सुनाऊंगा ना उतने ज़्यादा लोगों तक पहुँचेगी, इंस्टाग्राम पे मेरा प्रोफाइल बढ़ेगा, जितने ज़्यादा फॉलोअर्स होंगे अलग-अलग ब्रांड उतने ज़्यादा पैसे मुझे देंगी। ये ना जॉब मेंटालिटी हो गई, ये करियर मेंटालिटी हो गई। अब अगर यहाँ पे मेरा दिमाग एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी माइंडसेट के अंदर आ जाए, जो मुझे तो लगता नहीं अभी है, मैं प्रैक्टिस कर रहा हूँ मैं भी आप लोगों की तरह वहाँ पहुँचने की, तो अगर एक ऐसा टाइम आएगा ना तो सडनली मेरे दिमाग में ना ऐसे थॉट्स आने लग जाएंगे कि यार पता है मुझे ना इस गांव की कहानी को कैसे भी रिकॉर्ड करके मेरे को अपने तरीके से लोगों के बीच में लेकर के आना है और इंडिया में ये कहानियाँ ये लोगों को मैं सुनाऊंगा और मेरी कहानियों को ना मैं सिर्फ इंडिया में नहीं रखूंगा, मैं बाहर के देशों में भी पब्लिश करवाऊंगा, ऑडियो प्लेटफॉर्म पे करूंगा, वीडियो प्लेटफॉर्म पे करूंगा, ताकि लोगों को पता चलना चाहिए कि जस्टिन जोसेफ नाम का एक स्टोरी टेलर है।
अब सडनली यहाँ पर मैंने पैसों की बात नहीं करी है, यहाँ पर मैंने किसी भी तरह से ऐसा नहीं कहा है कि मुझे अमेजॉन में पब्लिश करना है अपने को या नेटफ्लिक्स में मुझे अपना एक स्पेशल निकालना है। मैं इन जनरल अपने करियर को एक विजन के रूप में देख रहा हूँ कि मैं कुछ बड़ा करने के लिए आया हूँ, मुझे एक इम्पैक्ट छोड़ना है इस दुनिया में। जैसे इस टाइप की मेंटालिटी आपके अंदर आने लग जाती है तो सडनली समझ जाइए कि आपका जो वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी माइंडसेट है वो एक्टिवेट हो चुका है। अब बात करते हैं हमारे आखिरी प्रिंसिपल की, और इसे कहते हैं, आपको ऐसा लगेगा कि लक आपके साइड में। वो हमने कुछ लोगों को देखा है ना यार, जो बड़े ऐसे लकी से होते हैं, मतलब उनकी ज़िंदगी में बस अच्छी अच्छी चीज़ें एक के बाद एक होती जा रही है और हम कहते हैं यार लक भी कोई चीज़ होती है यार। पता है रियलिटी ऑफ द सिचुएशन ये है कि मैक्सिमम लोग जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी माइंडसेट रखते हैं अक्सर लक उनके फेवर में रहता है। इसलिए नहीं कि वो लकी हैं तो वो इतने फेमस हो गए या फिर उन्होंने एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी माइंडसेट अचीव कर ली। एक्चुअली में जब आप एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी माइंडसेट की तरफ बढ़ते हैं ना तो आपके अंदर बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस आने लगता है। और उस कॉन्फिडेंस में क्या होता है ना, आप अपनी लाइफ की छोटी-छोटी जो प्रॉब्लमेटिक चीज़ें हैं उनको है अरे इसको कौन नोटिस करेगा, आपका दिमाग एकदम पॉजिटिव हो जाता है, मतलब इतना ज़्यादा ताकतवर हो जाता है कि उसको डीमोटिवेट करना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। और जब कुछ अच्छा होता है तो आप उसे सेलिब्रेट करते हैं, तो आपको ऐसा लगने लगता है कि आपकी लाइफ में कुछ बुरा हो ही नहीं रहा है, सिर्फ अच्छा ही अच्छा हो रहा है, लक आपकी तरफ है। एक्चुअली में बुरा हो रहा है, लेकिन आपके अंदर जो जोश है, आपके अंदर जो काम करने का जुनून है वो इतना ज़्यादा हो जाता है कि आप उन छोटी-छोटी प्रॉब्लम्स को नोटिस ही नहीं करते। And that's the difference between lucky people and unlucky people जब हम एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी माइंडसेट की बात करते हैं। अब यहाँ पर अगर ये चार प्रिंसिपल्स आपके ऊपर अप्लाई होते हैं, इसका मतलब आपका दिमाग एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी माइंडसेट रीच कर चुका है। लेकिन अब हम हमारी गाड़ी बढ़ाते हैं दो मिथ्स को बर्स्ट करने के लिए और हमारी इस किताब को ख़त्म करने के लिए। एक्चुअली में क्या है ना, ये जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी माइंडसेट के एग्जाम्पल्स हम जब भी लेते हैं तो हम जैसे एलॉन मस्क की बात कर रहे हैं, बिल गेट्स की बात कर रहे हैं, तो लोगों के अंदर ना एक मेंटालिटी आ जाती है कि यार हमें ना एंटरप्रेन्योर बनना है, हमें खुद की कंपनी बनानी है, हमें खुद का बिजनेस बनाना है, अगर ये किया तो हम एक्स्ट्राऑर्डिनरी हैं, हम दुनिया में अपनी छाप छोड़ कर जाएंगे। ऐसा नहीं है। एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी माइंडसेट एक माँ की भी हो सकती है, एक पापा की भी हो सकती है, जो शायद सिर्फ एक हाउसवाइफ है या एक हाउस हस्बैंड है। You know, हम लोग एक वर्ड लगा देते हैं ना, जैसे अभी भी मैंने फ्लो फ्लो में कहा कि वो सिर्फ एक हाउसवाइफ है। ये मेंटालिटी हमारे अंदर इसलिए रहती है बिकॉज हमें ऐसा लगता है ये काम में थोड़ी कोई एक्स्ट्राऑर्डिनरीनेस होती है। ऐसा नहीं है।
एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बनने का जो पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट है वो ये है कि जनाब आपको खुश रहना है, आपको एक आज़ाद मेंटालिटी रखनी है। आपका जो दिमाग है वो किसी दूसरे इंसान का, किसी कल्चर का, किसी रिलीजन का गुलाम नहीं होना चाहिए। वो आपका खुद का एक आज़ाद पंछी होना चाहिए। अब लोग क्या समझते हैं कि भाई चूंकि जो बड़े फेमस और अमीर लोग हैं यही हैं जो एक्स्ट्राऑर्डिनरी माइंडसेट लेके बैठे हैं। नहीं जी, एक्स्ट्राऑर्डिनरी माइंडसेट के लिए आपको एंटरप्रेन्योर बनने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ इस चीज़ को अपने दिमाग से निकाल दें। अगर आप अपनी लाइफ में कुछ एक you know बड़ा करने के लिए आए हैं, आपको ऐसा लगता है, तो आप उसे करें, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि उसका रास्ता एंटरप्रेन्योरशिप ही हो। सेकंड रूल, यहाँ पर हम बात कर रहे हैं द करियर मिथ के बारे में। देखो क्या है ना कि आज की डेट में कई सारे लोगों का ये कहना, अरे ये नाइन टू फाइव की जॉब कौन करेगा यार, क्या बोरिंग है, you are not living your life bro. नहीं यार, ऐसा नहीं है। वो अपनी ज़िंदगी को जी रहा है और वो अपनी ज़िंदगी को बहुत खूबसूरत तरीके से जी रहा है। सिंपल सी बात है, क्या आप खुश हो? अगर आप अपनी जॉब में खुश हो, अगर आप अपने जब ऑफिस में जाते हो और आपको मज़ा आता है, आपको लोगों के साथ बैठने में, आपको जो वहाँ का सर्कल, सब मतलब सब amazing, you are very happy with your job, आपको लगता है कि आप रोज़ जो काम कर रहे हो उससे दुनिया में एक पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ रहा है, तो that's it, that is literally it, बात ख़त्म, कोई दिक्कत नहीं है जी। नाइन टू फाइव की जॉब भी बिल्कुल चिल है, बस आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आप खुश रहें, आप किसी के गुलाम बन के ना रहें। तो सिंपल है, हमें एंटरप्रेन्योर बनना ज़रूरी नहीं है, और वहीं पे नाइन टू फाइव की जॉब में भी आप एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी माइंडसेट को अचीव कर सकते हैं, सिर्फ खुद को आज़ाद रखें। And that is what this book is all about. Free your mind and suddenly आपका दिमाग एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी माइंड में कन्वर्ट हो जाएगा। और इसी के साथ हमारे इस किताब को हम बंद करते हैं। अब इसके बाद जनरली you know ख़त्म हो जाती हैं बुक समरीज, लेकिन अगर आप मेरे साथ पहली बार इस सफ़र में निकले थे तो मैं आपको बता दूं कि हम एक और एपिसोड करते हैं and it is called as the conclusion. उसके अंदर प्रैक्टिकली मैं इस किताब के दो अपने सबसे फेवरेट टॉपिक्स के बारे में बात करता हूं और मेरी अगली किताब के बारे में एक छोटा सा स्नीक पीक देता हूं। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आपका इंतज़ार रहेगा हमारे आखिरी स्टेशन पे। लेडीज़ एंड जेंटलमैन, अगर ये पहली किताब है बुक समरी की जो आपने मेरी वाली सुनी है, इसके पहले मैंने और भी किताबें करी हैं, तो मैं आपको बता दूं कि हम इस एपिसोड में एकदम हार्ट टू हार्ट वाली कॉन्वर्जेशन करते हैं। कोई फिल्टर नहीं है जी, कुछ नहीं जी, एकदम जो रियल शियल रखना है एकदम आपस की कॉन्वर्जेशन को। और अक्सर मैं ना दो पॉइंट्स पे डिस्कशन करता हूँ, लेकिन इस बार इस बार मैंने दो नहीं बल्कि एक पॉइंट को चुना है। देखो, ऐसा नहीं है कि मैं अपना टाइम बचाना चाह रहा हूँ या छोटा एपिसोड बन जाए, बिल्कुल नहीं। ये एक एपिसोड एक्चुअली में ये एक किस्सा जो था, it was kind of very deep for me. मतलब होती है ना कुछ बातें आपको बहुत ज़्यादा सोचने पे मजबूर कर देती हैं। इस पूरी किताब में दैट वन पॉइंट, हम्म, वो पॉइंट क्या था, आइए डिस्कस करते हैं। तो उसे डिस्कस करने से पहले, नहीं नहीं उसके बाद इंट्रो करेंगे यार, ऐसा थोड़ी था, बाद में इंट्रो मारेंगे। तो वो जो सबसे पहला पॉइंट था जी, वो ये था कि आम, वो जो अछूरा ट्राइब के साथ जो हमारे राइटर भाई साहब के जो इनकाउंटर्स रहे थे, उसमें उन्होंने एक किस्सा डिस्कस किया था जिसके अंदर पता है वो ना उस ट्राइब में एक कल्चर है जहाँ पर वो ट्राइब के लोग रिलीजन में बिलीव नहीं करते। उनका ये मानना है कि वो इस फॉरेस्ट के साथ एक हैं, मतलब फॉरेस्ट उनका रिलीजन है, उनका एनवायरनमेंट है, उनका यूनिवर्स, सब कुछ वो जंगल है। तो वहाँ पर ना एक, जैसे हम लोग तांत्रिक बुलाते हैं वैसे वहाँ पे शामन करके बुलाते हैं। तो वो उधर पे गए एंड वो आपको एक लिक्विड पीने के लिए देते हैं। एक्चुअली में वो एक तरह का you know एक हैलुसिनेटिंग टाइप का होता है, बट वो बिल्कुल नेचुरल पत्तियों और इन सबसे बनाया गया रहता है। It's not like a like a chemical drug और समथिंग। तो वो लोगों ने उसको पिलाते हैं और उसको पीने के बाद इंसान को ना विजन्स आने लगते हैं, प्रैक्टिकली हैलुसिनेट करता है एक इंसान। तो हमारे जो ये राइटर भाई साहब हैं, उन्होंने उस पर्टिकुलर लिक्विड को पिया और उसके बाद उनको बहुत बुरी तरह से दर्द हुआ अपने पेट में। उन्होंने उल्टियाँ करी, उन्हें समझ में नहीं आया, वो गिर गए ज़मीन पे। मतलब होता है ना, सांस ले रहे हैं कि क्या करना है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, ऐसे करके उनकी हालत हुई। और उसके बाद जब वो उनकी आंखें बाहर की तरफ देख रही, थोड़े टाइम बाद सब कुछ नॉर्मल होने लगा। एंड सामने जो पेड़ थे, वो पेड़ ऐसा लग रहा था जैसे फ्रेंडली मॉन्स्टर्स में कन्वर्ट हो गए हों। मतलब जैसे वो पेड़ जिंदा तो हो गए, लेकिन वो डरावने नहीं लग रहे थे। वो ऐसा लग रहा था जैसे कि मतलब हमारे साथ एक हैं, वो हमारे दोस्त हैं, हमारे नेबर्स हैं। और वो इफेक्ट थोड़े टाइम रहा और उसके बाद उनको एक जम की नींद आई। अब हम सबको पता है कि वो पीने के बाद उन्होंने हैलुसिनेट किया, लेकिन कहीं ना कहीं वो राइटर ये बात बताते हैं कि वो जो एक एक्सपीरियंस था, it was very different. It was different because वहाँ के गांव वाले जिस तरह की बिलीफ्स रखते हैं कि हम लोग you know जब रात को सपना देखते हैं तो वो सपना सिर्फ एक सपना नहीं है, इट एक्चुअली मीन्स समथिंग। फिर वो जो फिलांथ्रोपिस्ट था उनको रात में एक सपना आ रहा है बार बार बार, और उसके बाद उन लोगों ने इस पर्टिकुलर ट्राइब को you know वो बचाने के लिए आई जंगल में। When I think about all of these things, कहीं ना कहीं you know आपको एक सवाल अपने अंदर आने लगता है कि हम लोग भले ही साइंस में कितने ज़्यादा आगे बढ़ गए हैं, कहीं ऐसा तो नहीं कि कुछ बातें जो एक्चुअली में रियल हुआ करती थी, लेकिन क्योंकि वो बहुत ज़्यादा फैंसी नहीं है सोचने में, तो हम उन बातों को पीछे छोड़ आए हैं।
देखिए, मैं ये बिल्कुल नहीं कह रहा कि वहाँ पे जब उन्होंने वो लिक्विड पिया तो वहाँ पे वाकई में you know पेड़ जो थे वो मॉन्स्टर्स में कन्वर्ट हो गए, this and that. नहीं, मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि सपनों की दुनिया की जो सच्चाई होती है वो साइंटिस्ट्स और डॉक्टर्स भी इस बात को मानते हैं कि अभी तक पूरी तरह से एक्सप्लोर्ड नहीं है। What if it is something more than that? हम लोग साइंस में जितने आगे बढ़ते जा रहे हैं, क्या हम अपनी स्पिरिचुअलिटी में उतने आगे बढ़ रहे हैं? जनाब, स्पिरिचुअलिटी का रिलीजन के साथ कोई कनेक्शन नहीं होता है। Sometimes religion is a means ताकि आपके अंदर की स्पिरिचुअलिटी जग सके, लेकिन आप कैसे भी स्पिरिचुअल हो सकते हैं, राइट? तो क्या हम अपने अंदर की उस स्पिरिचुअल साइड को, जहाँ पर इस यूनिवर्स के साथ हमारा जो कनेक्शन है, उसको हम बहुत पीछे छोड़ आए हैं? क्या हमारे जो पूर्वज थे वो जानते थे कि हमारे यूनिवर्स के साथ कनेक्ट कैसे हो सकते हैं, और वो तरीके हमें पता ही नहीं है? I mean, I know this sounds very much like fiction, लेकिन वो जो छोटा सा इंसिडेंस था, नेट पे अगर आप सर्च करेंगे तो ऐसे और भी इंसिडेंसेस हैं जो लोगों ने बताए हैं जब वो लोग you know अलग-अलग ट्राइब्स में जाते हैं। अगर आप नॉर्वेजियन एरियाज़ के बारे में थोड़ा सा डिस्कस करें, खासकर जो एक टर्म है ना बड़ा फेमस था आजकल, वाइकिंग करके, तो वाइकिंग्स में भी ये प्रथा होती थी कि वो लोग एक लिक्विड पीते थे और उसके बाद कहते थे कि वो लोग एक गॉड मोड में कन्वर्ट होते थे और उनको ऐसे ऐसे विजन्स दिखाई देते थे जो फ्यूचर से रिलेटेड हैं, this and that, and उनमें से कई सारे विजन्स एक्चुअली में सच थे। क्या है इन सब के पीछे की कहानी? मतलब ये, ये किताब ज़रूर कुछ और बताती है, लेकिन वो पर्टिकुलर पार्ट कि हम अपनी स्पिरिचुअलिटी से कनेक्टेड हैं क्या, जब राइटर ने पूछा तो it was a very important question for me. शायद एज जस्टिन जोसेफ या फिर शायद as a story teller, could be, but anyhow that was that one point. अब बात आती है जनाब, अगर हमारा सफ़र ख़त्म हो रहा है तो हाथ मिला करके एक आखिरी इंट्रोडक्शन तो बनता है। तो हेलो जी, मेरा नाम है Justin Joseph, thank you so much आप मेरे साथ इस सफ़र में बने रहे। मैं इंस्टाग्राम पे स्टोरी टेलिंग करता हूँ जी, फिक्शनल, हॉरर, थ्रिलर वगैरह की कहानियाँ सुनाता हूँ और इन सब के साथ स्पॉटिफाई पे मेरा एक podcast चलता है। लेकिन इन सब के अलावा जब बात आती है बुक समरीज की तो मैं आपको मिलूंगा यहाँ कुकू एफएम पे, और यहाँ पर सुने जो मन चाहे। अब बात करते हैं हमारे इस किताब की। जनाब, जिस किताब की बुक समरी आपने अभी अभी सुनी, इस किताब को विशेन लखियानी जी ने लिखा है और इस किताब का नाम था the code of the extraordinary mind. अब इसके बाद जिस किताब की बुक समरी जो मैं अगली करने वाला हूं उसका नाम है टॉक लाइक टेड। हाँ जी, जब यहाँ पे मैं टेड बोल रहा हूँ तो मैं वही वो जो टेडेक्स के जो स्टेज होते हैं उसी से रिलेटेड बात कर रहा हूँ। और मुझे पता है आप में से कई सारे लोग बहुत खुश ऑलरेडी हो चुके हैं क्योंकि मेरे इंस्टाग्राम डीएम्स पे मैंने देखा कि इस किताब की क्या तो रिकमेंडेशन डाली गई है। मतलब कम से कम मेरे पास सात से आठ लोगों के मैसेजेस पड़े हुए हैं कि भाई इस किताब की समरी बनाओ। मतलब इतना मुझे कभी किसी किताब के लिए नहीं मिला। So I was also very excited. और ख़ासकर मैं बता रहा हूँ, इस किताब के पहले ही कुछ चैप्टर्स में आपको समझ में आ जाता है कि टेडेक्स टेडेक्स क्यों होता है और वहाँ पे ऐसा क्या होता है कि कुछ जो स्पीकर्स होते हैं वो ग्लोबल सेंसेशन बन जाते हैं। तो एक अच्छा स्पीच कैसे देते हैं, एक अच्छे स्टोरी टेलर कैसे बनते हैं। जनाब अगली किताब तो ऐसा लगता है कि मेरे ही फील्ड को बिलोंग करती तो मैं और एक्साइटेड हूँ उसको लेकर के, लेकिन I am happy कि कहीं ना कहीं वो एक्साइटमेंट आपके दिलों में भी हो। तो जल्द ही मिलते हैं एक नए सफ़र में, एक नए एडवेंचर पे, एक नए किताब।